करने की कोशिश करता हूँ मैं Molecular Biology के लिए और यूनिट नंबर थ्री की रिकॉलिंग के लिए। तो फटाफट शुरू करते हैं बिना किसी इधर उधर की बात करने के बजाय। तो सेंट्रल डोगमा के ऊपर बात कर लेते हैं। तो Molecular Biology में सेंट्रल डोगमा का मतलब ये होता है कि पूरा का पूरा Molecular Biology कैसे काम करता है। डबल स्ट्रैंडेड डीएनए का पहले रिप्लिकेशन होता है तो दो कॉपीज बनते हैं। रिप्लिकेशन के बाद कुछ पोस्ट रिप्लिकेशनल फिनोमिना होता है, जैसे रिकॉम्बिनेशन या म्यूटेशन। रिकॉम्बिनेशन और म्यूटेशन में जो है डीएनए में चेंजेस होते हैं, चाहे वो म्यूटेशन या रिकॉम्बिनेशन के थ्रू लार्ज चेंजेस होते हैं तो रिकॉम्बिनेशन है, स्मॉल चेंजेस है तो म्यूटेशन है। इसके बाद अगर हार्मफुल चेंजेस हो गए तो उनको रिपेयर किया जाता है। रिपेयर करने के लिए बहुत सारे मैकेनिज्म्स होते हैं और उसके बाद जो है उस रिपेयर्ड डीएनए का ट्रांसक्रिप्शन होगा। ट्रांसक्रिप्शन की वजह से जो है एमआरएनए का प्रोसेस, एमआरएनए की सिंथेसिस होगी। अगर यूकैरियोट है तो उस एमआरएनए को प्रोसेस किया जाएगा और फिर वो ट्रांसलेशन प्रोसेस में जाएगा और ट्रांसलेशन में राइबोसोम की मदद से प्रोटीन बनाता है। उस प्रोटीन को मॉडिफाई किया जाता है पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन से और वो जीन जो है फंक्शनल हो जाता है। और फाइनली लास्ट में जो है जीन को अलग अलग लेवल पर रेगुलेट किया जाता है। तो पूरे के पूरे अगर सेंट्रल डोगमा को डिटेल में देखा जाए तो पहला प्रोसेस होता है रिप्लिकेशन, फिर होता है आपका रिकॉम्बिनेशन, फिर होता है म्यूटेशन, फिर होता है रिपेयर मैकेनिज्म, फिर ट्रांसक्रिप्शन, फिर प्रोसेसिंग, फिर ट्रांसलेशन और फिर पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन और होता है जीन रेगुलेशन। एक एक करके इन चीज़ों को Learn करने की कोशिश करते हैं। फिलहाल के तौर पर जो है अगर मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं जीनोम को हम क्लासीफाई कर सकते हैं या सेल को नॉन सेलुलर और सेलुलर में वायरस और विरोइड को आप शो करते हैं। वायरस में कई सारे जो है जेनेटिक मटेरियल डीएनए और आरएनए, डीएनए आरएस, डीएनए वायरस भी हो सकते हैं, आरएनए वायरस भी हो सकते हैं। साथ में सेलुलर ऑर्गेनिज्म में प्रोकैरियोट्स, यूकैरियोट्स भी हो सकते हैं। प्रोकैरियोट्स में क्रोमोसोमल डीएनए या प्लाज्मिड डीएनए हो सकते हैं एंड उनमें जो डबल स्ट्रैंड डीएनए मोस्टली जो है सर्कुलर पाया जाता है। इसके अलावा अगर यूकैरियोट्स है तो न्यूक्लियर में है या एक्स्ट्रा न्यूक्लियर में है। न्यूक्लियर में तो क्रोमोसोमल डीएनए मोस्टली लीनियर होता है डबल स्ट्रैंड डीएनए, और नॉन क्रोमोसोमल है तो प्लाज्मिड के तौर पे सर्कुलर पाया जाता है और एक्स्ट्रा न्यूक्लियर है तो वो डबल स्ट्रैंडेड मोस्टली सर्कुलर आप देखने को मिलते हैं। तो नेचर जैसा मैंने शो किया था कि अलग-अलग लेवल पे जो है क्रोमोसोम्स या अलग-अलग नेचर पे डीएनए पाया जा सकते हैं और नेचर नॉन सेलुलर भी हो सकता है और सेलुलर भी हो सकता है, आरएनए या डीएनए भी हो सकते हैं। मोस्टली जो है लीनियर होते हैं या सर्कुलर होते हैं in the case of virus. And अगर प्रोकैरियोट की बात करें तो मोस्टली सर्कुलर होते हैं, यूकैरियोट की बात करें तो मोस्टली लीनियर होते हैं। इस तरीके के जीनोम पाए जाते हैं। जीनोम में एक कॉम्प्लेक्सिटी को रिलेट किया जाता है कॉट वैल्यू से, जो कि रीनेचुरेशन काइनेटिक्स के ऊपर बेस्ड होता है। जितनी कॉम्प्लेक्सिटी होगी उतना ही रीनेचुरेशन जो है डिफिकल्ट होगा और जितनी कॉम्प्लेक्सिटी कम होगा उतना रीनेचुरेशन जल्दी होगा। तो अगर नंबर ऑफ बेस पेयर बढ़ेगा तो कॉट वैल्यू बढ़ेगी, कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ेगी, जीसी वैल्यू बढ़ेगा तो कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ेगी, कॉट वैल्यू बढ़ेगा, या नंबर ऑफ रिपीट्स अगर कम होगा तो कॉम्प्लेक्सिटी जो है ज़्यादा होगी और कॉट वैल्यू जो है बढ़ेगा। इसके बेसिस पे कुछ इस तरीके के डीएनए कर्व आते हैं जिसमें कॉट वैल्यू और आपके जो है बेसिक तौर पे परसेंटेज ऑफ द डीएनए रीनेचर्ड की जो है बात की जाती है। तो उसमें जितना कॉम्प्लेक्स डीएनए होगा उतना ही जो है वो कॉट वैल्यू पाई जाती है। और जितना रिपीटिव डीएनए होते हैं जैसे सैटेलाइट डीएनए, पॉली ए, पॉली यू होते हैं, उनके जो डीएनए होते हैं वो थोड़े से लेस कॉट वैल्यू क्योंकि लेस कॉम्प्लेक्सिटी को शो करता है। The more cot value more complexity, जितनी कॉम्प्लेक्सिटी होगी उतना ही ज्यादा कॉट वैल्यू होगा, जितनी लेस कॉम्प्लेक्सिटी होगी उतना ही जो है कॉट वैल्यू कम होगा। इसके अलावा अगर बात की जाती है तो ये कॉम्प्लेक्सिटी कम होती चली जाती है, अगर रेपिटेशन जो है बढ़ता रहता है तो रेपिटेशन में डीएनए हाईली रेपिटेटिव या माइल्ड रेपिटेटिव भी हो सकता है। अब हाईली रेपिटेटिव में सैटेलाइट डीएनए को आप शो करते हैं और माइल्ड रेपिटेटिव में टैंडम रिपीट्स या इंटर जो है प्रेस ट्रांसपोजॉन्स को आप शो करते हैं। टैंडम में कई तरीके के मिनी सैटेलाइट्स या माइक्रो सैटेलाइट्स होते हैं, जैसे S T R, V N T Rs को आप मेंशन करते हैं। इसके अलावा इंटरप्रेस रेट्रोपोजॉन्स में लाइन और साइन को शो करते हैं, जिसमें ए एल यू एलिमेंट या एल वन एलिमेंट्स को जो है आप मेंशन करते हैं। ये सारे जो है आते हैं। जीन की बात की जाए तो जीन को क्लासीफाई किया जाता है functional unit of the DNA, जो कि डी जीन होता है। जीन जो है ट्रांसक्राइब होता है या नॉन ट्रांसक्राइब दोनों हो सकता है। जीन का ट्रांसक्रिप्शन हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। अगर ट्रांसक्राइब है तो कोडिंग या नॉन कोडिंग दोनों हो सकते हैं उसके आरएनए बनने वाले। अब generally one gene one metabolic block के तौर पे जो है क्लासीफाई किया गया था। इससे पहले one gene one enzyme, one gene one protein, one gene one polypeptide, one gene one RNA. अब जो हाइपोथेसिस है वो one gene more than one polypeptide का या one gene more than one RNA का जो है कंडीशन बन रहा है। इसके अलावा जीन की जब बात की जाती है तो प्रोकैरियोट्स में जीन का नंबर बहुत कम होता है, यूकैरियोट्स में थोड़ा ज्यादा होता है, लोअर यूकैरियोट्स में, और ह्यूमन में लगभग थर्टी थाउजेंड जो है एक्टिव जीन्स पाए जाते हैं। जीन्स जो है वो नॉन इंटरप्टेड और इंटरप्टेड दोनों हो सकते हैं। इंटरप्टेड का मतलब बीच बीच में इंट्रॉन्स हो सकते हैं, नॉन इंटरप्टेड का मतलब विदाउट इंट्रॉन्स हो सकते हैं। अगर विथ इंट्रॉन है तो स्प्लिट जीन्स होते हैं या इंटरप्टेड जीन्स होते हैं, अगर विदाउट इंट्रॉन है तो नॉन इंटरप्टेड जीन्स होते हैं। और उनका ज्यादातर जो नॉन इंटरप्टेड जीन्स होते हैं प्रोकैरियोट्स में होते हैं और इंटरप्टेड जीन्स ज्यादातर यूकैरियोट्स में पाए जाते हैं। तो अगर मैं सेलुलर ऑर्गेनिजम्स को बोलूँ तो कुछ इस तरीके से इंट्रॉन्स पाए जाते हैं। प्रोकैरियोट्स में आर्कियल में ओनली आर्कियल बैक्टीरिया में इंट्रॉन्स होते हैं या ग्रुप वन ग्रुप टू इंट्रॉन्स पाए जाते हैं। यूकैरियोट्स में न्यूक्लियर में भी हो सकता है और ऑर्गेनिज्म में हो सकता है। न्यूक्लियर में है तो वो एमआरएनए में है तो जी यू ए जी या ए यू ए सी इंट्रॉन्स होते हैं। अगर आरएनए में है तो ग्रुप वन ग्रुप टू होते हैं। टीआरएनए में है तो टीआरएनए के इंट्रॉन्स होते हैं या ऑर्गेनिज्म में ग्रुप वन ग्रुप टू या ट्विन इंट्रॉन्स जो है वो पाए जाते हैं। ये सारे जो है इंट्रॉन्स आपको देखने को मिलते हैं। इसके अलावा जब बात करते हैं तो ट्रांसक्रिप्शन यूनिट जैसी कंडीशंस भी डेवलप होती है, जिसमें एक आपके स्टार्ट साइट होगा और उसके जो स्टार्ट साइट के पहले प्रमोटर्स होंगे, प्रमोटर से पहले कुछ इन्हांसर सीक्वेंसेस होते हैं, and then after that there is a like coding regions and there is a stop site. इसमें आपको जो है टेम्पलेट नॉन टेम्पलेट की कहानी भी होती है, जिसको सी एन एस बोलते हैं, यानी जो कोडिंग होगा वही नॉन टेम्पलेट होगा और वही सेंस होगा, जो कोडिंग होगा वही नॉन टेम्पलेट होगा वही सेंस होगा, यानी कि C N S coding non template and sense strand एक ही होते हैं। और इसके अलावा जब जो नॉन कोडिंग होगा वही आपका जो है टेम्पलेट होगा और वही एंटी सेंस होगा। तो C N S N T A जो है ये बार बार मैं कोड को मेंशन करता रहता हूँ अगर याद हो तो। इसलिए ये C N S N T A एक बार फिर ध्यान रखें, C N S N T A, C N S का मतलब कोडिंग है, नॉन टेम्पलेट है, सेंस है, या नॉन टेम्पलेट है, नॉन कोडिंग है, टेम्पलेट है और आपका एंटी सेंस है। तो ये चीज जो है चलती रहनी चाहिए। इसके अलावा इसके आगे बढ़े तो क्रोमोसोम की आर्किटेक्चर भी यहीं पे देख सकते हैं। क्रोमोसोम की बात करें तो एक सेंट्रोमियर है, एक छोटा आर्म एक बड़ा arm, P arm and Q arm होता है। इसमें जो है जब ये रिप्लिकेट करेगा तो ये एक ही सेंट्रोमियर से दो क्रोमेटिड बनाएगा। अब इसमें जो है दो क्रोमेटिड सिस्टर क्रोमेटिड होते हैं, इसका होमोलोगस पेयर जो है उसका क्रोमेटिड नॉन सिस्टर हो जाएगा। यहीं पे काइनेटोकोर होता है जिससे स्पिंडल फाइबर बाइंड होता है और जो है स्पिंडल फाइबर से ही अटैच होता है। इस यहाँ से काइनेटोकोर अटैच होता है जिससे स्पिंडल फाइबर बाइंड करता है और बाइंड करके जो है during the metaphase to anaphase transition split कराने के लिए हेल्प करता है।
क्रोमेटिन जो होते हैं वो दो रीजन्स के होते हैं, you and heterochromatin. Euchromatin less condensed होते हैं, इसमें जो ज्यादातर क्रोमोजोम आर्म्स में पाए जाते हैं, एंड ये जो होते हैं लाइट स्टैंड होते हैं, एंड इनमें यूनिक सीक्वेंसेस होते हैं। जीन का जो प्रेजेंस होता है ज़्यादातर एक्टिव जीन्स का प्रेजेंस आप शो करते हैं। ये replication throughout the S phase कर रहे होते हैं, इनका प्रेजेंस ऑफन जो है फ्रिक्वेंटली होता है एंड काफी कॉमन पाए जाते हैं। ये क्रॉसिंग ओवर इनमें काफी कॉमन होता है, जबकि हेटेरोक्रोमेटिन ज्यादा कंडेंस्ड होते हैं। कंडेंस्ड होने का मतलब टोटल नंबर ऑफ जीन ज्यादा तो जरूर होता है, लेकिन ज्यादातर जो जीन्स होते हैं वो इनएक्टिव जीन्स होते हैं, रिपीटेड सीक्वेंसेस ज्यादातर होते हैं। इनका लोकेशन ज्यादातर आप सेंट्रोमियर के करीब, टेलोमियर के करीब या किसी स्पेसिफिक प्लेसेस की तरफ शो करते हैं। इनमें एक्टिव जीन्स काफी फ्यू होते हैं, इनका रिप्लिकेशन लेट एस फेज में होता है और ये काफी रेयर पाए जाते हैं। इसमें क्रॉसिंग ओवर भी काफी रेयर होता है। ये सारी चीजें जो है पाई जाती हैं। इसके अलावा क्रोमोसोम की असेंबली में अगर ये सेंट्रोमियर एकदम एंड पे है तो इसको टीलोसेंट्रिक बोलते हैं, अगर वो थोड़ा सा नियर द एंड है तो उसको एक्रोसेंट्रिक बोलते हैं, अगर नियर द सेंटर है तो सब मेटासेंट्रिक और एट द सेंटर है तो मेटासेंट्रिक का कंडीशन जो है डेवलप होता है। तो कई तरीके के ह्यूमन क्रोमोसोम को क्लासीफाई किया जाए तो लगभग जो है 23 पेयर क्रोमोसोम्स होते हैं, जिसमें 22 पेयर्स ऑटोसोम्स होते हैं, 1 पेयर जो है सेक्स क्रोमोसोम्स होता है। और इनको जो है on the basis of size, यानी सबसे पहला क्रोमोसोम होता है सबसे बड़ा होता है और धीरे धीरे नंबर बढ़ते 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 साइज छोटा होता चला जाता है। और सब ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी वन नंबर वाला जो क्रोमोसोम होता है सबसे स्मॉलेस्ट क्रोमोसोम होता है, ना कि 22 वाला होता है। और इस तरीके से यहाँ पे कई सारे सब मेटासेंट्रिक या मेटासेंट्रिक के कंडीशंस पूछे जाते हैं। और इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट चीज होती है कुछ इस तरीके से क्रोमोसोम का साइज कैरियोटाइप होता है, और किसी में ट्राइसोमी टेट्रासोमी कंडीशंस होगा तो वो उस हिसाब से अपीयर होगा। मेल के केसेस में एक्स वाई होगा और फीमेल के केसेस में एक्स एक्स होगा, जो कि आप देखते हैं। इसके अलावा क्रोमोसोम की बैंडिंग जो है वो भी पूछी जाती है। कई तरीके की बैंडिंग होती है, जैसे जी बैंडिंग होती है, जैसे कि आर बैंडिंग होती है, जैसे क्यू बैंडिंग होती है, जैसे सी बैंडिंग होती है। तो ये R G G R Q bandings होते हैं, डिपेंडिंग कि जिम्सा स्टेनिंग कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। जिम्सा स्टेनिंग जो है जी के लिए भी होता है, तो आर के लिए भी होता है। एंड यहाँ पे जी बैंडिंग में जो है dark band AT rich, dark band जो होते हैं एटी रिच होते हैं, light bands for GC rich होता है। जबकि जी आर बैंडिंग में डार्क जीसी के लिए होता है, लाइट एटी के लिए होता है। तो आर और जी में लाइट और डार्क का कंडीशन जो है थोड़ा सा अलग होता है। एंड एग्जैक्ट क्यू बैंडिंग में जो होता है वहां पे जिम्सा स्टेनिंग नहीं होता, वहां पे क्विनाकरीन जो होते हैं, क्विनाक्रीन्स जो है स्टेनिंग होते हैं डार्क बैंड एटी के लिए और लाइट बैंड जीसी के लिए होते हैं। एंड सी बैंडिंग में जो है यहाँ पे बेरियम हाइड्रोक्साइड का यूज किया जाता है। तो क्यू एंड आर दोनों ही जिम्सा स्टेनिंग से होते हैं, लेकिन इसमें जो डार्क और लाइट का जो है प्रपोर्शन अलग अलग होता है। तो याद रहे रिवर्स होता है, जी को ही उल्टा रिवर्स जी बोला जाता है। और रिवर्स जी बोलने का मतलब ये होता है कि इसमें डार्क जो है जीसी हो जाएगा और लाइट जो है वो एटी हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद इनकी पैकिंग की जाती है न्यूक्लियोसोम मॉडल से। और न्यूक्लियोसोम मॉडल में जो होता है कोई भी न्यूक्लियोसोम से आपका डीएनए लगभग लगभग 1.65 टर्न जो है अराउंड होता है, जिसमें कि S two S two B dimer बनाता है, S S three S four tetramer बनाते हैं, S two S two S two B dimer बनाते हैं, और ये बना के टोटल हिस्टोन का ऑक्टामर अपीयर होता है और यही बनाता है न्यूक्लियोसोम्स। और इसी न्यूक्लियोसोम के अराउंड रैप होता है आपका डीएनए 1.65 टर्न। तो कोर हिस्टोन मिलके लगभग डीएनए का 147 बेस पेयर मिलके 1.65 टर्न में रैप होके ये जुड़ता है एच वन से, और एच वन लगभग लगभग 20 बेस पेयर ऑफ डीएनए को रैप करता है और लगभग 167 बेस पेयर आपका कोर ऑक्टामर के साथ आ जाता है। देन कुछ ऐसे डीएनए होते हैं जो कि नेकेड डीएनए होते हैं और वो नेकेड डीएनए लिंकर डीएनए के तौर पे होते हैं जिसमें किसी हिस्टोन की बाइंडिंग नहीं होती है, और ये क्रोमेटोसोम और ये डीएनए मिलकर बना देते हैं न्यूक्लियोसोम। 200 बेस पेयर यहाँ पे देखने को मिलता है। ये कंडीशंस होते हैं। न्यूक्लियोसोम की जब बात की जाती है तो इस तरीके से डीएनए रैप अप अराउंड होता है। न्यूक्लियोसोम के अराउंड डीएनए 1.65 टन रैप होता है जिसमें लगभग 200 बेस पेयर होते हैं और 200 बेस पेयर इस लिंकर डीएनए और न्यूक्लियोसोम में डीएनए जो रैप होता है उसको मिलके जो है बनता है। और इस तरीके से कई सारे डीएनए रैप अप होते हैं और रैप अप होने के बाद जो है एक न्यूक्लियोसोम का मॉडल बनता है, 6 न्यूक्लियोसोम पर टर्म, जिसको आप सोलेनॉइड मॉडल के तौर पे जानते हैं। तो मोस्ट कॉमन फॉर्म जो है 11 नैनोमीटर का आपको देखने को मिलता है। ऑक्टामर जो होते हैं वो 146 या 147 बेस पेयर से जुड़े होते हैं। लिंकर हिस्टोन 20 बेस पेयर के रैप अप होता है। गैप यानी जो लिंकर डीएनए होता है वो 33 बेस पेयर होता है। टर्न 1.65 टर्न होते हैं जिसमें कि एच थ्री एच फोर जो टेट्रामर बनाता है वो ज्यादा कंजर्व्ड होता है, जबकि H two H two B जो है वो काफी वेरी कर सकता है। इसके अलावा जब हम बात कर रहे थे तो इस तरीके के कंडीशंस में याद रहे H two H two B dimer बना रहा है, H three H four tetramer बना रहा है, H two H two B dimer बना रहा है, ये मिलकर बन रहा है dimer tetramer dimer, that is the octamer. यही है कोर, कोर से जो है रैप अप होता है 146 टू 147 base pair of DNA. इसके अलावा जो होता है एच वन जुड़ता है जिसे बीस पेयर ऑफ डीएनए, ये मिलकर बनाते हैं क्रोमेटोसोम जिससे डीएनए रैप अप होता है 167 बेस पेयर। इसके बाद आता है आपका लिंकर डीएनए जो कि किसी जिससे कोई हिस्टोन रैप अप नहीं होता, जो कि दो न्यूक्लियोसोम के बीच में नेकेड डीएनए होता है जिसके अराउंड 33 बेस पेयर होता है। तो टोटल एक और दो न्यूक्लियोसोम के बीच में 200 बेस पेयर डीएनए जो है पाया जाता है और ये बनाता है 6 न्यूक्लियोसोम पर टर्म और वो बनाता है फाइबर मॉडल जिसको बोलते हैं 30 नैनोमीटर सोलेनॉइड फाइबर मॉडल। इसको बोलते हैं beads on the string model and then फिर उसके बाद फाइबर मॉडल जो है अपीयर होता है। तो ये आपके 30 नैनोमीटर फाइबर मॉडल जिसमें 6 न्यूक्लियोसोम पर टर्न होते हैं, या तो सोलेनॉइड या तो जिगजैग, दोनों में अंतर क्या होता है, सोलेनॉइड में बीच सेंट्रल एक्सिस से डीएनए पास नहीं होता, लिंकर डीएनए जो होता है, जबकि यहाँ पे जिगजैग मॉडल में सेंट्रल डीएनए से एक्सिस, सेंट्रल एक्सिस से जो है डीएनए पास होता है, लिंकर जो है सेंट्रल डीएनए या लिंकर डीएनए जिसे हम बोलते हैं। इसके अलावा अगर देखा जाए तो जो डीएनए का डायमीटर होता है 2 नैनोमीटर, वो सबसे पहले जो है बीट्स पे रैप अप होता है। इस मॉडल को बोलते हैं बीट्स ऑन स्ट्रिंग मॉडल, जिसका डायमीटर 11 नैनोमीटर होता है। उसके बाद ये जो है 6 न्यूक्लियोसोम पर टर्न बनाता है, जिसके बाद इसका डायमीटर 30 नैनोमीटर हो जाता है। इसको बोलते हैं सोलेनॉइड या जिगजैग मॉडल। ये फिर जो है कुछ इस तरीके से बनाते हैं जिसको बोलते हैं 300 नैनोमीटर मॉडल, जिसको लूप मॉडल बोलते हैं। और ये लूप जो होते हैं स्कैफोल्ड के फॉर्म में जो है अपीयर होते हैं और इसका डायमीटर 700 नैनोमीटर होता है स्कैफोल्ड मॉडल। और ये फिर अल्टीमेटली क्रोमोसोम के फॉर्म में होता है जिसका डायमीटर 114 या 1400 नैनोमीटर होता है। तो अगर मैं फ्लो के फॉर्म में देखूं तो सबसे पहले डीएनए हेलिक्स 2 nanometre, beads on string 11 nanometre, fibre model 30 nanometre, loop model 30 300 nanometre, scaffold model, उसके बाद 700 एंड क्रोमोसोम 1400। ये होता है आपका order helix, beads on string, fibre, loop, scaffold, that is beads on string, fibre, loop, helix, beads model, fibre model, loop model, scaffold model. इस मॉडल से चीजें चल रही होती हैं। इसके अलावा जब बात करते हैं रिप्लिकेशन के लिए तो क्रोमोसोम के बाद रिप्लिकेशन में कॉपी ऑफ डीएनए होता है, एस फेज में जो है अपीयर होता है, सेमी कंजर्वेटिव मॉडल होता है जिसमें प्राइमर का इन्वॉल्वमेंट शो करते हैं क्योंकि polymerases DNA polymerase three prime OH dependent जाने जाते हैं, इसलिए यहाँ पे प्राइमर की जरूरत पड़ती है। ये लगभग सभी ऑर्गेनिज्म में आपको देखने को मिलता है। प्रोसेस के तौर पे कोई भी मॉलिक्यूलर प्रोसेस होते हैं जिसमें हम बात करते हैं प्रोसेस में initiation, elongation, termination, initiation, elongation, termination का कंडीशन जो है डेवलप होता है। तो ओरिजिन ऑफ रिप्लिकेशन चाहिए और जहां से जो है रिप्लिकेशन स्टार्ट होगा वहां पे कुछ ना कुछ एटी रिच सीक्वेंसेज होते हैं जहां से मेल्टिंग स्टार्ट होगी। मेल्टिंग के लिए हेलिकेजेस जैसे एंजाइम्स का जो है आप यूज करते हैं। इसके अलावा प्राइमर बाइंड करता है एंड उसके बाद रिप्लिकेशन स्टार्ट होगा। ये जो है जनरली थ्री प्राइम ओएच डिपेंडेंट होते हैं। जब मैं मोड ऑफ रिप्लिकेशन की बात करता हूं तो थ्री मोड ऑफ रिप्लिकेशन होते हैं जिसकी बात करते हैं conservative, semi conservative and dispersive. Conservative, semi conservative and dispersive. And इसके बाद जब हम बात करें तो कंजर्वेटिव में इसका मतलब ये तीनों पॉसिबल होते हैं, लेकिन इसमें सबसे कॉमन जो पॉसिबल होता है वो होता है सेमी कंजर्वेटिव। कंजर्वेटिव भी हो सकते हैं, यानी कि जो आपका जो है पेरेंटल डीएनए है वही फॉर्म बनेगा, बाकी के सब 14 14 यानी अलग फॉर्म बनेंगे। एंड डिस्पर्सिव में जो है एन फोर्टीन एंड फिफ्टीन डिस्पर्स हो जाएंगे। एंड सेमी कंजर्वेटिव में दो में से दो जो दोनों स्ट्रैंड्स होते हैं उसमें से फिफ्टी परसेंट स्ट्रैंड जो है कंजर्व रहता है, यानी पेरेंटल रहेगा, बाकी का नया आ जाएगा। तो सेमी कंजर्वेटिव सबसे कॉमन होता है। रिप्लिकेशन के तीन मॉडल्स है, theta, rolling circle and linear. Theta को बोला जाता है कुछ इस तरीके का मॉडल जिसमें सर्कुलर डीएनए के लिए होता है, इसमें कोई भी ब्रेकेज बॉन्ड का नहीं होता, एक ही रिप्लिकॉन होता है और यही जो है दो जो है सर्कुलर मॉलिक्यूल को बनाता है, यूनि या बाइडायरेक्शनल दोनों हो सकता है। रोलिंग सर्कल जो होता है जिसमें फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड जो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को तोड़ा जाता है और रोलिंग सर्कल मैकेनिज्म से काम करता है एंड इसमें एक सर्कुलर मॉलिक्यूल और एक लीनियर मॉलिक्यूल बनता है। जब लीनियर मॉलिक्यूल की बात करते हैं तो इसमें भी कोई फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड ब्रेक नहीं होता, जनरली बायडायरेक्शनल होता है और दो लीनियर मॉलिक्यूल यहाँ पे फाइनली सिंथेसाइज हो जाते हैं। पॉलीमरेज की बात करें तो पॉलीमरेज आरएनए, डीएनए, न्यूक्लियेजेस कई तरीके के पॉलीमरेजेस हो सकते हैं। आरएनए वाले जो होते हैं डीएनए टेम्पलेट या आरएनए पे काम करेंगे तो उन्हें आप आरएन डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज बोलेंगे। अगर आरएनए पॉलीमरेज आरएनए पे काम करे तो आरएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज बोलेंगे। अगर डीएनए पॉलीमरेज है तो वो डीएनए के टेम्पलेट को डीएनए में बनाए तो डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज बोलेंगे। अगर वो आरएनए को डीएनए में बनाए तो आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज बोलेंगे, जिसको आप रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज भी बोलते हैं। कुछ न्यूक्लियेजेस होते हैं जो एंडो एक्सो जैसे काम करते हैं। तो पॉलीमरेजेस का यूज आप यहाँ पे देखते हैं। अगर मैं प्रोकैरियोटिक पॉलीमरेजेस की बात करूं तो डीएनए पॉलीमरेजेस पांच तरीके तो है, one two three four five. Four और फाइव जो होते हैं वाई फैमिली पॉलीमरेजेस होते हैं। मेन पॉलीमरेज थर्ड होता है, लेकिन वन का भी काम काफी कुछ ज्यादा होता है, जैसे कि डीएनए रिपेयर में, प्रूफ रीडिंग में, प्राइमर रिमूवल में एंड असिस्ट करता है डीएनए पॉलीमरेज टू थर्ड को, और मेन रिप्लिकेशन एंजाइम जो है थर्ड होता है। क्यों? क्योंकि ऐसे इसमें जो five prime to three prime polymerase activity होती है सिर्फ और सिर्फ आपके वन टू थ्री में होते हैं, जिसमें सबसे स्पेसिफिक जो होता है डीएनए पॉलीमरेज थर्ड में होता है। इसके अलावा जो एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है five prime to three prime exonuclease जो कि पाया जाता है सिर्फ प्राइमर रिमूवल के लिए, और ये प्राइमर रिमूवल की जो प्रॉपर्टी होती है सिर्फ और सिर्फ ये प्रॉपर्टी डीएनए पॉलीमरेज वन के साथ होती है, इसलिए वो प्राइमरी रिमूवल के लिए जाना जाता है। Three prime to five prime exonuclease जो एक्टिविटी होती है वो प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी होती है। प्रूफ रीडिंग का मतलब कोई इनकरेक्ट न्यूक्लियोटाइड ऐड हो जाए तो उसे करेक्ट करने के लिए, प्रूफ रीड करने के लिए जो एक्टिविटी पाई जाती है उल्टा रिमूव कर करके, तो वो पाया जाता है पॉलीमरेज वन के पास, और इन्हीं तीनों के पास वो प्रॉपर्टी होती है। तो ये कंडीशन आपको देखने को मिलता है। नाउ इसके अलावा जब हम बात करें तो डीएनए पॉलीमरेज थ्री एक होलो एंजाइम होता है जो कि मल्टी कॉम्प्लेक्स एंजाइम होता है, जिसमें दस सब यूनिट बने होते हैं, जिसमें कोर है अल्फा एप्सिलॉन थीटा जो है उसके बाद टाउ है, गामा है, डेल्टा, डेल्टा, एप्सिलॉन, बीटा, ये डीएनए पॉलीमरेज थ्री के कई सारे सब यूनिट्स हैं जिसके अलग अलग फंक्शंस जाने जाते हैं, जिसके कभी कभी फंक्शंस जो है वो आते हैं। याद रखिए कोर के तौर पे अल्फा, एप्सिलॉन, थीटा होते हैं जिनका बेसिक काम होता है या तो पॉलीमरेज का या तो प्रूफ रीडिंग यानी एक्सोन्यूक्लियस का। इसके अलावा एक सब यूनिट होता है जिसको आप बोलते हैं गामा। गामा सब यूनिट होता है जो एटीपी से बाइंड करता है, यानी एटीपी से बाइंड करके जो है एक्टिविटी परफॉर्म करने के लिए जाना जाता है। इसके अलावा एक प्रोटीन है जिसको बोलते हैं काई, जो कि एसएसबी प्रोटीन से बाइंड करता है। एसएसबी को रिकॉग्नाइज करके डीएनए पॉलीमरेज जो है सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए पे जो जुड़ता है ड्यूरिंग द रिप्लिकेशन फॉर्क, वो इसी प्रॉपर्टी यानी इसी जो है काई सब यूनिट से ही जुड़ता है। इसके अलावा एक जो है यहाँ पे बीटा होता है जिसको बोलते हैं स्लाइडिंग क्लैंप, यानी कि जो डीएनए पॉलीमरेज स्लाइड करते हैं ड्यूरिंग द स्ट्रैंड वो इसी बीटा क्लैंप से होते हैं, इसी को लोड करने वाला होता है gamma complexes. Now moving ahead कि अगर डीएनए पॉलीमरेज यूकैरियोट की बात करें तो इसमें भी पांच तरीके के होते हैं, लेकिन alpha beta gamma delta epsilon, alpha beta gamma delta epsilon. जब alpha beta gamma delta epsilon की बात करते हैं तो इसमें वन टू थ्री फोर फाइव नहीं होता, alpha beta gamma delta epsilon होते हैं, जिसमें कि अगर ध्यान दें तो इसमें पॉलीमरेज एक्टिविटी सभी में होती है। जो three to five prime polymerase होती है वो सिर्फ और सिर्फ गामा डेल्टा और एप्सिलॉन में होती है, अल्फा और बीटा में नहीं होती। लेकिन five prime to three prime exonuclease activity जिसको कि प्राइमर रिमूवल एक्टिविटी बोलते हैं वो किसी में नहीं होती है, वो किसी में नहीं होती, जिसकी वजह से प्राइमर रिमूवल यहाँ पे यूकैरियोट में कोई और प्रोटीन करेगा, पॉलीमरेज नहीं करेंगे। जो हम पॉलीमरेज अल्फा की बात करें तो उसका काम होता है डीएनए के प्राइमर को बनाना, पॉलीमरेज बीटा के काम करें तो बेसिक सीजन रिपेयर में, गामा का बात करें तो माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए रिप्लिकेशन में, डेल्टा का काम करें तो लैगिंग स्ट्रैंड सिंथेसिस और एप्सिलॉन का लीडिंग। ऑल्दो डेल्टा और एप्सिलॉन दोनों ही लीडिंग लैगिंग कर सकते हैं, लेकिन अगर एब्सोल्यूट पूछा जाए तो डेल्टा जो है लीडिंग और एप्सिलॉन जो है लैगिंग के लिए जाना जाता है। इसके अलावा बात करते हैं प्रोसेस के लिए तो रिप्लिकेशन ओरिजिन जो है ये कुछ सैंपल रिप्लिकेशन ओरिजिन जो है प्रोकैरियोट में एक होता है, जबकि यूकैरियोट में मेनी होते हैं। In the case of prokaryote ये और आईसी होता है, एटी रिच होता है, जिसमें नाइन मर और थर्टीन मर पाए जाते हैं, जबकि in the case of eukaryote ये ईआरएस होते हैं, autonomous replicating sequences A, B one, B two and B three domains होते हैं। In the case of here यहाँ पे जो मेल्टिंग होती है वो थर्टीन मर से मेल्टिंग स्टार्ट होती है, and in the case of eukaryote melting जो स्टार्ट होती है वो बी टू डोमेन से स्टार्ट होता है। हेलिकेज की बात करें तो यहाँ पे डीएनए बी जो होता है हेलिकेज का काम करता है। In the case of eukaryote MCM helicases होते हैं जिसके साथ जुड़े होते हैं आपके C D C six and C D T eight, जो कि बेसिक तौर पे एटीपीएच प्रॉपर्टी को शो करते हैं। In the case of SSB यानी सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन जो कि एसएसबी पाया जाता है in the case of prokaryote, जबकि उसका अल्टरनेटिव होता है replication protein A in the case of eukaryote. Primase के तौर पे यहाँ डीएनए जी होता है जो कि प्राइमर की सिंथेसिस करता है और सिर्फ और सिर्फ आरएनए प्राइमर बनाता है, जबकि यूकैरियोट में आरएनए और डीएनए दोनों बन रहे होते हैं, इसलिए डीएनए पॉलीमरेज अल्फा चाहिए डीएनए प्राइमर बनाने के लिए और प्राइमेज चाहिए आरएनए प्राइमर बनाने के लिए, क्योंकि यहाँ पे जो प्राइमर बनता है वो हाइब्रिड प्राइमर बनता है। रिप्लिकेशन के लिए यानी मेन रिप्लिकेशन एंजाइम पॉलीमरेज थर्ड होता है, जबकि यहाँ पे जो मेन रिप्लिकेशन एंजाइम होता है वो या तो एप्सिलॉन या तो डेल्टा होता है, delta for lagging and epsilon for leading अगर स्पेसिफिक पूछा जाए तो। टोपोआइसोमरेज यहाँ पे गायरेज ए और बी चाहिए होते हैं, जबकि यहाँ पे वन एंड टू चाहिए होते हैं। प्रोसेसिविटी कंपोनेंट के लिए जो है बीटा क्लैंप होता है, जबकि यहाँ पे प्रोसेसिविटी कंपोनेंट जो होते हैं पीसीएनए यानी कि proliferating cell nuclear antigen complexes होते हैं, जो कि स्लाइड करवाने के लिए जाने जाते हैं। क्लैंप लोडर गामा कॉम्प्लेक्स होता है और यहाँ पे क्लैंप लोडर RFC replication factor C होता है। जो रेट होता है प्रोकैरियोट पे फास्टर होता है, जबकि यूकैरियोट पे थोड़ा सा स्लो होता है। तो ये कुछ कंपैरेटिव चीजें होती है जो आपके दिमाग में होनी चाहिए। तो अगर बात करते हैं प्रोकैरियोटिक इनिशिएशन के लिए, तो कुछ इस तरीके से 9 और 13 मर पाए जाते हैं, जहां पे कि बाइंड करते हैं कुछ इनिशियल कॉम्प्लेक्सेस। यहां से जुड़ेंगे आपके डीएनए प्रोटीन, डीएनए ही होता है ओरिजिन रिकॉग्निशन कॉम्प्लेक्सेस यानी ओआरसी या ओरिजिन रिकॉग्निशन प्रोटीन, ये जो होते हैं यहाँ से जुड़ेंगे। जुड़ने के बाद क्या करेंगे, मेल्टिंग स्टार्ट करेंगे। 13 मर से मेल्टिंग स्टार्ट हुई, उसके बाद मेल्टिंग के बाद डीएनए बी और डीएनए सी, डीएनए बी जो होता है हेलिकेज लोडर होता है और डीएनए बी हेलिकेज होता है और डीएनए सी जो होता है वो लोडर होता है हेलिकेज का, वो आता है यहाँ पे लोड करेगा और मेल्टिंग स्टार्ट हो जाएगी 13 मर से और इनिशिएशन हो जाएगा। तो अगर फ्लो की बात करें तो राई सी 245 बेस कर बेस पेयर का, जिसमें 9 बेस पेयर के 4 रिपीट्स होते हैं, 9 बेस पेयर के, और 13 मर के रिपीट्स होते हैं 3। और इसके बाद डीएनए ए जो कि O R C origin recognition complex है वो जुड़ता है 9 मर से और इसके बाद फॉर्म करता है एक लूप। लूप होने के बाद 13 मर एक्सपोज होता है, एक्सपोज होने के बाद हेलिकेज लोडर आता है डीएनए सी और साथ में आता है आपके डीएनए बी हेलिकेजेस। इसके बाद आते हैं वहां पे ब्रेक करते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड 13 मर के, मेल्टिंग स्टार्ट हो जाती है और रिप्लिकेशन बबल बन जाता है, इनिशिएशन शुरू होने जाएगा, ये कंडीशन आपके साथ हो जाएगी। तो अगर मैं कंपैरेटिवली यहाँ पे बोलूँ तो कुछ इस तरीके का कंडीशन है पूरे के पूरे रिप्लिकेशन में, ध्यान है तो किस तरीके का केस बन रहा है। तो सबसे पहले बात करते हैं ओ आर एस सी, यानी ये कंपैरेटिवली पूरी की पूरी रिप्लिकेशन की फाइनल स्लाइड है। ओ आर एस यानी कि origin recognition sequences in the case of prokaryote और आई सी, यूकैरियोट में A R S autonomous replicating sequences. Origin जो होती है वो बाईपार्टाइल होती है, जबकि इसमें मल्टीपार्टाइल है, 9 मर 13 मर, जबकि इसमें जो A B one B two B three होते हैं। नाउ ओरिजिन का नंबर यहाँ पे एक होता है, जबकि यूकैरियोट्स में मल्टीपल यानी मेनी ओरिजिन ऑफ रिप्लिकेशंस होते हैं। ओ आर सी जो कि ओरिजिन रिकॉग्निशन कॉम्प्लेक्स होते हैं, प्रोकैरियोट में डीएनए ए होता है, जबकि in the case of eukaryote ये ओ आर सी ही होता है। मेल्टिंग जो स्टार्ट होती है 13 मर से होती है, यहाँ पे बी टू से होती है। हेलिकेज लोडर यहाँ डीएनए सी होता है, यहाँ पे सीडीसी सिक्स एंड सीडीटी वन होता है, लाइसेंसिंग कॉम्प्लेक्स भी बोले जाते हैं। हेलिकेज प्रोकैरियोट्स में डीएनए बी होता है, यूकैरियोट्स में एमसीएम हेलिकेजेस होते हैं। प्रोकैरियोट्स में एटीपेज की जो प्रॉपर्टी होती है वो डीएनए बी के पास खुद ही होती है, जबकि यूकैरियोट में सीडीसी सिक्स के पास होती है। हेलिकेज का एक्टिवेशन एटीपी हाइड्रोलिसिस होता है, जबकि यूकैरियोट में सीडीके और डीडीके जो कि फॉस्फोराइलेट करते हैं सीडीसी और सीडीटी को तब होता है। Main replication enzyme DNA polymerase third को शो किया जाता है, जबकि यूकैरियोट्स में पॉलीमरेज अल्फा और डेल्टा को शो किया जाता है। इसके अलावा टोपोआइसोमरेज गायरेज होते हैं प्रोकैरियोट में, यूकैरियोट में 1 एंड 2 होते हैं। टर्मिनेशन टच प्रोटीन से होता है प्रोकैरियोट में, and in the case of eukaryote generally termination जो है वो अभी तक जो है टोपोआइसोमरेज या जनरली जो है कंप्लीटली आइडेंटिफाइड नहीं है। प्राइमेज का काम जो करता है प्रोकैरियोट में डीएनए जी और यूकैरियोट में जो है पॉलीमरेज अल्फा और प्राइमेजेस करते हैं। एसएसबी की बात करें तो प्रोकैरियोट में एसएसबी जो है, यूकैरियोट में आरपीए है। क्लैंप लोडर की बात करें तो प्रोकैरियोट में गामा कॉम्प्लेक्स, यूकैरियोट में RFC, processivity component beta clamp, eukaryote में पीसीएनए। प्राइमरी मोल का काम करता है प्रोकैरियोट में पॉलीमरेज 1, यूकैरियोट में करता है RNase N N F E N flap endonuclease 1। Proof reading का काम करता है प्रोकैरियोट में पॉलीमरेज 1, यूकैरियोट में polymerase alpha and polymerase epsilon and delta. Gap filling का काम करता है polymerase 1 in the case of eukaryote, ये काम करता है एप्सिलॉन एंड डेल्टा। सीलिंग का काम करता है लाइगेजेस और इसमें भी करता है लाइगेजेस। रेट जो होता है 1000 न्यूक्लियोटाइड पर सेकंड होता है प्रोकैरियोट में, यूकैरियोट में 100 होता है। आई डीएनए का सिंथेसिस यानी डीएनए प्राइमर प्रोकैरियोट में नहीं होते, यूकैरियोट में पॉलीमरेज अल्फा सिंथेसाइज करता है। टीलोमियर का प्रॉब्लम जो होता है प्रोकैरियोट में नहीं होता, यूकैरियोट में टीलोमियर रिप्लिकेशन के थ्रू होता है। पॉलीमरेज की स्विचिंग प्रोकैरियोट में नहीं होती, जबकि यहाँ पे यूकैरियोट में अल्फा स्विच होता है एप्सिलॉन या डेल्टा में। ये सारे केसेस जो है वो आपको देखने को मिलते हैं। This is the prokaryotic and eukaryotic replication जो ध्यान रखने की कोशिश करें। तो इस तरीके से यूकैरियोटिक रिप्लिकेशन में A one B one domain होते हैं, वो आरसी रिकॉग्नाइज करेगा, लाइसेंसिंग कॉम्प्लेक्स जाएंगे, वो एमसीएम हेलिकेज को यहाँ पे कनेक्ट करेंगे 2 टू 7, उसके बाद सीडीके डीडीके फॉस्फोराइलेट करेगा, मेल्टिंग होगी और उसके बाद जो है फटाफट रिप्लिकेशन शुरू हो जाएगा। तो ये कंडीशन जो है O R S, O R C, helicase loaders, helicase आएंगे, असेंबल होंगे, ओपनिंग होगा और फिर उसके बाद जो है पॉलीमरेज अल्फा आएगा, पहले प्राइमेजेस आएंगे, वो आरएनए प्राइमर बनाएंगे, फिर पॉलीमरेज अल्फा आएगा, डीएनए प्राइमर बनाएगा, फिर उस पॉलीमरेज की स्विचिंग होगी डेल्टा और एप्सिलॉन से और इलोंगेशन होगा एंड देन टर्मिनेशन जो है वो इस तरीके से हो जाएगा। Now this is the case जिस तरीके से आप देखते हैं जब भी ये फिर बाई डायरेक्शनल रिप्लिकेशन होता है तो ये फॉर्क बनता है, फॉर्क में एक तरफ अगर लीडिंग है तो उसी स्टैंड पे उसके पीछे जो है लैगिंग चल रहा होता है, और अगर नीचे की तरफ इधर लीडिंग है तो ये आपका होता है। लीडिंग लैगिंग कैसे डिसाइड होगा? ये डिसाइड होगा क्योंकि डायरेक्शन ऑफ द सिंथेसिस होगा वो हमेशा न्यू स्टैंड के हिसाब से 5 प्राइम टू 3 प्राइम होगा, न्यू स्टैंड के हिसाब से हमेशा 5 प्राइम टू 3 प्राइम होगा, यानी टेम्पलेट के हिसाब से जो है थ्री फाइव टू थ्री अगर न्यू के लिए हो रहा है तो टेम्पलेट के हिसाब से 3 टू 5 होगा। इसलिए टेम्पलेट अगर 3 है इधर और इधर 5 है तो टेम्पलेट के हिसाब से सिंथेसिस का डायरेक्शन ऐसे होना चाहिए, क्योंकि नया जो है वो 5 टू 3 चलने वाला है। तो कुछ इस तरीके से कंडीशंस बनेंगे और ये किसमें जो है लीगिंग लैगिंग बनेगा ये ध्यान रख ले। इसके अलावा जो है in the case of polymerases हमेशा 5 टू 3 सिंथेसिस होगा, प्रूफ रीडिंग के लिए 3 टू 5 प्राइम एक्सोन्यूक्लियेजेस, प्राइम रिमूवल के लिए 5 प्राइम टू 3 प्राइम एक्सोन्यूक्लियेजेस। यही कंडीशन जो है आपको यहाँ पे शो कर रहे हैं कि कैसे जो है चीजें बाइंड हो रही थी और कैसे कंडीशंस डेवलप हो रहा था। तो रिप्लिकेशन जो है अगर समझ में आ गई तो अच्छी बात है। रिप्लिकेशन के लिए डीएनए ए जो है बाइंड कर रहे थे प्रोकैरियोट्स में, यूकैरियोट में ओआरसी थे, इसमें हेलिकेज लोडर के तौर पे जो है डीएनए ए के बाद डीएनए सी था, डीएनए बी था, जबकि यहाँ पे सीडीसी सिक्स और एमसीएम हेलिकेजेस थे, यहाँ पे एसएसबी था, यहाँ पे आरपीए था, यहाँ पे जो है DNA G as a primase था, यहाँ पे जो है पॉलीमरेज अल्फा और प्राइमेजेस थे। प्राइमर बनने के बाद यहाँ पे जो है पॉलीमरेज 3 काम कर रहा था, जबकि पॉलीमरेज अल्फा के बाद यहाँ पे जो आईडीएनए बनने के बाद पॉलीमरेज की स्विचिंग होती है और एप्सिलॉन और डेल्टा काम करते हैं। कुछ इस तरीके से काम चलता रहेगा, ठीक है। इसके बाद बन जाता है कि जो बीच बीच में ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स होते हैं उनको अगर सील करना होता है तो कैसे सील किया जाएगा। सील करने के लिए जो डीएनए लाइगेज होते हैं, डीएनए लाइगेज के तीन basic process, adenylation of ligase, उसके बाद एक्टिवेशन ऑफ 5 प्राइम फॉस्फेट, और उसके बाद तीसरा जो होता है वो होता है डिस्प्लेसमेंट ऑफ AMP, यानी सबसे पहले जो है लाइगेज करता क्या है, लाइगेज जो होता है वो एएमपी को अपने पर्टिकुलर लाइसिन पे ले लेता है, यानी कि लाइगेज अपने लाइसिन पे जो है एएमपी को लेगा, उस एएमपी को ट्रांसफर करेगा 5 प्राइम फॉस्फेट पे, उसके बाद 5 प्राइम फॉस्फेट से न्यूक्लियो फॉस्फोडाइस्टर जो है वहां न्यूक्लियोफिलिक अटैक करेगा 3 प्राइम ओएच पे, और जिसकी वजह से फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बन जाता है और एएमपी रिलीज हो जाता है। यही होता है लाइगेज का बेसिक मैकेनिज्म। नाउ इसके अलावा जो है टोपोआइसोमरेजेस का भी आप रोल शो करते हैं टाइप 1 एंड टाइप 2, जो कि ड्यूरिंग द रिप्लिकेशन जो सुपर कॉइलिंग का प्रॉब्लम होता है अंडर या ओवर बाइंडिंग, खासकर ओवर बाइंडिंग का प्रॉब्लम जो होता है वो रिमूव करता है। 1 एंड 2 प्रोकैरियोट्स में 1 2 3 तीनों पाए जाते हैं। गायरेजेस जो होते हैं 2 का टाइप्स होता है, जबकि यूकैरियोट में 1 एंड 2 ही पाए जाते हैं अलग अलग टाइप से। अगर 1 की बात करें तो ये कट करता है एक स्ट्रैंड को, चेंज करता है लिंकिंग नंबर को बाई 1 से, ये पॉजिटिव और निगेटिव सुपर कॉइलिंग दोनों को रिमूव कर सकता है। मोस्टली जो करता है वो पॉजिटिव को करता है, ये एटीपी इंडिपेंडेंट होता है। जबकि 2 की बात करें तो ये दो स्ट्रैंड को कट करता है, लिंकिंग नंबर को 2 से चेंज करता है। टोपोआइसोमरेज 2 ये जो है पॉजिटिव और निगेटिव दोनों को कर सकता है, लेकिन मोस्टली निगेटिव को करता है, एटीपी डिपेंडेंट होता है and can not introduce super coiling, जबकि पहला जो होता है वो सुपर कॉइलिंग को इंट्रोड्यूस भी कर सकता है। ये सारी कंडीशन जो है यहाँ पे चलनी चाहिए। इसके अलावा जब बात करते हैं टीलोमियर रिप्लिकेशन के लिए, तो in the case of telomere replication telomerases जो होते हैं टर्मिनल ट्रांसफरेजेस की तरह काम करते हैं, टेम्पलेट डिपेंडेंट होते हैं, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज की तरह काम करते हैं, यानी अपना आरएनए टेम्पलेट खुद लेके चलते हैं, क्योंकि ये प्रोटीन आरएनए कॉम्प्लेक्सेस होते हैं। जिस सीक्वेंसेस को रिकॉग्नाइज करते हैं वो होता है टीटीए जीजीजी या टीटीए जीजीसी, टीटीए जीजीसी या टीटीए जीजीजी, इस सीक्वेंसेस को रिकॉग्नाइज करेंगे और सिंथेसिस का डायरेक्शन 5 प्राइम टू 3 प्राइम ही होगा। तो ये कंडीशन आपके साथ चलेंगे। देखिए टीलोमरेज अपना आरएनए लेके आया, इस टीलोमियर एंड पे जो लास्ट का प्राइमर छूट जाता है उसको सिंथेसाइज करने के लिए टीलोमियर आता है और आने के बाद इस अपने टेम्पलेट के अकॉर्डिंग थोड़े से सीक्वेंसेस को सिंथेसाइज करेगा और उसके बाद जो है इतना सिंथेसाइज करके फिर आगे शिफ्ट होगा, फिर सिंथेसाइज करेगा एंड देन फिर पॉलीमरेजेस या प्राइमर आके उस सीक्वेंसेस को फाइनली सिंथेसाइज करके बाकी सीक्वेंसेस हट जाएंगे। ये कंडीशन होता है आपके टीलोमियर रिप्लिकेशन का। इसके अलावा एक रिप्लिकेशन था डी लूप रिप्लिकेशन, जिसको बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रियल रिप्लिकेशन, जिसमें डिस्प्लेसमेंट लूप बनता है, पॉलीमरेज गामा इन्वॉल्व होता है, हेलिकेजेस जो इन्वॉल्व होते हैं वो होते हैं ट्विंकल हेलिकेजेस। यहाँ पे दो स्ट्रैंड होते हैं, एच और एल। एच को बोलते हैं लीडिंग और एल को बोलते हैं, एच को हैवी और एल को लाइट। एच को ही लीडिंग बोला जाता है और एल को ही बोला जाता है लैगिंग, और जिसकी वजह से यहाँ पे सिंथेसिस होगी, एक जगह पे कट होगा, उसके बाद हैवी स्ट्रैंड की सिंथेसिस होती रहेगी, होती रहेगी, होती रहेगी और तब तक होती रहेगी जब तक कि 2/3 जो है सिंथेसिस ना हो जाए। जब तक हैवी स्ट्रैंड की सिंथेसिस 2/3 हो जाती है तब जाके एल स्ट्रैंड यानी लाइट स्ट्रैंड यानी कि लैगिंग स्ट्रैंड की सिंथेसिस स्टार्ट होती है। इसको बोलते हैं डू लेप डू जो है डी लूप रिप्लिकेशन। ये कंडीशंस हो जाते हैं। रिप्लिकेशन होने के बाद देयर इज चेंजेस फिनोमिना, जिसको बोलते हैं जेनेटिक चेंजेस। लार्ज और स्मॉल चेंजेस की बात होती है। लार्ज चेंजेस में रिकॉम्बिनेशन और स्मॉल चेंजेस में म्यूटेशन। अब ये दोनों या तो बेनिफिशियल हो सकते हैं या तो हार्मफुल हो सकते हैं। इसके अलावा जब बात की जाती है तो there is types of genetic recombination. And class में मैं पहले बता दूं कि इस क्लास में कई ऐसे बुद्धिजीवी प्राणी जुड़े हुए हैं जो पहली बार जुड़े हुए हैं। ये पहली बार बच्चों के लिए क्लास नहीं है।
दूध पीते बच्चों के लिए क्लास नहीं है। आप जाइए अभी थोड़ा एंजॉय करिए, पहली बार के लिए है ही नहीं, ये उनके लिए है जो पढ़ चुके हैं। मैं बहुत बार ये बोल चुका हूँ, अगर आप सोच रहे हैं कि नहीं मैं पहली बार पढ़ रहा हूँ और मुझे सब कुछ समझ में आ जाएगा, तो यहाँ पे ना रहें, एंजॉय करें, जिंदगी जाए। और वैसे भी मुझे पता है कि आज मैं क्लास में स्ट्रेंथ जो है थोड़ी सी कम है, बट ठीक है, तो हो सकता है कि दस पंद्रह दस मिनट जो है डिले हो गया था क्लास में, तो वैसे भी जो है किडनी में तकलीफ हो गई होगी, कुछ लोग जो है इधर उधर भटक जाते हैं, उतनी देर में फोकस जो है चला जाता है। बाकी बच्चे जो है आराम से जाके गुड नाइट बोले, दूध वूध पिए और सो जाए, ठीक है। जो लोग पढ़ के आए हैं उन्हीं के लिए है, नया यहाँ पे कुछ करने के लिए बैठा नहीं हूं मैं, और कुछ एक्सप्लेन करने के लिए नहीं बैठा हूं, मैं रिकॉल करा रहा हूं और वही करता चला जाऊंगा, ठीक है। चलो, और बाकी की मर्जी है, आप लोग कितने इंटरेस्टिंग हैं कितने नहीं वो तो आप ही लोग जानते हैं, ठीक है। तो सर थोड़ा धीरे धीरे पढ़ाए हैं, ये सब करें, ये धीरे वाला कॉन्सेप्ट है ही नहीं भाई। टॉपिक में लिखा रहता है रिकॉल एक्सप्रेस, और ये जो पहली बार में बच्चा आ रहा है वो जिंदगी में जाके पूरा जो है, मैं बोल रहा हूँ ये पहले लोग पहली बार वालों के लिए है ही नहीं। आराम से क्लास को एंड करो चले जाओ, ये उन्हीं के लिए है जो कि रिवीजन और रिकॉल करके आए हुए हैं और क्लास में सिर्फ दो घंटे में चीजों को रिकॉल करना चाहते हैं, ठीक है। चलो आराम से जाओ, ठीक है, तुरंत एकदम मोबाइल शट डाउन कर दो, फोड़ फाड़ दो स्क्रीन अगर गुस्सा आ रहा है तो, ठीक, जब मोबाइल वोबाइल पूरा तोड़ ताड़ देना ना। चलो उसके बाद टाइप्स ऑफ जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन के ऊपर बात करते हैं। एक तो इतने इसलिए मुझे रुकना पड़ रहा है, मैं रुकना नहीं चाहता हूँ, मैं जो है फटाफट बोलूंगा। अब मैं फिर से ये उनको समझाऊंगा नहीं, इसलिए उन सभी के लिए बोल रहा हूँ कि फटाफट क्लास को एकदम इतना गुस्से में जो है डिसलाइक करो कि मजा आ जाए, है ना। कुछ लोग पुराने दो दो घंटे वाले वीडियो में ऐसे फ्रस्ट्रेट होकर डिसलाइक करते हैं ना, तो इसको भी एकदम ऐसे करना कि एकदम बटन टूट जाए, स्क्रीन टूट जाए, तब जाके डिस-, ऐसा डिसलाइक करना, तब मजा आएगा। ऐसे एक्सप्रेशन नहीं आएंगे, है ना। तो तब थोड़ा फ्रस्ट्रेशन दिखना चाहिए एकदम चेहरे से, अरे यार मजा नहीं आ रहा, ठीक। और बीच में आप डिस्कस जो है डिस्टर्ब मत करना, समझ में आए तो ठीक, नहीं तो कल्टी मारने के लिए रेडी रहना, ठीक है। Now types of genetic recombination के ऊपर बात करने की कोशिश करते हैं तो टाइप्स ऑफ जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन में होमोलॉगस हो सकते हैं, नॉन होमोलॉगस हो सकते हैं, साइट स्पेसिफिक और रिप्लिकेटिव रिकॉम्बिनेशन हो सकते हैं। होमोलॉगस की बात करें तो A plus B plus C plus, मतलब अगर ये दोनों क्रोमोसोम्स देखें तो ये होमोलॉगस क्रोमोसोम है, होमोलॉगस का मतलब इसमें ओरिजिन जो है सेम होगी, यानी कुछ सिमिलरिटीज होंगी, तो इनमें रिकॉम्बिनेशन अगर हो रहा है तो उसको बोलते हैं होमोलॉगस। नॉन होमोलॉगस या इलिजिटिमेट को बोलते हैं कि ये यहाँ पे जो ए, ये वाला क्रोमोसोम और ये वाला क्रोमोसोम दोनों ओरिजिन सेम नहीं है, तो ऐसे में रिकॉम्बिनेशन हो तो नॉन होमोलॉगस बोलते हैं। या ट्रांसलोकेशन भी ऐसे ही केसेस में आता है। साइट स्पेसिफिक का मतलब एक स्पेसिफिक साइट पे जो है रिकॉम्बिनेशन हो तो उसको साइट स्पेसिफिक रिकॉम्बिनेशन भी जो है यहाँ पे बोलते हैं। इसके अलावा जो है रिप्लिकेटिव रिकॉम्बिनेशन के ऊपर जब बात करने की कोशिश करें तो ट्रांसपोजिशन में जो है एमआरएनए बनता है और एमआरएनए से जो है फिर जो है डीएनए वहां पे बेसिक तौर पे चलता है, तो ये कंडीशन जो है चल रहे हैं। इसके अलावा जब मैं बात करूँ तो जो रिकॉम्बिनेशन होते हैं वो सिंगल स्ट्रैंड ब्रेक भी होते हैं, डबल स्ट्रैंड भी होते हैं।
सिंगल स्ट्रैंड ब्रेक होंगे तो उसमें क्या होगा, बेसिक तौर पे एक ब्रेक होगा, उसके बाद रिसेक्शन होगा, रिसेक्शन मतलब 5 प्राइम एंड रिसेक्शन, रिसेक्शन के बाद जो स्ट्रैंड इन्वेजन होगा, इन्वेजन के बाद हॉलिडे जंक्शन बनेगा, हॉलिडे जंक्शन के बाद देयर इज एक रिजोल्यूशन, रिजोल्यूशन को नीचे को रिजॉल्व किया जाता है 180 डिग्री रोटेट करके, फिर वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल कट किया जाता है। वर्टिकल कट में आपको क्या मिलेंगे, रिकॉम्बिनेंट, और हॉरिजॉन्टल कट में क्या मिलेंगे, कोई भी रिकॉम्बिनेंट नहीं मिलेगा। तो इस तरीके का कंडीशंस आपको डेवलप होता है। सेम डबल स्ट्रैंडेड अगर हुआ तो इसके अंदर में फिर से एंड रिसेक्शन होगा, फिर से जो आपके स्ट्रैंड इन्वेड करेंगे, इन्वेड करने के बाद यहाँ पे क्या होगा, या तो डबल स्ट्रैंडेड ब्रेक रिपेयर हो, मतलब सेकंड एंड को रिकैप्चर करे, या तो जो है वो स्ट्रैंड को डिस्प्लेस कर दे, तो या तो स्ट्रैंड डिस्प्लेसमेंट एनलिंग हो जाए या तो सेकंड एंड कैप्चर हो जाए। तो इस तरीके से जब दूसरा एंड आ रहा होता है तो स्ट्रैंड सेकंड एंड को कैप्चर करे या तो स्ट्रैंड डिस्प्लेसमेंट करे, जिसकी वजह से या तो एसडीएसए हो या तो डीएसबीआर हो। इसकी वजह से कई सारे जो है रिपेयर मैकेनिज्म में भी डीएसबीआर को यूज किया जाता है। तो अगर बेसिक तौर पे बात करें तो बेसिक स्टेप ये होता है, डबल स्ट्रैंड डीएनए को निक किया जाता है, कट किया जाता है, कट करने के बाद 5 प्राइम टू 3 प्राइम रिसेक्शन किया जाएगा, स्ट्रैंड का इन्वेजन होगा दूसरे वाले स्ट्रैंड में, ब्रांच का माइग्रेशन होगा, हॉलिडे जंक्शन बनेगा, उसका रिजोल्यूशन होगा और फिर रिकॉम्बिनेशन हो जाएगा। In the case of eukaryote जो निकिंग होता है वो करता है एसपीओ इलेवन, जो रिसेक्शन करता है वो करता है मिस्टर एक्स यानी M R X, and strand invasion करता है D M C one and rat fifty one, branch का माइग्रेशन करता है रैट फिफ्टी फोर और हॉलिडे जंक्शन का रिजोल्यूशन करता है M M S four and M U S eight one. ये सारे क्वेश्चन जो है कभी कभी आते रहते हैं, अगर क्वेश्चन उठा के देखेंगे तो। प्रोकैरियोट में यही काम निकिंग का करता है रेक बीसीडी, रेक बीसीडी जो है वो निकिंग का काम करता है, जिसमें बी का काम होता है 3 प्राइम टू 5 प्राइम एक्सोन्यूक्लियस, डी का काम होता है 5 प्राइम टू 3 एक्सोन्यूक्लियस और सी जो होता है वो जो cross over hotspot instigator site chi site होता है उसको रिकॉग्नाइज करता है। रेक बीसीडी के बाद रिसेक्शन का काम भी यही करता है जो कि रेक बीसीडी होता है। स्ट्रैंड इन्वेजन के लिए यहाँ पे पाया जाता है रेक ए, यहाँ पे रेक ए एक्सचेंज प्रोटीन होता है जो कि स्ट्रैंड इन्वेजन करता है। उसके बाद ब्रांच माइग्रेशन करता है are you V A B और आर यू वी सी जो होता है वो रिजोल्यूशन करता है। तो ये प्रोटीन्स के नाम, ये ध्यान रहे कि किस तरीके से मैकेनिज्म जो है होता है। अगर मैं एस डी एस से D S B R, eukaryotes और इस तरीके से केसेस में देखूं तो वही condition, double strand DNA, nicking, resection, strand invasion, branch migration, resolution and the heteroduplex का फॉर्मेशन एंड रेजोल्यूशन, यहाँ पे इस सारे फिनोमिना जो है हो रहे होते हैं। यूकैरियोट में बेसिक तौर पे देखा जाए तो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए के लिए एसपीओ इलेवन जो है क्या करता है, nicking, MRX resection, DMC one, RAD fifty one, strand invasion, RAD fifty four, branch migration and M M S four and M S eighty one जो रिजोल्यूशन का काम कर रहा था। यह है रेक बीसीडी का पाथवे जिसको हम बोलते हैं। बीसीडी में न्यूक्लिएजेस और हेलिकेजेस दोनों होते हैं। बी जो है 3 टू 5 प्राइम मूव करता है, डी जो है 5 प्राइम टू 3 प्राइम होता है और सी जो होता है काई साइट को रिकॉग्नाइज करता है। ये जुड़ेंगे एक एंड पे और धीरे धीरे चलते रहेंगे चलते रहेंगे। डी तेजी से मूव करता है, डी बी थोड़ा स्लो मूव करता है, जिसकी वजह से एक लूप बनता है, लूप को कट किया जाता है, वहीं से फिर रेक ए बाइंड करेगा, बाइंड करके उस एक्स्ट्रा पोर्शन को लेकर नीचे की तरफ इन्वेड करेगा, उसके बाद फिर दूसरे एंड को या तो कैप्चर करे या वापस से डिस्प्लेस हो, और यहाँ पे जो हो जाएगा आपका That is homologous recombination. ये तभी पॉसिबल है जब इन दो क्रोमोसोम्स के बीच में क्या हो, होमोलॉजी हो। तो ये है पाथवे, रेक बीसीडी जो है जुड़ेगा, बी और सी डी मूव करेंगे, रिसेक्शन करेंगे, रिसेक्शन करने के बाद निक होगा, निक करने के बाद रेक ए प्रोटीन जुड़ेगा, जुड़ने के बाद उसको खींच के नीचे लेके आएगा, पुल डाउन करके, फिर लाइगेट करेगा, हॉलिडे जंक्शन बनेगा, वो माइग्रेट करेगा और उसका फिर रिजोल्यूशन हो जाएगा। चीजें याद रहे, जैसे कि रेक बीसीडी का काम क्या होता है, ये काम होता है निकिंग करने का, उसके अलावा जो है रिसेक्शन करने का, उसके अलावा रेक ए का काम होता है क्या, इन्वेजन कराने का, are you V A B का काम होता है ब्रांच माइग्रेशन का, and are you we सी का काम होता है हॉलिडे जंक्शन रिजोल्यूशन का। तो ये सारी चीजें हो जाती है। इसके अलावा रिकॉम्बिनेशन के अलावा एक कॉन्सेप्ट होता है ट्रांसपोजॉन्स, जिसको बोलते हैं जंपिंग जीन, यूबिक्विटस होते हैं, हर जगह पाया जाते हैं, प्रोकैरियोट यूकैरियोट हर जगह। ब्लिंक ने इसका नाम दिया था, इसको कई सारे नाम से जाना जाता है, जैसे कि jumping gene, selfish DNA, junk DNA, spam DNA, genome parasite and बहुत सारे जो है नाम दिए जाते हैं। दो तरीके हो सकते हैं, या तो ट्रांसपोजिशन या रेट्रो ट्रांसपोजिशन। अगर वो डीएनए के साथ डीएनए ही मूव कर रहा है तो उसको ट्रांसपोजिशन बोलेंगे, और अगर डीएनए आरएनए इंटरमीडिएट के थ्रू जा रहा है तो उसको रेट्रो ट्रांसपोजिशन बोलते हैं। ये दो मैकेनिज्म से जा सकता है, या तो कट पेस्ट या तो कॉपी पेस्ट। एक जगह से या तो कट हो और फिर ऐड हो, या तो कॉपी बने और फिर ऐड हो। कट पेस्ट में उसका नंबर नहीं बदलता, जबकि कॉपी पेस्ट में एक के बजाय दूसरा जो है वो ऐड हो जाता है। नाउ ये सारी चीजें जो है यहाँ पे चलने लगती है। ट्रांसपोजॉन एनिमल्स की बात करें तो यहाँ पे ऑटोनोमस एंड नॉन ऑटोनोमस हो जाते हैं। ऑटोनोमस का मतलब वो अपने मूवमेंट को खुद फैसिलिटेट कर रहा है ट्रांसपोजिशन में। नॉन ऑटोनोमस में जो है कोई भी अपने मूवमेंट को क्या कर रहा है, ये जो है दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होगा, क्योंकि इसमें क्या हो जाएंगे, म्यूटेशंस हो जाएंगे। तो नॉन ऑटोनोमस जो है ऑटोनोमस पे रहते हैं। Retro transposition class one and class two दो तरीके के होते हैं। क्लास वन में जो होते हैं कई सारे ट्रांसपोजॉन्स होते हैं जिसमें आरएनए इंटरमीडिएट्स के थ्रू जाएगा, जबकि क्लास टू क्या होता है, इसमें जो है कट होता है और कट एंड पेस्ट मैकेनिज्म से काम करता है। तो class one copy paste, class two cut and paste mechanism से काम कर रहा है। तो ट्रांसपोजेबल एलिमेंट्स को अगर क्लासीफाई किए तो class one and class two. Class one is a retro transposon क्योंकि वो आरएनए इंटरमीडिएट से कॉपी एंड पेस्ट मैकेनिज्म से जा रहा है। यूकैरियोट में दो होते हैं, लाइन और साइन। लाइन का एग्जांपल होता है ऑटोनोमस, साइन का एग्जांपल होता है नॉन ऑटोनोमस, ये क्योंकि ये लाइन पे डिपेंडेंट होता है, इसका एग्जांपल है आलू एलिमेंट एंड लाइन का एग्जांपल है एल वन एलिमेंट। वायरस में भी पाया जाता है रिट्रो ट्रांसपोजन क्लास वन जो कि एचआईवी में पाया जाता है, जिसके पास एक ही एंजाइम होता है, जिसके पास तीन सब यूनिट, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, पॉलीमरेज और आरएनएच एच, ये काम करते हैं आपके आरएनए, ये रेट्रो ट्रांसपोजन्स। इसके अलावा क्लास टू जो होते हैं ये कट एंड पेस्ट मैकेनिज्म पे काम करते हैं। प्रोकैरियोट में IS element, insertion element, complex and conservative होते हैं। यूकैरियोट में एसीडीएस या पी एलिमेंट पाया जाता है। एसीडीएस जो है मेज में पाया जाता है, एसी ऑटोनोमस होता है, डीएस जो है डिलीशन सेगमेंट होता है एक्टिवेटर सीक्वेंसेस का। एसी का मतलब एक्टिवेटर, डीएस का मतलब deletion segment. DS non autonomous, autonomous, AC autonomous होता है, पी एलिमेंट ड्रोसोफिला में होता है। यहाँ पे जो है हाइब्रिड डिसजेनेसिस का कॉन्सेप्ट होता है, पीएम कॉन्सेप्ट होता है। इसके अलावा जो है वायरस में जीनोम इंटीग्रेटेड है तो म्यू और लेमडा फाज होगा, और जीनोम नॉन इंटीग्रेटेड है तो यहाँ पे पी वन फाज को आप शो करते हैं। ये सारे एग्जांपल्स है टाइप्स ऑफ ट्रांसपोजॉन्स के। अगर मैं बात करूँ तो There is like mutation, mutation भी यहाँ पे जो है एक तरीके के कंडीशंस को हम शो करते हैं। In the case of mutation, base substitution, insertion, deletion, कई सारे के म्यूटेशन हो सकते हैं। बेस सब्स्टिट्यूशन में जो है ट्रांजिशन जो है ट्रांसवर्जन शो करते हैं, इंसर्शन डिलीशन शो करते हैं। फ्रेम शिफ्ट में जो है डिलीशन इंसर्शन हो सकता है, डायरेक्शन में फॉरवर्ड रिवर्स हो सकता है, प्रोडक्ट में missense, nonsense, silent and neutral mutation हो सकते हैं, फंक्शन में gain of function, loss of function है, नेचर में लीथल म्यूटेशन या सप्रेसर म्यूटेशन हो सकते हैं। तो there is a different kind of mutation के ट्रांजिशन है, ट्रांसवर्जन है, इंसर्शन है, डिलीशन है, फ्रेम शिफ्ट है, फॉरवर्ड है, बैकवर्ड है। अगर कोई वाइल्ड टाइप से म्यूटेंट में हो रहा है तो वो फॉरवर्ड होगा, म्यूटेंट से वाइल्ड टाइप में होगा तो उसको बोलते हैं that is reverse mutation. Product में उसका प्रोडक्ट सेंस आर सेम है, अलग है, जो ब्लॉक हो जा रहा है क्या हो जा रहा है उसके बेसिस पे हम क्या करते हैं प्रोडक्ट सेंस के ऊपर बात करते हैं। तो देयर इज अ केसेस, जब मैं थोड़ा सा ट्रांसपोजन्स के ऊपर चर्चा करूं तो ये देखिए ट्रांसपोजन्स में इंसर्शन एलिमेंट की बात हो रही है, तो इंसर्शन एलिमेंट्स में जो है वन इंसर्शन एलिमेंट जो है वन जीन, अगर एक जीन वहां पे प्रेजेंट है, दो इंसर्शन सीक्वेंसेस के बीच में एक ही जीन प्रेजेंट है तो इसको सिंपल जो है ट्रांसपोजन्स बोलते हैं। अगर लेकिन इंसर्शन सीक्वेंसेस या एक से ज्यादा हो या जीन एक से ज्यादा हो, अगर इंसर्शन सीक्वेंसेस जो है एक से ज्यादा हो लेकिन जीन एक ही हो तो ऐसे बोलते हैं कॉम्प्लेक्स कंपोजिट। और अगर इंसर्शन सीक्वेंसेस जो है वो एक ही है उसके बीच में कई सारे जीन्स है तो उसको बोलते हैं कॉम्प्लेक्स नॉन कंपोजिट जो है वो बोला जाता है। ये इंसर्शन सीक्वेंसेस ज्यादातर प्रोकैरियोटिक केसेस में पाए जाते हैं, ये ट्रांसपोजन्स का फॉर्म होते हैं। एसीडीएस में एसी एक्टिवेटर होते हैं और डीएस जो होते हैं दैट इज डिलीशन सेगमेंट्स होते हैं। एसी में कोई म्यूटेशन नहीं होता जबकि डीएस में कहीं कहीं पे म्यूटेशन हो जाते हैं। तो डीएस जो होते हैं वो नॉन ऑटोनॉमस और एसी जो होता है वो ऑटोनॉमस। एसी अपना ट्रांसपोजेज खुद बनाएंगे जबकि डीएस अपना ट्रांसपोजेज नहीं बना सकता, इसलिए डीसी के मूवमेंट के लिए, डीसी के जंपिंग जीन के लिए एसी पे डीसी डीएस को जंप करने के लिए एसी पे डिपेंड होना पड़ता है। इसीलिए एसी डीएस में जो डिलीशन सेगमेंट्स होते हैं यानी डीएस होते हैं, they are non autonomous, they will require the AC for the their movement. इसके अलावा पी एलिमेंट की बात करी थी मैंने, ड्रोसोफिला में ये होता है कई सारे हाइब्रिड डिसजेनेसिस, डिसजेनेसिस मतलब हाइब्रिड जो होता है इनफर्टाइल हो जाता है, तो वो तभी होगा जब एक स्पेसिफिक केस बनेगा और वो स्पेसिफिक केस होता है पीएम, पापा मम्मी वाला केस होता है, यानी जब पापा, पापा का मतलब फादर, फादर जो होना चाहिए वो पी होना चाहिए और मम्मी, मम्मी जो है एम होना चाहिए। तो फादर एंड मदर की कहानी होती है जिसको मैं पीएम बोलता हूँ। पीएम का मतलब पापा एंड मम्मी, जिससे जेंडर आपको पता होना चाहिए और मम्मी पता होनी चाहिए, यानी मम्मी का स्ट्रेन एम हो और पापा का स्ट्रेन पी हो, तो फादर का स्ट्रेन पी हो, मम्मी का स्ट्रेन हो, तो इसके वजह से हाइब्रिड डिसजेनेसिस यानी हाइब्रिड जो है वो इनफर्टाइल होगा। बाकी किसी भी केस में कोई और स्ट्रेन हो पापा या मदर का या कोई भी चेंज हो, वहां पे हाइब्रिड इनफर्टाइल होने वाला नहीं है। तो इस तरीके के कंडीशन जो है वो आपको देखने को मिलते हैं। इसके अलावा जो है लाइन और साइन का कॉन्सेप्ट आता है। लाइन और साइन जो होते हैं वो क्लास वन के जो है ट्रांसपोजिशन यानी रिट्रो ट्रांसपोजिशन पे बेस्ड होते हैं। लाइन यूकैरियोट्स और साइन भी यूकैरियोट्स में होता है। लाइन ऑटोनोमस होता है जबकि साइन नॉन ऑटोनोमस होता है। साइन की डिपेंडेंसी लाइन पे होती है। ये जो है लगभग बड़े साइज का हो, नॉर्मली सिक्स टू सेवन के बी का होता है, जबकि साइन जो होता है वो छोटा होता है, twenty percent of total genomes होता है। इसकी कॉपी काफी ज्यादा पाई जाती है, नॉन ऑटोनोमस होता है। और इसका एग्जाम्पल जो होता है साइन का वो आप शो करते हैं ए एल यू एलिमेंट, जबकि लाइन का एग्जाम्पल आप शो करते हैं एल वन एलिमेंट, जिसमें एटी रिच रीजन ज्यादा है, इसके नंबर थोड़े कम होते हैं और इसका साइज जो है वो थोड़ा ज्यादा होता है, एंड ये ऑटोनोमस नेचर का होता है, मतलब खुद ही जो है वो मूव करता है। ये कंडीशंस आपको देखने को पड़ता है। इसके अलावा जब हम बात करते हैं म्यूटेशंस पर चर्चा कर रहे थे तो उसमें एक केस आता है पॉइंट म्यूटेशन का। पॉइंट म्यूटेशन का मतलब जब भी प्यूरिन प्यूरिन में चेंज हो तो उसको बोलते हैं ट्रांजिशन। जब प्यूरिन जो है प्यूरिन में चेंज हो जाए तो ट्रांजिशन, या पिरिमिडिन टू पिरिमिडिन चेंज हो जाए तो ट्रांजिशंस। लेकिन अगर प्यूरिन जो है वो पिरिमिडिन में चेंज हो रहा है और पिरिमिडिन प्यूरिन में चेंज हो रहा है तो ट्रांसवर्जन केसेस आ जाते हैं। इसके अलावा जो है सेंस म्यूटेशन में सिनोनिमस, नॉन सिनोनिमस। सिनोनिमस का मतलब अमीनो एसिड जो बन रहा है किसी कोडॉन से म्यूटेशन के बाद भी वही सेम हो तो सिनोनिमस, और अमीनो एसिड अगर डिफरेंट हो जाए तो नॉन सिनोनिमस हो जाए। अब नॉन सिनोनिमस में अमीनो एसिड जो है बेसिक तौर पे डिफरेंट में उसका नेचर डिफरेंट हो जा रहा है तो मिससेंस, और अगर स्टॉप कोडॉन बना दे रहा है तो आपका क्या हो जाएगा, दैट इज नॉनसेंस। और अगर मिससेंस की बात करें तो नेचर सेम है तो कंजर्वेटिव, और अगर नेचर डिफरेंट है तो नॉन कंजर्वेटिव भी आप शो करते हैं। सिनोनिमस को ही साइलेंट म्यूटेशन के तौर पे भी कंसीडर किया जाता है। जैसे इस केसेस में अगर देखें म्यूटेशन के बाद अमीनो एसिड यहाँ पे पहले सेरीन बन रहा था, लेकिन यहाँ पे अमीनो एसिड ल्यूसिन हो गया, या पोलर है नॉन पोलर, नेचर भी चेंज हो गया, तो ये मिससेंस का नॉन कंजर्वेटिव जो है आपका हो जाएगा। इसके अलावा जब हम नॉनसेंस की बात करते हैं तो यहाँ देखिए पहले सेरीन बन रहा था, यहाँ पे स्टॉप कोडॉन बन गया तो ये नॉनसेंस हो गया, और वहां पे सेरीन था, अभी भी सेरीन है, तो कोई म्यूटेशन होने के बावजूद भी कोई चेंजेस नहीं हुआ, तो इसको बोलते हैं साइलेंट म्यूटेशन। तो कुछ इस तरीके से कंडीशंस हो जाते हैं mutation can be silent, nonsense and missense. Silent का मतलब म्यूटेशन होने के बावजूद भी अमीनो एसिड में चेंज नहीं होना, सेम है। नॉनसेंस का मतलब अमीनो एसिड जो है स्टॉप कोडॉन की तरह कन्वर्ट हो गया। अगर अमीनो एसिड का नेचर चेंज नहीं हुआ है तो उसको बोलते हैं दैट इज कंजर्वेटिव, यानी वहां भी पोलर था यहाँ भी पोलर है। और जब नेचर चेंज हो जाए, अनचार्ज हो जाए, तो वो आपका बोलते हैं नॉन मिससेंस में नॉन कंजर्वेटिव। इस तरीके के कंडीशंस आ सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं टाइप्स ऑफ म्यूटेशन जो है, ये नॉनसेंस, ये सब मैंने कंडीशंस को मेंशन किया था। अब म्यूटाजेंस को क्लासीफाई करें तो कई सारे म्यूटाजेंस जो है म्यूटेशन को कॉज करते हैं, और म्यूटेशन को जो कॉज करेंगे वो कौन कौन से हो सकते हैं, स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन और नॉन स्पॉन्टेनियस। स्पॉन्टेनियस में बात करें तो स्पॉन्टेनियस में रिप्लिकेशन एरर्स है एंड स्पॉन्टेनियस लेजन्स है। रिप्लिकेशन एरर्स में जो है हो सकता है पॉइंट म्यूटेशन हुआ हो गलती से, हो सकता है फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन हुआ हो। और अगर लेजन्स की बात करें तो उसमें डीएमिनेशन भी हो सकता है और कई सारे म्यूटेशंस भी आप शो करते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे चर्चा करने की कोशिश करूँ तो in the case of point mutation, transition, transversion, अभी जो मैंने बताया फ्रेम शिफ्ट में डिलीशन या इंसर्शन, किसी बेस का इंसर्शन या डिलीशन हो जाए। स्पॉन्टेनियस लेजन्स में deamination, depurination, depyrimidination, tautomerism, slipped strand mispairing, oxidative damage, ये सब हो सकते हैं। डीएमिनेशन अगर एडेनिन का होगा तो हाइपोजेंथिन बनेगा, गुआनिन को होगा तो जैंथिन बनेगा, साइटोसिन को होगा तो यूरासिल बनेगा, फाइव मिथाइल साइटोसिन होगा तो थाइमिन बनेगा, ये कई बार पूछा गया है। तो इस तरीके से डीएमिनेशन जो है वो देख लेना चाहिए। ना इसके अलावा बात करते हैं जीन म्यूटेशन में, जैसा मैंने बताया स्पॉन्टेनियस इंड्यूस, स्पॉन्टेनियस में रेप्लिकेशन और ये कंडीशंस डेवलप हो सकते हैं। एंड स्पॉन्टेनियस लेजर में डीएमिनेशन, डीप्यूरिनेशन, ये सारी कंडीशंस आपके दिमाग में फिट होनी चाहिए। इसके अलावा म्यूटाजेंस में जैसे मैंने इंड्यूस म्यूटेशन की बात की तो इंड्यूस में फिजिकल भी हो सकता है, केमिकल भी हो सकता है। फिजिकल में जो यूज करते हैं वो एक्सरे एंड यूवी रेज को यूज कर सकते हैं, ये सारे फिजिकल्स में यूज किए जाते हैं। जब हम चर्चा करते हैं तो फिजिकल में एक्सरे क्या करता है, क्रोमोसोम को ब्रेक करता है, इसलिए ऐसे एजेंट को जो है क्लास्टोजन बोलते हैं। क्लास्टोजन ऐसे एजेंट्स होते हैं जो क्रोमोसोम को ब्रेक करते हैं। यूवी का काम जो होता है वो थाइमिन का डाइमर बनाता है, जबकि केमिकल की बात करते हैं तो केमिकल में base analogue, base modifiers, intercalating, insertion deletion वाले। बेस एनालॉग के तौर पे एटीजी से ट्रांजिशन करने वाले दो हैं, वो है ब्रोमोयूरेसिल और अमीनोप्यूरिन, टू अमीनोप्यूरिन या फाइव ब्रोमोयूरेसिल, जो कि ब्रोमोयूरेसिल एनालॉग है थाइमिन का, अमीनोप्यूरिन है एनालॉग ऑफ एडेनिन का। बेस मॉडिफायर्स के तौर पे एटीजी से ट्रांजिशन करने वाले ईएमएस एंड एचएनओ2। ईएमएस का काम होता है एल्काइलेशन करना और एचएनओ2 का काम होता है डी अमीनेशन करना। जबकि बेस मॉडिफायर के तौर पे जीसीएटी ट्रांजिशन कौन करता है, MMS and hydroxyl amine. MMS alkylating है और हाइड्रोक्सिल अमीन का काम मल्टीपल या मिसलेनियस हो सकता है। इंटरकैलेटिंग एजेंट्स, इंटरकैलेटिंग एजेंट्स के तौर पे आप सिर्फ और सिर्फ डाई को शो करते हैं। डाई के तौर पे जो होते हैं इंसर्शन और डिलीशन वाले, जैसे एटीबीआर, प्रोफ्लेविन, एक्रिडीन, ऑरेंजेस, ये सभी जो है इंसर्शन और डिलीशन करते हैं। और खासकर जो इंसर्शन और डिलीशन करते हैं वो सिंगल बेस पेयर का इंसर्शन और डिलीशन करते हैं, जिससे कि फ्रेम शिफ्ट होता है, क्योंकि अगर तीन बेस पेयर का इंसर्शन डिलीशन होगा तो फ्रेम शिफ्ट जो है नहीं होगा। अगर ट्रांसवर्जन की बात करें तो इसमें ट्रांसवर्जन कॉज करने वाला एक एजेंट होता है जिसको बोलते हैं DAP, that is di aminopurine. तो डाई अमीनोप्यूरिन जो होते हैं वो आपके ट्रांसवर्जन कॉज करते हैं। तो ट्रांसवर्जन कॉज करने वाले जो होते हैं वो डैप को आप शो कर सकते हैं। तो इस तरीके से कई सारे म्यूटेशंस को आपने शो किया और उनको देखा कि कैसे जो है म्यूटेशंस फॉलो कर रहे थे। क्वेश्चंस आते हैं एक्स वाई जेड करके, आपको समझ में आ जाना चाहिए। तो अब जो म्यूटेशन हुआ, ट्रांसपोजिशन हुआ या रिकॉम्बिनेशन हुआ, इसके वजह से जीनोम में कुछ चेंजेस रहेंगे। चेंजेस का आई मीन टू से कि उसमें जो है कहीं ना कहीं जो है हार्मफुल भी हो सकता है, बेनिफिशियल भी हो सकता है। अगर वो बेनिफिशियल है तो, तो ठीक ठीक, अगर हार्मफुल हुआ तो उसके रिपेयर के लिए जाना जाएगा, डीएनए रिपेयर होगा डायरेक्ट या इनडायरेक्ट। डायरेक्ट की बात करें तो उसमें डाइमर का फॉर्मेशन होगा या एल्काइलेटेड डीएनए। डायरेक्ट में किसी भी फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड का ब्रेक नहीं होता। डायरेक्ट के दो फॉर्म है, डीएनए फोटोलाइजेस का, जिसमें डीएनए फोटो रीएक्टिवेशन होता है, जब थाइमिन का डाइमर फॉर्मेशन हो जाता है तो ब्लू लाइट की प्रेजेंस में, याद रहे कि ब्लू लाइट की प्रेजेंस में, यूवी लाइट की प्रेजेंस में डाइमर का फॉर्मेशन होता है, लेकिन ब्लू लाइट की प्रेजेंस में ये एंजाइम डीएनए फोटोलाइज उसको रीएक्टिवेट कर देता है, उस डाइमर को तोड़ के सही कर देता है, वो है डीएनए फोटोलाइजेस। इसके अलावा अगर किसी डीएनए के गुआनिन पे मिथाइल ग्रुप जुड़ जाए तो उस गुआनिन को, उस मिथाइल ग्रुप को गुआनिन से हटाने के लिए एक एंजाइम होता है एल्काइल ट्रांसफरेज, जिसके पास होता है सिस्टीन रेजिड्यूज। ये अपने सिस्टीन पे उस मिथाइल ग्रुप को ले लेता है, उसी को बोलते हैं एल्काइल एक जो है एल्काइलेशन, जो एल्काइल रिमूवल जो है बोला जाता है दैट ये भी एक तरीके का डायरेक्ट रिपेयर सिस्टम होता है। इनडायरेक्ट में क्या होता है कि फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को तोड़ा जाएगा और फिर सही किया जाएगा। इसमें जो है सिंगल स्टैंडर्ड ब्रेक रिपेयर भी हो सकते हैं और डबल स्टैंडर्ड भी हो सकते हैं, मतलब एक स्टैंड को तोड़ा जा रहा है या दोनों को तोड़ा जा रहा है। एक को तोड़ा जाएगा तो उसको हम बोलते हैं दैट इज एक्सीजन। अगर एक्सीजन बेस का हो रहा है तो बेस एक्सीजन, अगर पूरे न्यूक्लियोटाइड का हो रहा है तो न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन हो रहे हैं। एंड अगर जो है मिसमैच रिपेयर सिस्टम होता है या रिकॉम्बिनेशनल रिपेयर भी हम शो करते हैं। और डबल स्ट्रैंडेड ब्रेक में जो हमने अभी होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन डीएसबीआर और एसडीएसए देखा था, एग्जैक्टली वैसा रिपेयर सिस्टम भी पाया जाता है। या एक होता है नॉन होमोलोगस एंड ज्वाइनिंग, जिसमें कि दो नॉन होमोलोगस डीएनए को केयू प्रोटीन के थ्रू जो है 70 और 80 के थ्रू एंड टू एंड जोड़ के सही किया जाता है। तो अगर हम बात करें तो अगर बल्कि एडक्ट से पिरिमिडिन डाइमर से तो न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन होगा, अगर ए बेसिक साइट यूरासिल या सिंगल स्ट्रैंडेड ब्रेक है तो बेस एक्सीजन होगा, डबल स्ट्रैंडेड ब्रेक या ये सब है तो होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन रिपेयर या नॉन होमोलोगस एंड ज्वाइनिंग होंगे, या बेस पेयर मिसमैच है तो मिसमैच रिपेयर होगा, और अगर गुआनिन एल्काइलेशन है तो एमजीएमटी यानी कि मिथाइल गुआनिन मिथाइल ट्रांसफरेजेस जो है वो काम करेंगे। ये देखिए अगर किसी भी वजह से यूवी लाइट से थाइमिन डाइमर बन गया तो उसको रीएक्टिवेट करने वाला, सही करने वाला जो एंजाइम है वो होता है डीएनए फोटोलाइएज। ये ब्लू लाइट की प्रेजेंस में जो है उस थाइमिन डाइमर को सही कर देता है। ये ब्लू लाइट डिपेंडेंट एंजाइम काम करता है और ये direct repair of pyrimidine dimer कहा जाता है। अगर किसी वजह से गुआनिन पे थाइम जो है मिथाइल ग्रुप जुड़ जाता है तो एक एंजाइम होता है एल्काइल ट्रांसफरेजेस, और ये अपने ही सिस्टीन पे, इसके पास एक अमीनो एसिड होता है सिस्टीन, और उस अमीनो एसिड पे ही मिथाइल को ले लेता है और इस मिथाइल ग्रुप को जो है सही कर देता है। इसके अलावा बेस एक्सीजन रिपेयर में आप डैमेज्ड बेसेस और न्यूक्लियोटाइड बेसेस को देखते हैं। In the cases of base excision में क्या होता है, बेस को रिमूव किया जाता है, बेस को रिमूव करेंगे और फिर उसके बाद वहां पे एक एपी साइट क्रिएट होता है जो कि ए प्यूरिन या पिरिमिडिन साइट होता है। उसके बाद डीएनए ग्लाइकोसाइलेजेस जो है वो क्रिएट करने के बाद एपी एंडोन्यूक्लिएजेस और फॉस्फोडाइस्टरेजेस क्या करते हैं, कुछ एक से दो बेसेस को हटाते हैं वहां से, और हटाने के बाद पॉलीमरेज वन आके उसको फिल करेगा और लाइगेजेस आके उसको सील कर देते हैं। इसी को बोलते हैं base excision repair. Nucleotide excision repair में क्या होता है कि यहाँ पे अगर कहीं पे डाइमर बना हुआ है या कहीं पे डैमेज है तो यहाँ पे यूवीआर ए उस म्यूटेशन को रिकॉग्नाइज करता है, बी और सी आते हैं, एंडोन्यूक्लियस का काम करते हैं, और जिसकी वजह से यूवीआर प्रोटीन्स में से ये एक लॉन्ग स्ट्रेच ऑफ डीएनए हटता है और फिर डी हेलिकेजेस भी उस न्यूक्लियोटाइड को हटाने में हेल्प करते हैं। पॉलीमरेज वन आएगा और लाइगेज पॉलीमरेज वन आके फील करेगा और लाइगेज जो है उसको सील कर देता है। बेस एक्सीजन रिपेयर के दो पार्ट होते हैं, ओके, शॉर्ट पैच और लॉन्ग पैच। लॉन्ग पैच में क्या होता है, कुछ लॉन्गर सीक्वेंसेस को हटाया जाता है, शॉर्ट पैच में सिर्फ एक और दो को हटाया जाता है। इसके पीछे सिर्फ दो कहानी है। वो कहानी होती है कि उसमें पॉलीमरेज डेल्टा एप्सिलॉन इन्वॉल्व हो रहा है या पॉलीमरेज बीटा इन्वॉल्व हो रहा है। अगर कहीं पे जो है किसी बेस को एक्सीजन किया जाए तो पहले डीएनए ग्लाइकोसाइलेज चाहिए जो कि सबसे पहले बे-, बेस को हटाता, न्यूक्लियोटाइड को हटाता नहीं है। शॉर्ट पैच में जो है लाइएज आते हैं और लाइएज आने के बाद वहां पे पॉलीमरेज बीटा आके काम करता है। जबकि अगर वहां पे एपी एंडोन्यूक्लिएज आ गया, एपी एंडोन्यूक्लिएजेस का मतलब ए प्यूरिन एंडोन्यूक्लिएजेस आ गए, फिर उसके बाद पॉलीमरेज डेल्टा एप्सिलॉन आ गया, तो वो लॉन्ग स्ट्रेचेस को फिर हटाएगा और उसको लॉन्ग पैच बोलते हैं। तो बेस एक्सीजन दो तरीके के हो सकते हैं, that is short patch और लॉन्ग पैच। शॉर्ट पैच में पॉलीमरेज बीटा इन्वॉल्व होगा, जबकि लॉन्ग पैच में पॉलीमरेज डेल्टा और एप्सिलॉन इन्वॉल्व होंगे। इसी तरीके से न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन रिपेयर में कोई भी डैमेज जो है डिफॉर्मेशंस को रिकॉग्नाइज करने वाला ए, ए के साथ आता है बी, बी के साथ आता है सी, बी और सी आते ही ए हट जाता है और वो एंडोन्यूक्लियस से कट करते हैं, डी उनको असिस्ट करता है और फिर पॉलीमरेज वन आके फिल करेगा और सील कर देगा।
ये भी दो तरीके के होते हैं, शॉर्ट एंड लॉन्ग, लेकिन इसको बोला जाता है एक ट्रांसक्रिप्शनल कपल्ड और एक जीनोम कपल्ड। ये एक ऐसा प्रोसेस होता है न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन रिपेयर जो कि ट्रांसक्रिप्शन के टाइम पे भी काम कर रहा होता है। तो ट्रांसक्रिप्शन अगर हो रहा होता है ड्यूरिंग द ट्रांसक्रिप्शन अगर किसी वजह से कोई डैमेज हो गया ट्रांसक्रिप्शन के टाइम ही ये एनईआर न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन रिपेयर काम करता है, इसलिए इसको बोला जाता है पीसीआर यानी ट्रांसक्रिप्शन कपल्ड रिपेयर। उस दौरान आरएनए पॉलीमरेज जब डैमेज बेसिस पे रुका रहता है तो उसी का जो है कुछ उसके फॉस्फोराइलेटेड जो सी टर्मिनल डोमेन होते हैं उसी से एसोसिएटेड कुछ प्रोटीन सीएसए सीएसबी जो होते हैं, साथ में ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर एच जिसको हीरोइक जो है फैक्टर्स बोला जाता है, ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर एच जो बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्टर होता है, वही जो क्या करता है कि वो एसोसिएट होता है some of the xeroderma pigmentosa component जैसे एक्सपीए एक्सपीबी इनसे जुड़ेगा और जुड़ने के बाद फिर जी और एफ और कई सारे कॉम्प्लेक्सेस आने के बाद वहां पे न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन को प्रमोट करते हैं। ये होता है जिसको बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन कपल, जो शुरुआत करता है ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर सेकंड एच। लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो कि ग्लोबल जीनोम होते हैं जिनको कि इंड्यूस करता है आपके कुछ एक्सपीसी और कुछ आपके अलग प्रोटीन्स जो कि पाए जाते हैं न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन रिपेयर में। इसके अलावा जब हम बात करते हैं there is a mismatch repair, mismatch में ये होता है जब नए और ओल्ड स्ट्रैंड में देयर इज अ मिसमैच, और ये तब पॉसिबल होता है जब किसी वजह से कोई बेस जो है वहां पे मिसमैच हो जा रहा है, एडेनिन प्यूरिन की जगह पिरिमिडिन, प्यूरिन की जगह पिरिमिडिन की जगह प्यूरिन आ जाए, तो इस मिसमैच को आइडेंटिफाई करने के लिए ओल्ड स्ट्रैंड को मेथाइलेट किया गया होता है। अब इसको सेंस करने के लिए there is a three component mut S, mut L and mut H. S L H के अलग अलग फंक्शंस होते हैं। एस जो है स्पेसिफिसिटी शो करता है, एच उनको असिस्ट करता है और एल और एस इस तरीके से आते हैं, वो रिकॉग्नाइज करेंगे इस, इस कहते हैं मिसमैच को। मिसमैच होने के बाद वहां पे एंडोन्यूक्लियस की तरह कट करेंगे, एच उनको असिस्ट कर रहा होता है, फिर पॉलीमरेज जाके फिल करेगा, फिल करने के बाद क्या करेगा, लाइगेजेस उनको सील कर देंगे। कुछ इस तरीके का मैकेनिज्म होता है। और इसके अलावा रिकॉम्बिनेशनल रिपेयर भी हो सकते हैं अगर सिंगल स्ट्रैंड ब्रेक्स हो तो। रिकॉम्बिनेशनल रिपेयर में जैसा मैंने बताया था कि प्रोकैरियोट में अभी रेक बीसीडी वाला कॉन्सेप्ट, निक का creation, five prime to three prime resection, strand invasion, branch migration and resolution. Nick का क्रिएशन रेक बीसीडी करता है, रिसेक्शन रेक बीसीडी कर रहा है, स्ट्रैंड इन्वेजन रेक ए कर रहा है, ब्रांच माइग्रेशन आरयूवी एबी करता है और रिजोल्यूशन आरयूवी सी करता है। यही यूकैरियोट में एसपीओ इलेवन करता है, एमआरएक्स करता है, डीएमसी वन करता है, RAD fifty one strand invasion, branch migration RAD fifty four, resolution M M S four and M U S eighteen. ये एग्जैक्टली जो एग्जैक्टली जो हम अभी जो पढ़े थे डीएसबीआर या एसडीएस से, या हमने जो होमोलॉगस रिकॉम्बिनेशन पढ़ा था, सेम वही प्रोटीन्स जो होते हैं डैमेज अगर हो जाने के बाद उसी मैकेनिज्म का यूज करके यहाँ पे इस तरीके का परफॉर्मेंस किया जाता है। इसके अलावा रिकॉम्बिनेशन में एचआर में हमने ये देखा था, होमोलॉगस रिकॉम्बिनेशन में हमने ये देखा। इसके अलावा एक रिकॉम्बिनेशन रिपेयर होता है नॉन होमोलॉगस एंड ज्वाइनिंग जिसको बोला जाता है एनएचईजे, जो कि एक तरीके का एरर प्रोन रिपेयर सिस्टम होता है। इसमें ब्लंट एंडेड डीएनए होते हैं जो कि जनरली होमोलॉजी नहीं शो कर रहे होते, तो इसमें केयू डाइमर्स होते हैं सेवेंटी और एटी, ये जो है एक दूसरे से जक्स्टा पोजीशन में जुड़ते हैं, जुड़ने के बाद ब्रिज का फॉर्मेशन करते हैं और बॉलिंग जो है यहाँ पे लेमडा या म्यू जो पॉलीमरेजेस आते हैं और फिल करने के बाद एक्सआरसीसी लाइगेजेस जो है उनको सील कर देता है। इसके अलावा एक रिपेयर सिस्टम होता है जिसको बोलते हैं सॉस रिपेयर सिस्टम, जिसमें निक का क्रिएशन जो है ऐसी कंडीशंस आप नहीं शो करते, जिसमें रेक ए, लेक्स ए और ट्रांसक्रिप्शन की बात कर रही होती है। इसी में यूवीआर एबीसीडी जो कि बेसिक तौर पे यूवीआर एबीसीडी जिसकी हम बात करते हैं, जो इन्वॉल्व होता है न्यूक्लियोटाइड एक्सचेंज रिपेयर सिस्टम में, वो यहीं पे बनता है। एंड यूएमयू सीडी जो है एरर प्रोन रिप्लिकेशन या एरर प्रोन जो है रिपेयर सिस्टम के लिए जाने जाते हैं। अब सॉस सिस्टम की बात करें तो क्या है सॉस सिस्टम? अगर डैमेज नहीं है डीएनए में तो एक प्रोटीन होता है रेक ए, जिसको बोलते हैं रिकॉम्बिनेज ए, जो कि अभी रेक ए हमने बात किया था रेक बीसीडी पाथवे में, जो कि स्ट्रैंड इन्वेजन के लिए जाना जाता है। रेक ए इनएक्टिव रहता है और वो स्ट्रैंड इन्वेजन के साथ साथ ये क्या करता है, एक ऐसा प्रोटीन होता है लेक्स ए, अगर ये कोई डैमेज नहीं है तो ये इनएक्टिव है, और इनएक्टिव है तो लेक्स ए को लेक्स ए एक्टिव रहता है, और लेक्स ए एक्टिव रहता है तो वो साइड पे बाइंड करता है, और बाइंड करने के बाद यू एम यू सी और ये सबको जो है सिंथेसाइज, ये जो है सब ऑफ रहते हैं। लेक्स एक तरीके का रिप्रेसर होता है इन सभी प्रोटीन्स के लिए। अब जैसे ही यहाँ पे डैमेज होता है रेक ए एक्टिवेट होता है, और रेक ए जो होता है वो रिकॉम्बिनेशन रिपेयर को तो काम करता ही करता है, लेकिन डिग्रेड करता है लेक्स ए को, और जैसे लेक्स ए डिग्रेड हो जाता है, लेक्स ए इनएक्टिव हो जाता है, ये फ्री हो जाता है, और फ्री होते ही यहाँ से कुछ प्रोटीन बनते हैं जैसे कि सल ए, यूएमयू सी डी और U R A B C D. सल ए जो होता है वो सेल डिवीजन इनहिबिटर का काम करता है, यूएमयू सी डी जो होते हैं एरर प्रोन रिपेयर करते हैं, और यूवीआर एबीसीडी जो होते हैं वो error free repair that is nucleotide excision repair करते हैं। ये सारी चीजें मैंने आपको बताई थी, अगर याद आ रहा हो थोड़ा थोड़ा तो। तो अगर ये क्विक बाइट कुछ इस तरीके से होते हैं पूरे के पूरे रिपेयर सिस्टम में, क्रोमोसोम ब्रेक होगा, एक्सरे करेगा, डाइमर यूवी करता है, इंसर्शन रिलेशन ईटीबीआर, प्रोफ्लेविन, एक्रिडिन ऑरेंज करते हैं, एमएमएस हाइड्रोक्सिलामीन जीसीएटी ट्रांजिशन, ब्रोमोयूरेसिल अमीनोप्यूरिन या ये जो है ATGC transition, DAP transversion and base analogue के तौर पे ब्रोमोयूरेसिल या अमीनोप्यूरिन को आप शो करते हैं। अगर फोटो रिएक्टिवेशन की बात करें तो फोटोलाइएज है, एमजीएमटी या एल्काइल ट्रांसफरेजेस जो होते हैं वो एल्काइल को हटाते हैं अपने सिस्टीन पे, लाइट रिक्वायर होता है डीएनए फोटोलाइएज के लिए, एपी एंडोन्यूक्लियस फंक्शन के लिए आपको निक चाहिए, निक क्रिएट करने के लिए जो है आपके ग्लाइकोसाइलेजेस ही चाहिए, लॉन्ग पैच और शॉर्ट पैच होते हैं, अगर डेल्टा एप्सिलॉन तो लॉन्ग पैच और बीटा है तो शॉर्ट पैच होता है, और अगर न्यूक्लियोटाइड को रिमूव किया जाता है वो न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन रिपेयर हो जाएगा। उन केसेस में जनरली आप यूवीआर ए बी सी डी को शो करते हैं, UVR A recognition, B C endonuclease cut करेंगे, डी जो है वो आपका हेलिकेज की तरह काम करता है, और एमएफडी प्रोटीन जो है वो कहीं पे भी आरएनए पॉलीमरेज जो रुके होते हैं उनको रिकॉग्नाइज करके जो है ड्यूरिंग द ट्रांसक्रिप्शन जो है सिंथेसिस रिपेयर को जो है टर्न ऑन करते हैं। मिसमैच रिपेयर में एस एल एच, एस का काम रिकॉग्निशन, एल का काम डाइमर फॉर्मेशन, एच का काम एंडोन्यूक्लिएज और हेलिकेज की तरह होता है, जो ये कंडीशंस आपको पाए जाते हैं in the case of mismatch repair. Recombination repair में जो nicking, resection, invasion, branch migration and resolution को मैं बता चुका, यूकैरियोट में S P eleven, M R X, RAD fifty one, fifty four, M M S four and prokaryote में rec BCD nicking, invasion, resection, rec BCD, invasion rec A, branch migration RUVB and RUVC जो होता है वो रिजोल्यूशन के लिए होता है। इसके अलावा ग्लोबल जीनोम रिपेयर हो सकते हैं या ट्रांसक्रिप्शन कपल रिपेयर हो सकते हैं, जिसके लिए कुछ सारे प्रोटीन्स होते हैं, जैसे रिकॉग्निशन के लिए एक्सपीसी या एक्सपीए होते हैं ट्रांसक्रिप्शन ग्लोबल जीनोम में, और ट्रांसक्रिप्शन कपल्ड में जो है सीएसए और सीएसबी होते हैं जो कि ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर सेकंड एच से जो है वो बाइंड करते हैं। इसके अलावा एक्सपीसी, एक्सपीए, एक्सपीबी, एक्सपीडी जो कि रिकॉग्निशन और हेलिकेज का काम करते हैं, एफ और जी एंडोन्यूक्लिएज होते हैं, जो होता है क्लैंप लोडर होता है, पीसीएनए प्रोसेसिविटी होते हैं, ये सारा काम करके बेसिक तौर पे रिपेयर करते हैं, that is nucleotide excision repair in the case of eukaryotes. इसके अलावा जो है K U seventy and K U eighty जो होते हैं नॉन होमोलोगस एंड ज्वाइनिंग रिपेयर के लिए जाने जाते हैं। ये रही कहानी रिपेयर तक की। इसके बाद बातचीत करने की कोशिश करते हैं तो there is a concept of transcription. Transcription में कोई भी डीएनए जो कि अभी रिपेयर हो चुका था अब वो जाएगा ट्रांसक्रिप्शन फिनोमिना में और बनाएगा आरएनए। आरएनए बहुत तरीके के बन सकते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो हर जगह पाए जाते हैं प्रोकैरियोट यूकैरियोट में, जैसे एमआरएनए, आरआरएनए, टीआरएनए। कुछ ऐसे होते हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ यूकैरियोट्स में होते हैं, जैसे कि pre mRNA, S N R N A, S N O R N A, M I R N A, S I R N A, P I R N A, in L N C R N A, ये सब जो है यूकैरियोट्स में होते हैं, जैसे कि small nuclear, small nucleolar, small interfering, PV interfering, long non coding RNA, ये सब यूकैरियोट्स में ही सिर्फ होते हैं। और कुछ ऐसे होते हैं जो सिर्फ प्रोकैरियोट्स में होते हैं, जैसे कि क्रिस्पर आरएनए आप शो करते हैं। क्रिस्पर आरएनए जो है सीआरआरएनए जो कि नहीं पाया जाता है यूकैरियोट्स में, सिर्फ और सिर्फ प्रोकैरियोट्स में होता है। जब भी हम यहाँ बात करते हैं ट्रांसक्रिप्शन यूनिट में तो स्टार्ट और स्टॉप साइट के बीच में एक ही टेम्पलेट टेम्पलेट की तरह, एक ही स्ट्रैंड टेम्पलेट की तरह काम करता है। अगर जो नॉन टेम्पलेट होगा वही सेंस होगा, वही कोडिंग होगा, जिसको मैं बोलता हूँ सीएनएस, और जो टेम्पलेट की तरह काम करेगा वो एंटी सेंस होगा, नॉन कोडिंग होगा, जिसको मैं बोलता हूँ एनटीए। हमेशा ध्यान रखें, जो स्ट्रैंड ट्रांसक्राइब हो रहा है वही टेम्पलेट होगा, और जो सेंस, वो जो टेम्पलेट होगा वो सेंस कभी हो ही नहीं सकता। ये कंडीशंस जो है कई बार डिस्कस की जाती है। तो आपका जो भी एमआरएनए होगा, एमआरएनए का जो है नेचर टेम्पलेट जैसा नहीं मैच होगा, एमआरएनए का नेचर हमेशा जो है सीएनएस यानी सेंस या कोडिंग जैसा मैच होंगे, यानी जो टेम्पलेट है उसके जस्ट कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड जो है वो मैच होंगे। इस तरीके से अगर आरएनए पॉलीमरेज की बात की जाए तो जो सब मैंने क्लासिफाई किया था शुरू में भी कि वो टेम्पलेट डिपेंडेंट या इंडिपेंडेंट हो सकते हैं। डिपेंडेंट होंगे तो डीएनए को यूज कर रहा है कि आरएनए को कर रहा है, डीएनए को करता है तो उसको आप रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेजेस बोलते हैं या आरएनए पॉलीमरेजेस बोलते हैं। जो आरएनए को आरएनए में कन्वर्ट कर रहा है उसको आरएनए पॉलीमरेजेस बोलते हैं। जो टेम्पलेट इंडिपेंडेंट है वो पॉली ए पॉलीमरेजेस जैसे कंडीशंस डेवलप करते हैं। यूकैरियोट में ये न्यूक्लियस में एक से ज्यादा होते हैं, प्रोकैरियोट में सिंगल टाइप का आरएनए पॉलीमरेज देखने को मिलता है। प्रोकैरियोट में जो आरएनए पॉलीमरेज होता है वो एक ही तरीके के होते हैं, लेकिन उसके कई सारे सब यूनिट्स होते हैं। उसके सब यूनिट्स के तौर पे alpha, beta, beta prime, omega and sigma. Alpha, beta, beta prime, omega मिलके बनाते हैं कोर एंजाइम, और सिग्मा मिलके बनाता है होलो एंजाइम। जब तक ये जो है आरएनए पॉलीमरेज में ओमेगा नहीं, सिग्मा नहीं होता, ये होता है कोर एंजाइम, कोर एंजाइम होते हैं। और जैसे ही वहां पे सिग्मा अटैच हो जाता है ये हो जाता है होलो एंजाइम, और होलो एंजाइम रिकॉग्निशन के लिए जाना जाता है और कोर एंजाइम इलोंगेशन के लिए जाना, जाना जाता है। जिसमें बीटा और बीटा प्राइम जो है कैटालिटिक सेंटर काम करते हैं। अल्फा का काम होता है प्रमोटर के रिकॉग्निशन का करना या स्पेसिफिसिटी को बढ़ाना with the help of sigma. Sigma के साथ प्रमोटर की स्पेसिफिसिटी को बढ़ाता है और साथ में जो है बेसिक तौर पे काम करता है, क्योंकि प्रमोटर की रिकॉग्निशन करता है सिग्मा, लेकिन स्पेसिफिसिटी को बढ़ाता कौन है, वो है अल्फा। एंड ओमेगा का काम है असेंबली करना या स्टेबलाइजेशन करना।
तो अगर इनिशिएशन की बात करें in the case of prokaryote तो दो बॉक्सेस पाए जाते हैं प्रमोटर के केसेस में, वो है आपके पास स्टार्ट साइट अगर प्लस वन शो कर रहा हूं तो उससे पहले होते हैं माइनस टेन पे टाटा बॉक्स, और उससे पहले जो है माइनस थर्टी फाइव टाटा नहीं माइनस टेन पे होता है प्रिबनाउ बॉक्स, और उससे पहले होता है आपके हॉगनेस बॉक्स। तो प्रिबनाउ बॉक्स होते हैं एंड उससे पहले जो होते हैं हॉगनेस बॉक्स। टाटा कैट ये सब बॉक्स जो है यूकैरियोट में होते हैं, तो यूकैरियोट में टाटा कैट जीसी बॉक्स होते हैं, यहाँ पे प्रिबनाउ और हॉगनेस बॉक्स पाया जाता है। तो ध्यान रहे माइनस टेन पे Pribnow box and minus thirty five पे हॉगनेस बॉक्स होता है। तो सिग्मा सेवेंटी फैक्टर पहले जो होता है ये को फैक्टर इस कोर एंजाइम से जुड़ता है, क्या बनाएगा, holo enzyme. Holo enzyme initiation के लिए रिस्पॉन्सिबल है। बाइंड करेंगे कहां पे, प्रमोटर पे। प्रमोटर पे बाइंड करने के बाद मेल्टिंग स्टार्ट करेंगे कहां से, इसी माइनस टेन रीजन से, एटी रिच रीजन से। और जैसे ही मेल्टिंग स्टार्ट होगा पॉलीमरेज ऐड करेगा पहला आरएनटीपी एट दिस साइट. जैसे ही प्लस वन पे पहला आरएनटीपी ऐड किया, यहाँ पे अबॉर्टिव इनिशिएशन होता है। क्यों? क्योंकि आरएनए इतना स्टेबल नहीं होता, इसलिए बार बार ये दो तीन बार चार बार कई बार जो है अबॉर्टिव इनिशिएशन शो कर सकता है। इसके बाद कम से कम आठ से दस आरएनए डीएनए हाइब्रिड जब बन जाते हैं, मतलब आठ से दस बेस पेयर जब हाइब्रिड में आ जाता है, तब जाके स्टेबल इनिशिएशन होगा। फिर सिग्मा सेवेंटी का रिमूवल होता है क्योंकि इनिशिएशन हो चुका है। अब जैसे ही सिग्मा सेवेंटी का जो है रिमूवल होगा, आरएनए पॉलीमरेज जो कॉन्ट्रैक्ट करेगा, क्योंकि वो एक्सपेंडेड था, अब वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा। कॉन्ट्रैक्ट करने की वजह से वो माइनस फिफ्टी फाइव से माइनस थर्टी की तरफ आ जाएगा, क्योंकि अभी तक आरएनए पॉलीमरेज माइनस फिफ्टी फाइव तक था, अब वो माइनस थर्टी की तरफ आ जाता है। और आने के बाद यहाँ पे प्रमोटर का क्लियरेंस करेगा, और क्लियरेंस करने के बाद अब यहाँ पे जो है मूव करेगा पॉलीमरेज फर्दर की तरफ, कुछ फ्यू बेसिस की तरफ, अगेन कॉन्ट्रैक्ट करेगा और अगेन कॉन्ट्रैक्ट करके इलोंगेशन शुरू कर देगा, और इलोंगेशन करते करते टर्मिनेशन पे टर्मिनेशन हो जाएगा। This is the cases of this transcription initiation. एक बार फिर देख लीजिएगा कैसे होलो एंजाइम बाइंड कर रहा था, किस तरीके से जो है माइनस टेन पे मेल्टिंग हुआ, फिर उसके बाद माइनस टेन पे मेल्टिंग होने के बाद क्या हुआ, सिग्मा फैक्टर रिलीज होगा, अबॉर्टिव इनिशिएशन, अबॉर्टिव इनिशिएशन के बाद sigma seventy factor release, promoter clearance, promoter clearance के बाद इलोंगेशन शुरू होगा। तो पहले अबॉर्टिव इनिशिएशन होता है और उसके बाद जो है फिर प्रमोटर क्लियरेंस होता है। प्रमोटर क्लियरेंस तब होगा जब सिग्मा फैक्टर रिलीज हो चुका है, तब जाके जो है आपका प्रमोटर क्लियरेंस होगा, एंड देन उसके बाद जो है इलोंगेशन शुरू होगा। तो ये कंडीशन जो है वो चलता रहेगा। And this is the transcription जो आप देख सकते हैं। आरएनए पॉलीमरेजेस जो है प्रोकैरियोट में सिंगल टाइप है, यूकैरियोट में पांच तरीके के होते हैं। इसमें promoter minus ten minus thirty five, promoter recognition seventy से, हेलिकेज जो है जनरली आरएनए पॉलीमरेजेस ही काम कर लेते हैं, लेकिन अगर चाहिए तो डीएनए भी चाहिए। अबॉर्टिव इनिशिएशन के तौर पे बीटा अल्फा बीटा जो है अबॉर्टिव इनिशिएशन करेंगे holo enzyme, promoter clearance holo enzyme, उसके बाद जो है प्रमोटर क्लियरेंस जो करता है वो कोर एंजाइम करेगा, एंड देन आफ्टर दैट जो है इनिशिएशन फैक्टर हट जाता है, इलोंगेशन शुरू होगा, और रो फैक्टर जो है रो डिपेंडेंट है, रो इंडिपेंडेंट टर्मिनेशन पाया जाता है। तो ये कंडीशन जो है वो आप शो कर सकते हैं कोर एंजाइम से, alpha two beta beta prime ये और सिग्मा मिलके होलो एंजाइम, प्रमोटर पे कोर और आपके को प्रमोटर्स होते हैं, कोर प्रमोटर में प्रिबनाउ बॉक्स, कोर को प्रमोटर में हॉगनेस बॉक्स, प्रमोटर का रिकॉग्निशन हुआ, होलो एंजाइम ने किया, उसके बाद मेल्टिंग हुई माइनस टेन पे, ट्रांसक्रिप्शन बबल का फॉर्मेशन हुआ, होने के बाद अबॉर्टिव इनिशिएशन हुआ, अबॉर्टिव इनिशिएशन पे लगभग आठ से दस आरएनए डीएनए हाइब्रिड बन जाने के बाद सिग्मा सेवेंटी फैक्टर रिलीज हुआ, प्रमोटर का क्लियरेंस हुआ, इलोंगेशन फैक्टर के लिए एमजी टू प्लस आए, और फिर टर्मिनेशन के तौर पर या तो हेयर पिन लूप बने या तो वहां पे एक रो प्रोटीन पाया जाता है, रो डिपेंडेंट या रो इंडिपेंडेंट टर्मिनेशन हो जाएगा। ये कंडीशंस जो है वो आपके बनते हैं। तो यहाँ पे टर्मिनेशन की बात करते हैं तो रो डिपेंडेंट टर्मिनेशन में जब बेसिक तौर पे रो प्रोटीन्स होते हैं जो कि साइट पे बाइंड करेंगे फाइव प्राइम एंड पे, और यहाँ पे एक साइट होता है जिसको बोलते हैं रट साइट, टर्मिनेशन साइट। तो ये रट साइट से जाएंगे, जाते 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 ये चेज करते हैं, चेज करेंगे कहाँ पे, in the case of here दो आरएनए पॉलीमरेज को, ये लूप जो बने होते हैं, ये लूप जो है आरएनए पॉलीमरेज को थोड़ी देर रोक के रखते हैं, ये रो प्रोटीन फैक्टर जाएंगे वो कट कर देंगे इस आरएनए डीएनए बीच में जो आठ से दस हाइब्रिड था, और आरएनए रिलीज और बाकी चीज रिलीज, टर्मिनेशन हो जाएगा। इसको बोलते हैं रो डिपेंडेंट टर्मिनेशन, यानी रो प्रोटीन का इन्वॉल्वमेंट है। कुछ केसेस में जो है ये लूप बने होते हैं और इस रो इंडिपेंडेंट में ये इंटरनल लूप या सेल्फ कॉम्प्लीमेंट्री लूप आरएनए पॉलीमरेज के मूवमेंट को ब्लॉक कर देते हैं, और जब मूवमेंट ही नहीं होगा तो आरएनए पॉलीमरेज समझ जाएगा कि टर्मिनेशन हो चुका है और यहाँ पे एंड आ चुका है और ये वहां से हट जाएगा और टर्मिनेशन कर देगा। ये कंडीशन पाया जाता है in the case of prokaryote. तो प्रोकैरियोट में पूरा इस तरीके का केस आप कंडीशन जो है शो करते हैं। डबल से डीएनए प्रमोटर दो minus ten minus thirty five promoter recognition by the holo enzyme, close binary complex बनेगा। फिर उसके बाद मेल्ट जो है यहाँ पे मेल्टिंग स्टार्ट होगी माइनस टेन रीजन पे, मेल्टिंग के बाद ट्रांसक्रिप्शन बबल बनेगा बारह से चौदह न्यूक्लियोटाइड का, ओपन बाइनरी कॉम्प्लेक्स बनेगा। फिर beta alpha beta subunit abortive initiation show करेंगे, आठ से दस न्यूक्लियोटाइड बना, फिर सिग्मा सेवेंटी फैक्टर क्या होगा, रिलीज होगा। फिर उसके बाद आरएनए पॉलीमरेज स्लाइड डाउन करेगा, प्रमोटर क्लियरेंस होगा, फिर कोर पॉलीमरेजेस एमजी टू फैक्टर से बाइंड करेंगे, इलोंगेशन चलेगा। इलोंगेशन हो जाने के बाद स्टॉप साइट पे दो टर्मिनेशन, रो डिपेंडेंट है रो इंडिपेंडेंट, रो डिपेंडेंट में रो जो है पॉलीयूरिक सीक्वेंसेस हेयर पिन लूप बनाएंगे और वो ब्लॉक कर देंगे आरएनए पॉलीमरेज को, जिससे रो इंडिपेंडेंट टर्मिनेशन हो जाएगा। और रो डिपेंडेंट में रो प्रोटीन्स जो होते हैं वो बाइंड करेंगे रट साइट पे और क्लीव कर देंगे आरएनए डीएनए हाइब्रिड को, और यहाँ पे आरएनए पॉलीमरेजेस जो होते हैं हट जाएंगे, आरएनए हट जाएगा और टर्मिनेशन हो जाएगा। This is the case of the in the case of transcription of the prokaryotes. And further move करने की कोशिश करें तो नाउ अब हम RNA polymerase in the eukaryotes की बात करते हैं तो यहाँ पे पांच तरीके के होते हैं, one two three four five, four और फाइव जनरली पाए जाते हैं प्लांट्स में और सिंथेसाइज करते हैं एस आई आर एन ए। वन का काम होता है राइबोसोमल आरएनए बनाना, ट्वेंटी एस आरएनए बनाना, एटीन एस बनाना, फाइव पॉइंट एस बनाना, लेकिन फाइव एस जो बनाता है वो थ्री बनाता है। टू का काम होता है एमआरएनए बनाना, एस एन आर एन ए बनाना, एस आई आर एन ए बनाना, एम आई आर एन ए बनाना, एस एन ओ आर एन ए बनाना। एस एन आर एन ए में U one, U two, U four बनाता है, लेकिन यू सिक्स जो होता है वो बनाता है आपके आरएनए पॉलीमरेज थ्री। आर एम टी बोला जाता है, R for polymerase one, M for polymerase two और T for RNA polymerase three. One two three R M T, one two three R M T, यानी वन बनाएगा आर, टू बनाएगा एम, थ्री बनाएगा टी। इस तरीके से जो है आर एम टी कंडीशन चलता रहता है। इसके अलावा ध्यान रखिए प्रमोटर के तौर पे जो आरएनए पॉलीमरेज वन होते हैं उसको बाइपार्टाइल प्रमोटर चाहिए होता है, मतलब कुछ हिस्सा इस तरफ पॉजिटिव साइड, कुछ नेगेटिव टाइप, जिस और इसके अलावा आरएनए पॉलीमरेज टू एमआरएनए बनाता है, एस एन आरएनए बनाता है, लाइन बनाता है, एम आई आर एन ए बनाता है, एस एन आर एन ए बनाता है। आरएनए पॉलीमरेज थर्ड जो होता है T R N A, five S R N A, U six R N A, SINE, S C R N A, ये सब बनाता है। ये ध्यान रखिए क्वेश्चन बहुत बार जो है पूछा जाता है कि ये क्या क्या बनाते हैं, तो ये सब कंडीशन जो है दिमाग में होने चाहिए। इसके बाद जब हम बात करने की कोशिश करते हैं तो पॉलीमरेज थ्री को तीन तरीके के जो है प्रमोटर चाहिए, आरएनए पॉलीमरेज टू को भी तीन TATA box, GAT box, GC box होते हैं and some of the initiator sequences जो है ये पाया जाता है।
तो कुछ इस तरीके से कंडीशंस होते हैं। अगर मैं ये ट्रांसक्रिप्शन की बात करूं यूनिट की, तो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। इसमें देखिए TATA CAT and GC, TATA box minus thirty पे, जीसी कैट बॉक्स माइनस सेवेंटी पे और जीसी बॉक्स माइनस एटी या माइनस नाइनटी पे शो किया जाता है। और इस तरीके से इनिशिएटर सीक्वेंसेस यहाँ पे पाए जाते हैं जहां से स्टार्ट हो रहा होता है। तो अगर हम बात करें तो इसमें जो है खासकर आरएनए पॉलीमरेज टू के लिए जो कि एमआरएनए बना रहा होता है उसके लिए इनिशिएशन के लिए कुछ important factors, transcription factor D A B F E H, the enter the Amitabh Bachchan fantastic entertainer है। D A B F E H जो होते हैं, डी जो होता है टीबीएफ के साथ जुड़ता है और इसके साथ चौदह जो है टीबीएफ एसोसिएटेड फैक्टर्स होते हैं जो पहले बाइंड करेंगे टाटा कंटेनिंग प्रमोटर से या बाइंड करेंगे टाटा लेस प्रमोटर से। अगर टाटा कंटेनिंग प्रमोटर होगा तो उसमें टाटा बॉक्स होगा और इनिशिएटर होंगे, और अगर टाटा लेस होंगे तो उसमें इनिशिएटर के साथ डाउन प्रमोट जो है डाउन स्ट्रीम प्रमोटर एलिमेंट्स जो है पाए जाते हैं। कोर टू, दो कोर प्रमोटर्स होते हैं, कोर वन एंड कोर टू, चाहे टाटा हो या ना हो उसके बेसिस पे रिकॉग्नाइज कर लेगा। ए और बी क्या करते हैं, स्टेबलाइज करते हैं इंटरेक्शंस का डी का डीएनए के साथ। उसके बाद एफ आता है और एफ जो होता है आरएनए पॉलीमरेज टू को लेके आता है और इसके पास दो domain, N terminal and C terminal domain. C terminal domain को फॉस्फोराइलेट किया जाता है प्रमोटर क्लियरेंस एंड ऑल के लिए, एंड ई जो होता है वो असिस्ट करता है एच को, और एच जो है वो हीरोइक फैक्टर की तरह काम करता है क्योंकि ये रिपेयर में भी ट्रांसक्रिप्शन कपल रिपेयर में जो C S A C S B होता है उसको एक्टिवेट करता है, हेलिकेज का भी काम करता है, यही आपका ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर एच। और इसके अलावा जो है ये काइनेज का भी काम करता है, transcription factor H, helicase, kinase and repair को एक्टिवेट करने वाला काम करता है जिसको बोलते हैं transcription factor second H. Kinase की बात करें तो ये सिंगल अगर फॉस्फोराइलेशन करता है तो अबॉर्टिव इनिशिएशन होगा, मल्टीपल फॉस्फोराइलेशन करेगा तो दैट इज प्रमोटर क्लियरेंस होगा। तो ये कंडीशन जो है पाया जाता है, सैडल का फॉर्मेशन करता है जी बिल्कुल। तो इस तरीके का जो है कंडीशन जो है आप शो करते हैं। तो अगर मैं बोलूँ तो डबल स्ट्रैंड डीएनए प्रमोटर होगा, ये मैंने प्रोकैरियोट्स में बताया था इलोंगेशन के तौर पे कुछ इस तरीके के इलोंगेशन होगा। इलोंगेशन में जो होता है कई सारे चैनल्स होते हैं, एक तरफ से आरएनटीपी एंट्री करते हैं, एक तरफ से आरएनए एग्जिट कर रहा है और एक तरफ से डीएनए एग्जिट कर रहा है। ये चैनल जो है आरएनए पॉलीमरेज खुद अपने अंदर रख के चलता है। और यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर पाया जाता है जिसको बोलते हैं transcription factor second H. Termination की बात करें तो यहाँ पे टर्मिनेशन के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोटीन होता है जिसको बोलते हैं रैट वन। रैट वन जो होता है एक्स आर एन टू के साथ जो है काम करता है और रैट वन जो होता है बाइंड करता है एक स्पेसिफिक यहाँ पे कट कर देगा, कहीं पे भी एंडोन्यूक्लियस जहां पे एमआरएनए बन चुका है कट करेगा और फिर एक्स आर एन टू आता है और क्लीव करते फटाफट फटाफट जाता है और आरएनए पॉलीमरेज को चेज करता है। जैसे आरएनए पॉलीमरेज मिलेगा ये फटाफट हाइब्रिड को तोड़ देगा और काम खत्म हो जाएगा। तो क्या होता है कि यहाँ पे रैट वन जो होता है वो कहीं पे बाइंड करेगा फाइव प्राइम एंड से और वहीं पे जाके क्लीव कर देता है। क्लीव करते वहां जाके बाइंड करता है कौन, X R N two. Rat one endonuclease है जबकि एक्स आर एन टू एक्सोन्यूक्लियेज है। वो एक एक करके यहाँ पे हटाना शुरू करेगा और पहुंचेगा आरएनए पॉलीमरेज पे। जैसे पहुंचेगा यहाँ से सब कुछ जो है हटा देगा, ये टर्मिनेशन हो जाता है। तो क्लीवेज ऑफ द ट्रांसक्रिप्ट करता है रैट वन और endo exonuclease degradation and termination करता है आपके एक्स आर एन टू। तो कुछ इस तरीके से आप कंपेयर कर सकते हैं। बेसिक तौर पे देखा तो प्रोकैरियोट में पॉलीसिस्ट्रॉनिक था, यूकैरियोट में मोनोसिस्ट्रॉनिक। इसमें दो प्रमोटर प्रिबनाउ और हॉगनेस बॉक्स, इसकी इसमें पॉलीमरेज टू के लिए तीन promoter TATA CAT and GC box थे। प्रमोटर रिकॉग्निशन इसमें सिग्मा फैक्टर से था, यहाँ पे रिकॉग्निशन के लिए TBP, TAF and transcription factor second D था जो डी रिकॉग्नाइज कर रहा था।
होलो एंजाइम इन्वॉल्व था, सिग्मा फैक्टर रिकॉग्नाइज किया, बाइनरी कॉम्प्लेक्स बना, अफिनिटी बढ़ी, ternary complex, abortive initiation, promoter clearance and so on. यहाँ पे फैक्टर्स थे D A B F E H F के साथ पॉलीमरेज टू और एच आता है फॉस्फोरिलेट करता है सी टर्मिनल डोमेन के लिए, promoter clearance and ternary complex बनेगा और आगे बढ़ता चला जाएगा। इलोंगेशन के लिए कुछ नहीं है, गायरेजेस चाहिए क्योंकि सुपर क्वाइलिंग हो रही होगी, हो रही होगी तो उसको रिमूव करने के लिए टोपोआइसोमरेज चाहिए। सिग्मा फैक्टर यहाँ पे रहता नहीं है। यहाँ पे जो है टोपोआइसोमरेज के साथ साथ कैट बॉक्स पे कुछ इनहांसर सीक्वेंसेज या एक्टिवेटर सीक्वेंसेज रेट को बढ़ा देते हैं। इसमें टर्मिनेशन रो डिपेंडेंट या रो इंडिपेंडेंट होगा। रो डिपेंडेंट के लिए रो प्रोटीन हेलिकेज की तरह काम करता है, बाइंड करेगा और हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ देता है जो आरएनए डीएनए हाइब्रिड रहते हैं। रो इंडिपेंडेंट में एक हेयर पिन लूप बनता है जो कि movement of the RNA polymerase को ब्लॉक कर देता है, जबकि यूकैरियोट में रैट वन प्रोटीन होते हैं जो एंडोन्यूक्लियस होते हैं, कट करते हैं थ्री प्राइम एंड पे, उसके बाद एक्सआरएन टू बाइंड करके उसको जो है डिग्रेड करते करते टर्मिनेशन करा देता है। तो ये कंडीशंस जो है पाए जाते हैं एमआरएनए के केसेस में। कई सारे phosphorylation single, double and multiple phosphorylation decide करते हैं कि कौन सा कंडीशन होगा। इनिशिएशन में फॉस्फोरिलेशन नहीं होता, अगर एक फॉस्फोरिलेशन है तो प्रमोटर एस्केप एंड कैपिंग के लिए भी जाना जाता है, एंड इलोंगेशन होगा तो उसके लिए जो है फॉस्फोरिलेशन का पोजीशन अलग होता है। सी टर्मिनल है कि एन टर्मिनल, उसके बेसिस पे फॉस्फोरिलेशन डिसाइड होता है। तो प्रोसेसिंग जो होता है एमआरएनए का या राइबोसोमल आरएनए का या टीआरएनए का, ये पाया जाता है in the case of eukaryote. Prokaryotes में एमआरएनए की प्रोसेसिंग नहीं होती, सिर्फ राइबोसोमल आरएनए और टीआरएनए की प्रोसेसिंग ही होती है। तो इस कंडीशन में जब हम बात करने की कोशिश करें तो यहाँ पे प्री एमआरएनए, टीआरएनए और राइबोसोमल आरएनए में कुछ में प्रोसेसिंग होगी, एमआरएनए में प्रोसेसिंग सिर्फ और सिर्फ जो है वो होता है यूकैरियोट में, यहाँ पे प्रोकैरियोट में नहीं होती। प्रोसेसिंग में कैपिंग, एडेनाइलेशन, स्प्लाइसिंग और एडिटिंग की बात होती है। और स्प्लाइसिंग एक फिनोमेना होता है जिसको बोलते हैं इंट्रॉन्स रिमूवल फिनोमेना, और स्प्लाइसिंग यानी इंट्रॉन रिमूवल फिनोमेना सिर्फ और सिर्फ यूकैरियोट्स में होगा, प्रोकैरियोट्स में नहीं होगा, क्योंकि प्रोकैरियोट में इंट्रॉन की प्रेजेंस जनरली नहीं होते हैं। इसीलिए यहाँ पे देखिए कटिंग ट्रिमिंग मॉडिफिकेशन है इवन राइबोसोमल आरएनए के लिए, लेकिन यहाँ पे कटिंग ट्रिमिंग मॉडिफिकेशन के साथ स्प्लाइसिंग हो गया। यहाँ पे टीआरएनए के लिए cutting trimming chemical modification CCA का एडिशन है, लेकिन यहाँ पे कटिंग ट्रिमिंग मॉडिफिकेशन सीसीए एडिशन के साथ स्प्लाइसिंग है। तो यूकैरियोट में स्प्लाइसिंग तो होगा ही होगा, चाहे वो आरएनए हो, टीआरएनए हो या एमआरएनए हो। तो कैपिंग के प्रोसेस में क्या होते हैं, कई तरीके के कैप होते हैं, cap zero, cap one and cap two होते हैं। अलग अलग कैप को कैसे शो किया जाता है, जो आपका गुआनिन, यहाँ पे जब हम बात करते हैं तो पहला गुआनिन के इस पे सेवेंथ नंबर पे जो मिथाइल जोड़ा जाता है उसको बोलते हैं कैप जीरो, जो पहला गुआनिन ऐड किया जाता है। इसके बाद जो है कैप वन बोला जाता है, अगर जो पहला बेस एडेनिन है तो उसके इस पोजीशन पे जो मिथाइल जोड़ा जाता है तो उसको बोलते हैं कैप वन, दूसरे पे जोड़ा जाता है तो कैप टू। अगर एडेनिन होगा तो यहाँ से शुरू होगा कैप वन बेसिक तौर पे, एक अगर एडेनिन होगा तो उसके इस जगह पे भी जो है मिथाइलेशन किया जा सकता है। तो इस तरीके के कंडीशंस को जो है मेंशन किया जाता है। मिथाइलेशन के लिए क्या होगा कि कोई भी आरएनए है, आरएनए में सबसे पहले एक ट्राई फॉस्फेटेजेस होंगे जो कि यहाँ से फॉस्फेट को हटा के एक फॉस्फेट हटाएंगे और दो फॉस्फेट रहेगा, वो भी अल्फा और बीटा। इसके बाद आता है आरएनए गुआनिल ट्रांसफरेजेस जीटीएज, जो कि जीटीपी, जीटीपी को यहाँ पे ट्रांसफर करेगा पीपीआई निकाल के, यानी जी का जो है अल्फा और आरएनए का अल्फा और बीटा। तो यहाँ पे जो है एक दो फाइव टू फाइव प्राइम जो है फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड जो है बनते हैं। उसके बाद गुआनिल ट्रांसफरेजेस होते हैं या methyl transferase, guanylyl N seven methyl transferases क्या करेंगे, इसी गुआनिन के मिथाइल सेवन पे मिथाइल ग्रुप को ट्रांसफर करेंगे कैप जीरो। उसके बाद फिर फर्दर जो है कुछ मिथाइल ट्रांसफरेजेस आएंगे, टू ओ मिथाइल ट्रांसफरेजेस न्यूक्लियोसाइड वाले, और फिर वो कैप वन एंड कैप टू इस तरीके से ऐड करते रहेंगे। इसके बाद पॉलीएडेनाइलेशन के लिए जो आरएनए पॉलीमरेजेस का सी टर्मिनल डोमेन होता है, अगर वो फॉस्फोराइलेटेड होता है तो कुछ प्रोटीन से जुड़ा होता है जिसको बोलते हैं सीपीएसएफ एंड सीएसटीएफ, जिसको बोलते हैं क्लीवेज पॉलीएडेनाइलेशन स्टिमुलेटरी फैक्टर या क्लीवेज स्टिमुलेटरी जो है स्टिमुलेटरी फैक्टर्स इस तरीके से होते हैं। नाउ ये जो फैक्टर्स होते हैं ये इसी सी टर्मिनल डोमेन से बाइंड होते हैं। जैसे आरएनए बनता है पॉली ए सिग्नल रिलीज होता है, ये तुरंत यहाँ पे आके अटैच हो जाते हैं। इन्हीं के साथ कुछ और प्रोटीन्स होते हैं जैसे कि जैसे सीपीएसएफ एंड सीएसटीएफ जो कि इस आरएनए पॉलीमरेजेस से जाके जुड़ रहे थे। आरएनए पॉलीमरेजेस से जुड़ने के बाद ये इस पॉली सिग्नल पे जुड़े और सिग्नल पे जुड़ने के बाद यहाँ पे कुछ और फैक्टर जैसे क्लीवेज फैक्टर वन एंड टू जो कि एंडोन्यूक्लियस होते हैं और इसी पॉली सिग्नल से यहाँ पे वो कट करते हैं। पॉली सिग्नल में एक पॉली सिग्नल यहाँ पे ए ये यू ए ए और एक होता है जी यू, तो ए ए यू ए से जो है C P S F bind करता है क्लीवेज पॉलीएडेनाइलेशन स्पेसिफिसिटी फैक्टर, और ये होता है आपका क्लीवेज स्टिमुलेटरी फैक्टर। इसी से C F one and C F two bind करते हैं, स्टिमुलेट होते हैं, कट करेंगे और कर, करने के बाद यहाँ पे ए ए ए ए ऐड किया जाता है by the protein P A P that is a poly A polymerase, और इसको स्टेबल करने के लिए यहाँ पे होते हैं P A B that is poly A binding protein. तो C F one C F two cut करते हैं, C P S F C S T F जो है इसको बेंड कराने में हेल्प करते हैं एंड पी ए पी इसको ऐड कर रहा है, पी ए बी जो है उसको स्टेबलाइज कर रहा है। इस तरीके से पॉलीएडेनाइलेशन हो जाता है। एंड देन स्प्लाइसिंग के लिए जो है आपको पता है कि एक्सॉन्स के बीच में इंट्रॉन्स होते हैं और इंट्रॉन्स को रिमूव करके एक्सॉन्स को जोड़ दिया जाता है, इसी को बोलते हैं स्प्लाइसिंग। और स्प्लाइसिंग में कई तरीके के इंट्रॉन्स होते हैं, group one, group two, mRNA, transfer RNA. One और टू यू आरएनए में पाया जाता है, राइबोसोमल आरएनए में, और एमआरएनए में जो होता है वो आपके स्प्लाइसोसोमल मीडिएटेड जो है स्प्लाइसिंग होती है। ट्रांसफर आरएनए में जो होते हैं वहां पे एंजाइमेटिक जो है ट्रांस रिमूवल होता है। फिलहाल के तौर पे अगर मैं स्प्लाइसिंग की बात करूं तो in the case of mRNA यहाँ पे एक ब्रांच पॉइंट पे ए होता है, इधर की तरफ जीयू और इधर की तरफ एजी होता है। इंट्रॉन्स के बीच में इंट्रॉन डिफाइनिंग बाउंड्री है या एक्सॉन डिफाइनिंग बाउंड्री है, जीयू एजी इंट्रॉन्स इसे बोला जाता है। अब ब्रांच पॉइंट का टू प्राइम ओएच पहले अटैक करता है किस पे, फाइव प्राइम स्प्लाइस साइट पे, इसको बोलते हैं फर्स्ट ट्रांसएस्टरिफिकेशन रिएक्शन, जिसको बोलते हैं पच्चीस, यानी टू वाला पच्चीस पे कर रहा है। उसके बाद जो है थ्री प्राइम ओएच जो फ्री होता है वो अटैक करता है थ्री प्राइम स्प्लाइस साइट पे, जिसको बोलते हैं तैंतीस, और यहाँ पे एक बनता है लैरिएट का स्ट्रक्चर, जिसको बोलते हैं पच्चीस तैंतीस, यानी पहले अटैक होता है टू प्राइम का ब्रांच पॉइंट का फाइव प्राइम स्प्लाइस साइट पे, और उसके बाद फाइव थ्री प्राइम जो है ओएच फ्री होने के बाद वो अटैक करता है थ्री पे, तो पच्चीस फिर उसके बाद तैंतीस, ये जो है होता है एमआरएनए में, और लैरिएट का स्ट्रक्चर बनेगा और दो एक्सॉन्स आपस में जुड़ जाते हैं, दो ट्रांसएस्टरिफिकेशन का रिएक्शन यहाँ पर शो किया जाता है। तो एमआरएनए में जैसा बताएगा कि यहाँ पे क्या होता है, ब्रांच पॉइंट से अटैक करेगा फाइव प्राइम और फिर वहां से थ्री प्राइम अटैक करता है आपके at the three prime splice site से। और ये यहाँ पे कई सारे यू वन प्रोटीन्स असेंबली जो है आपके स्प्लाइसोसोम की होती है, क्योंकि ये असेंबली स्प्लाइसोसोम में एस एन आर एन एस जो है वो बनाते हैं, U one, U two, U four and U five and U six S N R N A जो है फॉर्म कर रहे होते हैं। ग्रुप टू इंट्रॉन स्प्लाइसिंग के लिए जब हम बात करते हैं तो इसमें जो है कंडीशन क्या होता है, ग्रुप टू इंट्रॉन्स जो होते हैं राइबोसोमल आरएनए के, वो भी एग्जैक्टली ऐसे होते हैं, ब्रांच पॉइंट अटैक करेगा फाइव प्राइम स्प्लाइस साइट पे, थ्री प्राइम ओएम फ्री होगा, फिर वो अटैक करेगा थ्री प्राइम स्प्लाइस साइट पे, लैरिएट फ्री हो जाएगा और इंट्रॉन जो है हट जाएंगे और एक्सॉन जो है ज्वाइन हो जाएगा। ये आपके group two self splicing introns को जो है आप शो करते हैं। ये सेल्फ स्प्लाइसिंग इंट्रॉन्स होते हैं, ना कि ये वैसे इंट्रॉन्स होते हैं जो कि स्प्लाइसोसोम मीडिएटेड है। एमआरएनए में स्प्लाइसोसोम है, लेकिन राइबोसोमल आरएनए में जो है ये सेल्फ स्प्लाइसिंग है। और उसका एक ग्रुप वन भी होता है जिसमें एक एक्सटर्नल जीटीपी आता है, वो लूप में बाइंड करता है, वो अटैक करता है थ्री प्राइम स्प्लाइस साइट पे, इसीलिए यहाँ पे थ्री पैंतीस तैंतीस का केस बनता है, यानी three prime OH of the external GTP attack करेगा फाइव प्राइम स्प्लाइस साइट पे, और फिर थ्री प्राइम ओएच फ्री होगा तो वो अटैक करेगा थ्री प्राइम स्प्लाइस साइट पे, तो पैंतीस तैंतीस का केस यहाँ पे बनता है। और अगर मैं स्प्लाइसोसोम के असेंबली की बात करें तो कई सारे यहाँ पे कंडीशन जुड़ते हैं, जैसे binding of U one B B F and U two F जो है सबसे पहले जुड़ेंगे, फिर यू टू आता है, रिमूवल होता है बी बी पी का, फिर फोर फाइव सिक्स आते हैं और यू वन और यू फोर जुड़ते हैं और फिर स्प्लाइसोसोम पूरा बन जाता है कुछ इस तरीके से। सबसे पहले आपके जुड़ेंगे क्या, U one B B F and U two A F, यानी U two activation factor. U two आएगा तो बी बी पी हट जाएगा, यू वन एंड यू टू हो जाएंगे, फिर फोर फाइव सिक्स आएगा, फिर ये सब हटेंगे और फिर इस तरीके का कॉम्प्लेक्स बनेगा। और कॉम्प्लेक्स बनने के बाद फिर जो है ये यू सिक्स जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है, यही फैसिलिटेट करता है U two and U six. अब ये फैसिलिटेट करेगा किसके लिए, अटैक करने के लिए, और वहां पे जो है अटैक करेगा और ये ट्रांसएस्टरिफिकेशन रिएक्शन परफॉर्म हो जाएंगे। स्प्लाइसिंग दो तरीके के हो सकते हैं, सिस स्प्लाइसिंग एंड ट्रांस स्प्लाइसिंग। अगर सेम एमआरएनए में स्प्लाइसिंग हो, मतलब एक ही आरएनए है उसी में स्प्लाइसिंग हो रही है, दो अलग अलग इंट्रॉन्स, मतलब यहाँ पे तो उसी को बोलते हैं सिस स्प्लाइसिंग। और अगर स्प्लाइसिंग दो अलग अलग लोकेशन के आरएनए या दो अलग अलग आरएनए पे हो रहा है, एक पे फाइव प्राइम स्प्लाइसिंग अलग है, दूसरे पे थ्री प्राइम स्प्लाइस साइट अलग है, तो जब दो आरएनए पे हो तो ज्वाइन अगर दो डिफरेंट आरएनए को कर रहे हो तो उसको बोलते हैं ट्रांस स्प्लाइसिंग। सिस में एक आरएनए और ट्रांस स्प्लाइसिंग एक स्प्लाइसिंग होती है अल्टरनेटिव। अल्टरनेटिव स्प्लाइसिंग जो होती है वो कई सारे जब इंट्रॉन्स और कई सारे इंट्रॉन्स होते हैं तो उसमें जो है कुछ इंट्रॉन्स को हटाया जाता है, कुछ को नहीं हटाया जाता, कुछ एक्सॉन्स को अल्टरनेटिवली जोड़ा जाता है, जैसे constitutive splicing, exon skipping, intron retention, mutually exclusive, alternative and alternative three prime splice. तो ऐसे कई सारे केसेस बनते हैं जिसमें जैसे आप वन टू थ्री एक्सॉन्स को डायरेक्ट जोड़िए, किसी एक को स्किप कर दीजिए किसी एक्सॉन को, या किसी इंट्रॉन को रिटेन कर लीजिए, किसी भी म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब वन का थ्री के साथ, फिर टू का फोर के साथ, ऐसे होता है, या अल्टरनेटिव फाइव प्राइम स्प्लाइस, कुछ इस तरीके के बहुत सारे मैकेनिज्म्स हो सकते हैं। और एक ही आरएनए, एक ही एमआरएनए मेच्योर होने के बाद मल्टीपल एमआरएनए जो बना देता है वो because of this alternative splicing देखने को मिलता है। तो इसके अलावा जो है आरएनए एडिटिंग का कॉन्सेप्ट भी आप सुनते हैं, जहां पे कई सारे बेसेस को एडिट किया जाता है। एक एग्जांपल होता है C to U RNA editing का, जिसमें आप एपोप्रोटीन को देखते हैं, अगर एडिटिंग नहीं होती तो लगभग जो है, अगर ये सी ए कोडॉन है, सी अगर एडिट नहीं हुआ है तो ये एपोप्रोटीन बनाता है, एपो बी हंड्रेड जो है अमीनो एसिड्स का बनाता है, हंड्रेड जो है एपो हंड्रेड जो कि four five three six amino acid का बनता है। लेकिन अगर सी की एडिटिंग यू में कर दी जाए तो यहाँ पे स्टॉप कोडन आ जाता है यू ए ए, और ये दो हजार एक सौ बावन अमीनो एसिड का ही प्रोटीन बनाता है एपो बी फोर्टी एट। तो इस तरीके की एडिटिंग जो है करके कई सारे एमआरएनए से अलग-अलग तरीके के प्रोटीन को भी सिंथेसाइज किया जाता है। इसके अलावा जो इंसर्शन और डिलीशन किया जाता है by using the editosome complexes. Editosome complexes जो होते हैं वो क्या करते हैं, टीयूटीएच को कैरी करते हैं और वो कहीं पे टर्मिनल यूरिडीन ट्रांसफरेजेस, मतलब किसी अगर स्पेसिफिक एमआरएनए में यूरिडीन को ऐड करना हो या हटाना हो तो उसके लिए गाइड आरएनए का हेल्प लेते हैं और गाइड आरएनए की हेल्प से एनील करेंगे। एनील करने के बाद वहां पे एंडोन्यूक्लियेजेस कट करेगा। कट करने के बाद या तो टीयूटीएच यानी टर्मिनल यूरिडीन ट्रांसफरेजेस जो है नए यूरिडीन को क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, या तो एक्सोन्यूक्लियेजेस उस यूरिडीन को हटा देगा। तो इस तरीके के बेसिक प्रोसेसेस को आप देखते हैं टीयूटीएच या टीयूटीएच को हटाने, मतलब यूरिडीन को ऐड करने या हटाने के लिए। इसके अलावा राइबोसोम आरएनए की प्रोसेसिंग में मैंने बताया था कि आपको राइबोसोम आरएनए की प्रोसेसिंग में स्प्लाइसिंग ग्रुप वन और ग्रुप टू जो है वो हमने देखा। इसके साथ ही जब बात करते हैं तो ये कुछ आपके मॉडिफिकेशंस भी होते हैं, जैसे ये है आपके एक प्री राइबोसोमल आरएनए का ट्रांसक्रिप्ट जिसमें कि sixteen S T R N A, twenty three S और फाइव एस बी है। इसका पहले मेथाइलेशन होगा, फिर उसके बाद क्लीवेज होता है, तो आपके न्यूक्लियेजेस कट करके सारे sixteen S T R N A और ट्वेंटी थ्री एस और फाइव एस अलग कर देते हैं। इस तरीके का कंडीशन भी पाया जाता है। कटिंग एंड ट्रिमिंग का कंडीशंस भी आप देखते हैं in the case of T R N A. T R N A में जो R N H P, R N H A इस तरीके के केसेस होते हैं। जैसे ये टी आर एन ए का स्ट्रक्चर है जिसमें अगर यहाँ पे प्रिकर्सर्स ऑफ टी आर एन A को आप शो करें तो इसको कट करने के लिए फाइव प्राइम एंड पे पी होता है, फिर उसको और कट करने के लिए आपके पास आर एन एच एफ होते हैं, थ्री प्राइम एंड पे डी होते हैं एक्सोन्यूक्लियेजेस की तरफ। तो अलग-अलग एंजाइम्स होते हैं जो कि स्पेसिफिक तौर पे D exonuclease, F endonuclease, P endonuclease होते हैं। पी फाइव प्राइम एंड पे काम करता है, एफ जो है थ्री प्राइम पे काम करता है और डी जो होता है वो एक्सोन्यूक्लियस की तरह थ्री प्राइम एंड पे काम करता है। तो इस तरीके के केसेस जो है टीआरएनए के स्प्लाइसिंग में पाए जाते हैं। टीआरएनए के स्प्लाइसिंग में जो आरएनए ए आता है और थ्री प्राइम फॉस्फेट और फाइव प्राइम ओएच जो कि एक स्पेसिफिक केस होता है। जनरली जो होता है वो थ्री प्राइम ओएच और फाइव प्राइम फॉस्फेट होता है, लेकिन यहाँ पे थ्री प्राइम फॉस्फेट और फाइव प्राइम ओएच जो है जनरेट होता है, जिसकी वजह से थ्री प्राइम, थ्री प्राइम फॉस्फेट को पहले टू प्राइम ओएच पे कन्वर्ट करके एक साइक्लाइजेशन किया जाता है, फिर फॉस्फोडाइस्टरेज उसको डीसाइक्लाइज करता है, फिर थ्री प्राइम ओएच को टू प्राइम फॉस्फेट से एक्सचेंज किया जाता है, फॉस्फेटेज यहाँ पे आएगा और टू प्राइम ओएच थ्री प्राइम ओएच बनेंगे, फिर फाइव प्राइम ओएच को फाइव प्राइम फॉस्फेट में काम किया जाएगा और फिर लाइगेजेस जोड़ देगा। बेसिक कॉन्सेप्ट कुछ इस तरीके से होता है कि जब इस टीआरएनए में कोई स्प्लाइसिंग करनी है तो यहाँ पे कट किया जाता है और कट करने के बाद थ्री प्राइम फॉस्फेट और फाइव प्राइम ओएच जनरेट होता है। थ्री प्राइम फॉस्फेट पहले साइक्लाइजेशन बनाता है, उस साइक्लिक्स को डीसाइक्लाइज करके थ्री प्राइम ओएच कन्वर्ट किया जाता है और जो फाइव प्राइम ओएच था उसको फाइव प्राइम फॉस्फेट करने के लिए आपको काइनेज चाहिए और फिर जाके फाइव प्राइम ओएच और थ्री प्राइम, फाइव प्राइम फॉस्फेट और थ्री प्राइम ओएच को जो है जोड़ा जाता है। तो अल्टीमेटली कुछ इस तरीके का कंडीशन बनता है इन द केस ऑफ आपके टीआरएनए की स्प्लाइसिंग के लिए। एमआरएनए तैयार प्रोसेस, इसमें जो है फाइव प्राइम कैपिंग हो गई, पॉलीएडेनाइलेशन हो गया एंड टीआरएनए तैयार, राइबोसोमल आरएनए तैयार। तो अब इसके बाद ये रेडी हो जाता है किसके लिए, ये रेडी हो जाएगा फॉर द ट्रांसलेशन। तो ट्रांसलेशन के लिए रेडी हो जाने के बाद देखिए तो साइट्स ऑफ राइबोसोम्स में, राइबोसोम्स में ई पी ए, ए से जो है अमीनो एसाइलेशन साइट होगा, पी पे पेप्टाइडल ट्रांसफरेज और ई से जो एग्जिट साइट। पहला जो टीआरएनए होता है वो पी पे आता है, उसके बाद जितने भी टीआरएनए होते हैं वो ए पे आते हैं। पहला पी पे, उसके बाद ए पे, और सारे टीआरएनए नए वाले जो है ए से ही आते चले जाएंगे और शिफ्ट होते चले जाएंगे, A P E, A P E, A P E, इस तरीके से कंडीशन चलता रहेगा। याद रहे ए साइट इनकमिंग के लिए होता है, पी साइट जो है वो आपके पेप्टाइडल ट्रांसफरेज यानी बाइंडिंग के लिए होता है, और ई जो है डी एसिटाइलेटेड, डी एसिटाइलेटेड या जिसमें अमीनो एसिड हट जाने या वो टीआरएनए जो फ्री है वो यहाँ से रिलीज हो जाते हैं। तो ये टीआरएनए का स्ट्रक्चर देखा जाए तो उसमें कई सारे एंड्स होते हैं। एक्सेप्टर आर्म पे सीसीए एंड पाया जाता है, एक टी साइज सी लूप पाया जाता है जो इधर की तरफ आप टी सीडो यूरिडीन शो करते हैं, डी लूप में डाईहाइड्रो यूरिडीन शो करते हैं, और आपके एक एक्सेप्टर आर्म पाया जाते हैं, एक जो है एक्सेप्टर आर्म के अलावा एक एंटीकोडॉन लूप होता है जिसमें फाइव बेस पेयर स्टेम को आप शो करते हैं। तो ये सारे कंडीशंस में जो एक्सेप्टर आर्म होते हैं यही अमीनो एसिड बाइंडिंग साइट्स होते हैं, जो आपके ये टी साइज सी लूप्स होते हैं ये राइबोसोम में और राइबोसोमल आरएनए से यही इंटरेक्ट करते हैं, सीडो यूरिडीन वाले, मॉडिफाइड यूरिडीन जो आप देख सकते हैं, एंटीकोडॉन वाले जो होते हैं यही एमआरएनए से इंटरेक्ट करते हैं, और डाईहाइड्रो यूरिडीन्स होते हैं ये बेसिक तौर पे मॉडिफाइड डाईहाइड्रो यूरिडीन्स होते हैं जो कि इंटरेक्ट करते हैं अमीनो एसाइल टीआरएनए सिंथेटेजेस से। तो याद रहे कि सभी के स्पेसिफिक फंक्शन है, इससे जुड़ता है अमीनो एसिड, ये जुड़ता है एमआरएनए से, ये जुड़ता है राइबोसोम से, और ये जुड़ता है अमीनो एसाइल टीआरएनए सिंथेटेजेस से। तो इस तरीके से जो है कई अलग अलग जो डोमेन्स हैं वो स्पेसिफिक फंक्शन के लिए जाने जाते हैं। तो जब भी एक एमआरएनए पे आप कई तरीके के राइबोसोम्स को शो करते हैं, मतलब many ribosomes on the single mRNA, that is known as polyribosome conditions. तो पॉलीराइबोसोम कंडीशंस भी आप डेवलप करते हैं और वो एमआरएनए जो है प्रोटीन बनाता हुआ चलते चले जाता है। तो ए पी ई याद रहे, ए से एक्सिट करे, एंट्री करेगा, ए पी से पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन होगा और इसे जो अनएसिटाइलेटेड जो है टीआरएनए है वो एग्जिट कर जाएंगे। इसके अलावा बबल पोजीशन का कॉन्सेप्ट आता है, यानी ये माना जाता है कि जो कोडॉन और एंटीकोडॉन का कॉन्सेप्ट है, एमआरएनए के पास कोडॉन होते हैं और एंटीआरएनए के पास एंटीकोडॉन। कोडॉन का तीसरा पोजीशन और एंटीकोडॉन का पहला पोजीशन जो होते हैं वो बबल पोजीशन, यानी कि वो एक non Watson Crick hydrogen pair में होते हैं, यानी कि इनके बीच में जो है बेसिक तौर पे ऐसी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है जो कि अलग हो सकती है। मतलब अगर याद देख करें एंटीकोडॉन पे आई है तो एमआरएनए के वो ए यू सी पे बाइंड कर सकता है, या एंटीकोडॉन पे यू है तो वो ए जी से बाइंड करेगा, एंटीकोडॉन पे जी है तो सी यू से बाइंड करेगा, सी है तो जी आई से बाइंड करेगा, ए है तो यू आई से बाइंड करेगा। यानी यही जो है वो कोडॉन डीजनरेसी के लिए जाना जाता है। यानी चौसठ कोडॉन सिर्फ बाईस अमीनो एसिड को कैसे बना लेते हैं, because of the co कोडॉन डीजनरेसी, और वो क्यों पॉसिबल है? क्योंकि वॉवल पोजीशन जो कि तीसरा पोजीशन ऑफ द एमआरएनए और पहला पोजीशन ऑफ टीआरएनए की वजह से होता है, तो ये कंडीशन जो है वो जाना जाता है। जेनेटिक कोड में कुछ ऐसे कोड्स होते हैं जो कि यूनिवर्सल कुछ और कोड कर रहे होते हैं, लेकिन जैसे वो माइटोकॉन्ड्रिया कहीं और पे होते हैं तो उनका एक अल्टर्ड कोड देखने को मिलता है। जैसे कि जनरली यूजीए को आप स्टॉप कोडॉन के तौर पर कंसिडर करते हैं, लेकिन जैसे ही वो आपके माइकोप्लाज्मा या अल्टर्ड कोड के तौर पर जो है माइटोकॉन्ड्रिया में जा रहा है तो वो ट्रिप्टोफैन को कोड कर रहा होता है। ह्यूमन की बात करें तो यूए जो है आइसोल्यूसिन की जगह मेथियोनिन कोड करने लगता है जब वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। तो जनरली यूनिवर्सल कोडॉन्स के तौर पे एजीजीए, एजीए और एजीजी आर्जिनिन को कोड करते, लेकिन अल्टर्ड कोड के तौर पे स्टॉप कोडॉन होता है माइटोकॉन्ड्रिया में। In the case of UGA yeast में ये स्टॉप कोडॉन होता है, लेकिन अल्टर्ड एट्रिप्टोफान हो जाता है। यूजीए ट्रिपेनोसोमा में जनरली यूनिवर्सल स्टॉप कोडॉन होता है, लेकिन उस ट्रिपेनोसोमा में ये ट्रिप्टोफान की तरह होता है। तो यूजीए जो कोडॉन आप देखते हैं, चाहे माइटोकॉन्ड्रिया में, चाहे ईस्ट में हो, चाहे ट्रिपेनोसोमा में हो, चाहे वो आपके जो है माइकोप्लाज्मा में हो, जनरली स्टॉप कोडॉन होते हैं, लेकिन वो ट्रिप्टोफैन को कोड करने लगते हैं जहां जहां पे अल्टर्ड होते हैं। एजीजी और एजीए जो होते हैं वो जनरली आर्जिनिन को कोड करते हैं, लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया में स्टॉप कोडॉन कोड करने लगते हैं। एंड प्लांट्स के केसेस में कुछ यहाँ पे और कोडॉन्स हैं, जैसे यूए और यूएजी जो स्टॉप कोडॉन्स होते हैं, लेकिन जनरली कोड करने लगते हैं ग्लूटामिन के लिए। तो ये कंडीशन ध्यान रहे। जनरली मैं कोड करता हूँ I am rascal sir से वाहियात क्वेश्चन पूछता हूँ, ये उसी के लिए है। I am rascal का मतलब जो आइसोल्यूसिन वाले होते हैं वो मेथियोनिन को कोड करने लगते हैं, एयूए वाले जो आर्जिनिन के वाले होते हैं वो स्टॉप कोडॉन हो जाते हैं, एजीजी और एजीए वाले, और स्टॉप कोडॉन्स वाले जो होते हैं वो वाहियात मतलब डब्ल्यू यानी ट्रिप्टोफैन में चले जाते हैं, और जो आपके यूजीए वाले होते हैं वो स्टॉप कोडॉन वाले वो ग्लूटामिन में हो जाते हैं। ठीक है, तो जनरली जो है आप लोगों का ये रियलिटी है कि I am rascal sir से वाहियात क्वेश्चन पूछता हूँ, जो क्लाब भी बीच बीच में पूछते रहते हैं ना कुछ के कुछ, तो I am मतलब जो आइसोल्यूसिन है वो मेथियोनिन में हो जाएगा। उसके बाद रास्कल और सर यानी जो आर्जिनिन के हैं वो सेरीन में हो, जो स्टॉप कोडॉन हो जाएंगे, और इसके बाद जो स्टॉप कोडॉन वाले थे वो या तो ट्रिप्टोफान में जाएंगे या तो ग्लूटामिन में जाएंगे, ये ध्यान रहे। ठीक है, तो इस तरीके के कंडीशंस जो है डेवलप हो जाते हैं कोडॉन्स के बेसिस पे जब हम बात करते हैं तब। इसके अलावा जब हम बात करने की कोशिश करें तो charging of the tRNA for the two step processes आपको देखने होते हैं। चार्जिंग जो अमीनो एसिड का किया जाता है वो दो स्टेप प्रोसेसेस के तौर पे होता है। चार्जिंग करने की जब हम बात करते हैं तो कभी भी कोई भी अमीनो एसिड जो होता है उसको चार्ज किया जाता है। चार्ज किया जाएगा तो यानी कि पहले स्टेप में उस अमीनो एसिड को क्या किया जाता है, एएमपी से टैग किया जाएगा और उसके बाद फिर उसे जो है जोड़ा जाता है टीआरएनए पे। तो अमीनो एसिड को पहले स्टेप में एएमपी से जोड़ा जाता है, यहाँ पे एटीपी का इन्वॉल्वमेंट होगा, पीपीआई रिलीज होगा और इसके बाद जो है फिर उसको टीआरएनए पे सीसीए एंड पे ट्रांसफर किया जाता है। कभी कभी टीआरएनए करेक्टली चार्ज होता है, कभी कभी इनकरेक्टली होता है। इनकरेक्टली चार्ज के लिए या तो अमीनो एसिड हट जाए या तो दूसरा होता है कि उसी को वहीं पे मॉडिफाई किया जाए। तो ऐसे कंडीशन जो है वो हो सकते हैं, या तो हटाया जाए या तो मॉडिफाई किया जाए। याद रहे कि इनिशिएशन के तौर पे जब हम प्रोकैरियोट्स की बात करते हैं तो जो मेथियोनिन होते हैं वो फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन में कन्वर्ट होते हैं पहले, तो पहले मेथियोनिन टीआरएनए सिंथेटेजेस जो है मेथियोनिन को टीआरएनए से चार्ज करते हैं और ये चार्जिंग इनकरेक्ट चार्जिंग होती है, इसीलिए पहले उस मेथियोनिन को फॉर्मिल ग्रुप से जोड़ा जाता है और फिर जाके वो क्या बन जाता है, that is the N formyl methionine जो है वो बन जाता है। इसके लिए एक एंजाइम चाहिए होता है जिसको बोलते हैं ट्रांसफॉर्माइलेज। ये ट्रांसफॉर्माइलेजेस जो होते हैं वो मेथियोनिन पे N type N amino group पे जो है फॉर्मिल ग्रुप को जोड़ते हैं। इसके बाद जो है इनिशिएशन फैक्टर वन टू थ्री आते हैं जो कि इनिशिएशन करते हैं, लॉन्गेस्ट इनिशिएशन करते हैं ट्रांसलेशन का प्रोकैरियोट में। वन जो है ए साइड से बाइंड करेगा, एक्सपोज करता है साइट को, binding of the initiator F met at the P site. A site को ब्लॉक करके पी पे लेके आता, पहला जो इनिशिएटर फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन टीआरएनए है उसकी बात हो रही है। टू वाला जो है टर्नरी कॉम्प्लेक्स बनाता है, जीटीपी और टीआरएनए और आई एफ टू मिलके टीआरएनए के साथ टर्नरी कॉम्प्लेक्स बनाते हैं जो कि पी साइड पे आते हैं। थ्री वाला जो होता है वो प्रिवेंट करता है एसोसिएशन फिफ्टी एस सबयूनिट का, सबसे पहले थर्टी एस एमआरएनए से जुड़ेगा with the sum of the वहां पे साइंडल सीक्वेंसेस पाए जाते हैं। साइंडल सीक्वेंसेस एमआरएनए के कुछ सीक्वेंसेस से जुड़ते हैं और जुड़ने के बाद जो है यही है ए जी जी ए जी जी जो सीक्वेंसेस है सिक्सटीन एस आरएनए के कॉम्प्लीमेंट्री जुड़ेगा और जुड़ने के बाद जो है ये कंडीशन चलता रहता है। तो कंडीशन क्या बताया मैंने, I F three, I F three क्या करता है, आई एफ थ्री बाइंड करता है इस एग्जिट साइड पे, बाइंड करने की वजह से जो है स्मॉलर लार्जर सबयूनिट बाइंड नहीं कर पाता है। इसी जो है राइबोसोमल जो स्मॉलर सबयूनिट है उसी के पास होता है सिक्सटीन एस राइबोसोमल आरएनए, उसी सिक्सटीन एस राइबोसोमल आरएनए के पास होता है यूसीसी, यूसीसी एंड यूसीसी जो होते हैं वो AGG AGG of the mRNA से जुड़ते हैं और यही एजीजी एजीजी साइंडल सीक्वेंसेस होते हैं जो कि जुड़ेंगे और जुड़ने के बाद फिर आपका एओजी इस तरीके से होता है कि वो पी साइड पे आता है, वहीं पे आता है आपका कौन सा इनिशिएशन फैक्टर टू के साथ जीटीपी टीआरएनए जो कि एक टर्नरी कॉम्प्लेक्स बनाता है वो यहाँ पे जुड़ता है और पी साइड पे जुड़ने के लिए ए साइड खाली नहीं रहता क्योंकि वहां जुड़ा होता है आई एफ वन, तो आई एफ वन बाइंड करता है ए साइड पे, ब्लॉक करता है ए साइड को और इंटरेक्ट करवाता है एफ टू जीटीपी को पी साइड से। तो ध्यान रहे कि जो आई एफ थ्री होता है वो एक्चुअली में एग्जिट से जुड़ के प्रिवेंट करता है फिफ्टी एस की बाइंडिंग को, आई एफ वन ए से जुड़ के जो इनिशिएटर टीआरएनए उसको लेके आता है पी साइड पे। ये होता है इनिशिएशन का बेसिक सा कॉन्सेप्ट। उसके बाद आता है इलोंगेशन। इलोंगेशन के लिए देखिए पहला वाला जो टीआरएनए है फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन वाला वो आ जाता है पी साइड पे। इसके बाद ए साइड खोली है, यहाँ पे आता है सेकंड वाला जो टीआरएनए। अब ये खाली पोजीशन पे ए साइड पे आएगा जो टीआरएनए अमीनो एसिड टू को लेके आ रहा है, ये आएगा। इसके बाद यहाँ पे बाइंड होगा और तीन स्टेप्स होते हैं, पहला एस्कॉर्टिंग, दूसरा पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन, तीसरा ट्रांसलोकेशन। तो एस्कॉर्टिंग करने के लिए यहाँ पे चाहिए होता है E F T U. E F T U जो है ई एफ टू की तरह का, आई एफ टू की तरह काम करता है। ई, ई का मतलब इलोंगेशन फैक्टर, टी यू, टी यू जो होते हैं वो बेसिक तौर पे जीटीपी और बाकी जो, जो सेकंड अमीनो एसिड का टीआरएनए उसके साथ जुड़ेंगे, जुड़ने के बाद टर्नरी कॉम्प्लेक्स बनाएगा, बनाने के बाद जो है ये टीयू स्कॉट करेगा और लेके आएगा किसके साथ, ए साइड पे लेके आएगा, क्योंकि पी साइड पे ऑलरेडी फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन का टीआरएनए और उसका फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन जुड़ा हुआ है।
अब इसके बाद जैसे ही कंडीशन यहाँ पे डेवलप हुआ, ये जुड़ा जुड़ने के बाद यहाँ पे जीटीपी की हाइड्रोलिसिस हुई, हाइड्रोलिसिस होने के बाद ये ईएफटीयू रिलीज हो जाता है, इसको रिसाइकिल किया जाता है ईएफटीएस से। ईएफटीएस एक तरीके का गुआनिन एक्सचेंज फैक्टर है जो कि जीडीपी को हटा के फिर जीटीपी से एक्सचेंज करेगा, फिर से जो है ये आपका ईएफटीयू जीटीपी जो है नेक्स्ट साइकिल के रेडी हो जाएगा। तो ईएफटीयू का काम सिर्फ ये है कि नए अमीनो एसिड टीआरएनए वाले, नए अमीनो एसिड वाले टीआरएनए को लेके बार बार ए साइड पे आना। This is the process of escorting of aminoacyl tRNA at the P site, at the A site. इसके बाद दूसरा स्टेप होता है ट्रांसपेप्टिडेशन। ट्रांसपेप्टिडेशन में क्योंकि एक अमीनो एसिड जुड़ा हुआ होता है किसके साथ, पी पे, और एक होता है ए पे। अब इनके बीच में क्या होता है, पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन। तो पेप्टाइड बॉन्ड के फॉर्मेशन के लिए यहां से भी अटैक कराएगा। ये जो आप देख रहे हैं सी टर्मिनल, इस सी टर्मिनल को इसके एन टर्मिनल से क्या कराएगा, अटैक करवाएगा। और यहाँ पे 23 एस राइबोसोमल आरएनए जो कि लार्जर सब यूनिट का पार्ट होता है, वही कैटालिटिक एक्टिविटी शो करेगा, वही पेप्टाइडल ट्रांसफरेज एक्टिविटी शो करेगा, जिसमें वो न्यूक्लियोफिलिक अटैक करवाता है अमीनो एसिड और अमीनो एसिड टू के बीच में, और यही सीओ और एनएच के बीच में क्या बनाएगा, पेप्टाइड बॉन्ड। और ये अमीनो एसिड शिफ्ट हो जाएगा किस पे, ए पे। तो ये अब यहाँ का टीआरएनए खाली हो जाता है, अब वो एग्जिट साइड से बाहर निकल जाएगा। अब ये एग्जिट साइड से बाहर कैसे निकलेगा, उसके लिए तीसरा स्टेप होता है जिसको बोलते हैं ट्रांसलोकेशन। ट्रांसपेप्टिडेशन में आपने देखा किस तरीके से इस पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन हुआ था। नाउ ट्रांसलोकेशन का मतलब ये जो एमआरएनए के साथ राइबोसोम है वो एक कोडॉन ट्रांसलोकेट करेगा, स्कैन करेगा या धीरे से घसकेगा, जिसकी वजह से जो ये अनचार्ज टीआरएनए है अब वो शिफ्ट हो जाएगा ई पे, और ये वाला शिफ्ट हो जाएगा पी पे, और फिर से ए वाला खाली हो गया। तो ये इस तरीके से फिर आएगा, फिर जो है शिफ्टिंग ये बार बार चलती रहेगी ट्रांसलोकेशन में, नया अमीनो एसिड फिर टी पे आएगा, फिर पेप्टाइड बॉन्ड बनेगा, ए पे इस तरीके से रहेगा, फिर ट्रांसलोकेटेड होगा तो अनचार्ज ई पे, फिर ये वाला पी पे शिफ्ट, ए वाला खाली, एंड ये साइकिल बार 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 रिपीट होती रहेगी। That escorting transpeptidation and translocation. तो स्कॉटिंग ये जो है साइकिल चलेगी, escorting of new amino acid at the A site, UFTU लेके आ रहा था, जीटीपी के हाइड्रोलिसिस हो रही थी, ईएफटीयू को रिसाइकिल करने वाला कौन था, ईएफटीएस। उसके बाद ट्रांसलोकेशन करने के लिए जो फैक्टर रिस्पॉन्सिबल था वो था EFG, EFG elongation factor G जो है ट्रांसलोकेशन कराता है, मतलब उसको जो राइबोसोम ट्रांसलोकेट कर रहा था वो ईएफजी, तो फिर रीजनरेट कर रहा था, साइकिल चलता रहेगा चलता रहेगा चलता रहेगा। तो याद रहे पेप्टाइडेशन जो होता था वो पी टू ए होता था और ट्रांसलोकेशन ए टू पी होता था। पेप्टाइडेशन के दौरान, पेप्टिडेशन के दौरान जो है अमीनो एसिड पी से ए पे जाता था और ट्रांसलोकेशन के दौरान टीआरएनए पी से ए से पी की तरफ शिफ्ट हो रहा था। ये कंडीशन इलोंगेशन का हो जाता है। इसके बाद आता है रिलीज, रिलीज फैक्टर, यानी कि रिलीज करने के लिए यूएई, यूएजी और यूए को रिकॉग्नाइज करता है आरएफ वन, यूए को और यूजीए को रिकॉग्नाइज करता है आरएफ टू। ये दोनों जो है वो जीटीपी के साथ जुड़ सकते हैं और आज जुड़ने के लिए आर एफ वन होता है जो कि जीटीपी के साथ एसोसिएटेड होता है, एक्टिव होगा, एक्टिव होगा तो जीटीपी के हाइड्रोलिसिस करेगा, हाइड्रोलिसिस करने के बाद जो है ये टर्मिनेशन करवा देता है।
R F one and R F two. Now इसके जीटीपी जो हाइड्रोलिसिस होने के बाद आर एफ वन जीडीपी को वापस से एक्सचेंज या करने के लिए यहाँ पे आर एफ थ्री होता है, जो कि एक्सचेंज फिनोमिना करता है, यानी आर एफ वन या आर एफ टू को जो है वापस से रिसाइकिल करने के लिए आर एफ थ्री होता है, जो कि हाईली बाइंडिंग शो करता है आर एफ वन जीडीपी के साथ। जब आर एफ वन जीडीपी के साथ जुड़ा होता है तब आर एफ थ्री बाइंड करता है, ना कि आर एफ वन जीटीपी के साथ, और इसको रिसाइकिल करने के लिए जाना जाता है आर एफ थ्री, जो कि आर एफ वन और आर एफ टू को करता है। आर एफ वन यू ए ए और यू ए जी को रिकॉग्नाइज करेगा, आर एफ टू जो है यू ए ए और यू जी ए को रिकॉग्नाइज करेगा। इस तरीके का काम हो जाता है। यूकैरियोट में भी इलोंगेशन और टर्मिनेशन एक ही जैसा होता है। याद रहे कि जो ई एफ टी होता है, जो कि एस्कॉर्टिंग कर रहा था यूकैरियोट में, यही होता है E E F one A, eukaryotic elongation factor one A, वही काम करता है एग्जैक्टली। जो इलोंगेशन फैक्टर टी एस था जो इसको रीजनरेट करता था, वही यूकैरियोट में होता है E E F one B, and जो ट्रांसलोकेशन करता था ई एफ जी, वही यूकैरियोट में होता है ई ई एफ टू। तो ये याद रहे कि ये सेम एनालॉग जो है एग्जैक्टली पाया जाता है, फिनोमेना वही होता है। यहाँ पे जो रिलीज फैक्टर प्रोकैरियोट में रिलीज फैक्टर वन है, रिलीज फैक्टर टू है और रिलीज फैक्टर थ्री है। रिलीज फैक्टर वन यू ए ए को रिकॉग्नाइज करता है, यू ए जी को रिकॉग्नाइज करता है, release factor two U A A and U G A को करता है, एंड जो रिलीज फैक्टर थ्री है वो एक्चुअली रिसाइकलिंग के लिए जाना जाता है। और यही यूकैरियोट्स में आर एफ वन को जगह वो होता है E R F one and E R F two, small E लग जाने की वजह से हो जाता है eukaryotic release factor one and two and three. तो ये एग्जैक्टली सेम फिनोमेना होता है, सिर्फ डिफरेंस जो आता है वो आता है आपके दैट इज इनिशिएशन में। तो इस तरीके का केस आप देख रहे थे कैसे रिलीज का कंडीशन हो रहा था। जैसे ही पेप्टाइड बन जाता है प्रोकैरियोटिक सिस्टम में, क्योंकि पहला अमीनो एसिड फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन था, इसीलिए कुछ प्रोटीन फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन को कैरी नहीं करते, तो इसलिए फॉर्मिल ग्रुप को हटाना रहेगा और साथ में मेथियोनिन को भी हटाना रहता है कुछ प्रोटीन के लिए। तो फॉर दिस वन देखिए, याद रहे कि सबसे पहले आपके पास कोई भी पॉलीपेप्टाइड है, ये है मेथियोनिन। मेथियोनिन से टीआरएनए को टैग करने के लिए चाहिए होता था मेथियोनिल टीआरएनए सिंथेटेजेस, और उस मेथियोनिन को फॉर्मिल से जोड़ने के लिए चाहिए था फॉर्मिल ट्रांसफरेजेस। एंड देन जब जैसे ही राइबोसोम उसको एफमेट पॉलीपेप्टाइड बना देता है तो उसको हटाने के लिए चाहिए होता है एक डी फॉर्मालाइजेज। डी फॉर्मालाइजेज जो होते हैं फॉर्मलाइज ऐड करते थे, तो डी फॉर्मलाइज क्या करेंगे, फॉर्मिल ग्रुप को हटाएंगे और मेथियोनिन के जो अमीनो पेप्टिडेज है मेथियोनिन को हटा देंगे, जिससे कि पॉलीपेप्टाइड आपका फ्री हो जाता है। तो जो फॉर्मिल मेथियोनिन है उसको हटाने के लिए दो एंजाइम चाहिए होते हैं, कौन सा, पहला जो है डी फॉर्माइलेज और दूसरा होता है अमीनो पेप्टिडेज, वो भी मेथियोनिन के स्पेसिफिक। तो इस तरीके से कंडीशन जो है वो डेवलप होते हैं। डी फॉर्मलाइज फॉर्मेट को हटाएगा और अमीनो पेप्टिडेज मेथियोनिन को हटाएगा, तो फिर अमीनो एसिड जो है वो आपका शुरू हो जाता है। जबकि यूकैरियोट्स की जब बात करते हैं तो इसमें थोड़ा सा इनिशिएशन डिफरेंट हो जाता है, ना कि प्रोकैरियोट जैसा रहता है। इनिशिएशन कोर प्रोसेस या अल्टरनेट मैनर से हो सकता है। जब हम कोर प्रोसेस की बात करते हैं तो मिथाइलेटेड जो कैप्स होते हैं वहां से शुरू होता है और स्कैनिंग मैकेनिज्म होता है, और स्कैन करते करते जो है राइबोसोम्स, जो फोर्टी एस राइबोसोम्स होते हैं यूकैरियोट्स में, वो स्कैन करते करते स्टार्टर कोडॉन पे पहुंचते हैं और वहां से स्टार्ट करेंगे ट्रांसलेशन को। लेकिन अल्टरनेट मैनर में यहाँ पे आई आर ई एस होता है, जिसको बोलते हैं इंटरनल राइबोसोम एंट्री साइट्स।
आई आर ई एस जो होते हैं ये स्पेसिफिक स्टार्ट साइट पे हो सकते हैं जो डायरेक्ट बाइंडिंग करवा सकते हैं। फोर्टी एस डायरेक्ट ही बाइंड करेगा ए यू जी के साथ, या अपस्ट्रीम जो स्कैनिंग करा सकते हैं। आई आर एस यहाँ हो तो यहाँ से स्कैनिंग करेगा, या जो है ये बाईपास कर सकता है कई सारे जो है ए यू जी को, तो ये तीनों मैकेनिज्म से काम कर सकता है। यहाँ पे एक फैक्टर आता है E I F two, E I F two और E I F two alpha beta का कॉन्सेप्ट जो आप शो करते हैं। याद रहे कि if the serine 51 of the E I F two alpha, अगर serine 51 E I F two alpha का फॉस्फोराइलेटेड है तो वो E I F two beta के साथ बाइंड करेगा, जिससे कि जी ई एफ प्रॉपर्टी जो है लॉस हो जाएगी और ई आई एफ टू इनएक्टिव रहता है और ट्रांसलेशन स्टॉप हो जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो ई आई एफ टू और E I F two G T P होता है, इसको फॉस्फोराइलेट करने के लिए E I F two beta चाहिए होता है और ई आई एफ टू बीटा को इनहिबिट करता है आपका ई आई एफ टू अल्फा, और अगर वो इनहिबिट तब करेगा या वो एक काम नहीं कर पाएगा क्योंकि यहाँ पे सेरीन 51 फॉस्फोराइलेटेड है। तो ध्यान रहे कि इस तरीके का कंडीशन आपको डेवलप होता है। और अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे कई तरीके के जो है कंडीशंस डेवलप होते हैं यूकैरियोटिक सिस्टम में। एक प्रोटीन होता है जो कि पॉली ए टेल से बाइंड कर रहा था, वो था पॉली ए बाइंडिंग प्रोटीन। एक प्रोटीन था जो कि कैप से बाइंड करता है, उसको बोलते हैं फोर ई। तो याद रहे कि ये जो है एमआरएनए से इंटरेक्ट करेगा फोर ई और पॉली ए बाइंडिंग प्रोटीन। इसके अलावा कुछ और फैक्टर्स होते हैं जिसको बोलते हैं four A, four B, four G, four G, four E और पी ए बी पी से बाइंड करेगा। साथ में फोर ए और फोर बी जो है वो स्कैनिंग में हेल्प करते हैं। तो ये पूरा कॉम्प्लेक्स बोलते हैं फोर एफ कॉम्प्लेक्स, जिसमें फोर ए बी जी ए जो है ये सब जुड़ते हैं और इस एमआरएनए को कुछ इस तरीके का लूप बना देते हैं। तो ये होता है फोर एफ कॉम्प्लेक्स। तो ये एमआरएनए जो है इन पांच फैक्टर्स के साथ जुड़ के कैप बाइंडिंग कॉम्प्लेक्स बना देता है। इसके अलावा जो है फोर्टी एस सब यूनिट जो छोटा वाला राइबोसोम है, ये तीन अदर फैक्टर से जुड़ेगा। कौन कौन से? E I F three, E I F one A and two A. E I F three का काम है कि ये फ्री फोर्टी एस से बाइंड करेगा, वन ए का काम है कि ये ए साइड से बॉन्ड बाइंड करके ए को ब्लॉक करे, पी को ओपन करे, और टू का काम आपको पता है टर्नरी कॉम्प्लेक्स बनाना। ये बनने के बाद फोर्टी थ्री एस कॉम्प्लेक्स बनेगा। ये फोर्टी थ्री एस कॉम्प्लेक्सेस जो है ये कैप बाइंडिंग कॉम्प्लेक्स, जिसमें मैंने बताया four E G A M, four E G A B, four E जो था वो कैप से बाइंड करता था, पी ए बी पी जो था वो बाइंड करता था थ्री प्राइम एंड से, फोर बी जो है स्कैनिंग में हेल्प करता था, फोर ए जो है वो भी स्कैनिंग में हेल्प या बेसिक तौर पे जो है हेलिकेज की तरह काम करता है, और जी जो है स्कैफोल्ड की तरह काम करता था। ये सभी एमआरएनए से जुड़ते थे और 43 से जुड़ जाएंगे और फिर बनाएंगे फोर्टी एस इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स। यहाँ पे कई सारे फैक्टर 1, 1A, 4B ये आएंगे, स्कैनिंग स्टार्ट होगा, एओजी कोडॉन पे पहुंचेगा, फिर वहां पे आता है E I F two G T P hydrolysis करेगा एंड फिर E I F two three हटेंगे, E I F five B आएगा, सिक्सटी एस सब यूनिट आएगा और फिर एटी एस राइबोसोम बन जाएगा। ये कंडीशन आपका कुछ इस तरीके से भी समझ सकते हैं। ये कंप्लीट जो है पूरा का पूरा यूकैरियोटिक जो है ट्रांसलेशन की बात होती है। याद रहे कि एटीन एस राइबोसोमल आरएनए और प्रोटीन मिलता है और बनाता है फोर्टी एस राइबोसोमल आरएनए। और जैसे ये बनेगा यहाँ पे इनिशिएशन फैक्टर आई थ्री जो कि बेसिक तौर पे सब यूनिट, लार्जर सब यूनिट को प्रिवेंट करेगा, वन एंड वन ए और ये सब जुड़ेंगे, फोर्टी टू एस बनाएगा।
अब इसी में ई I F two और जीटीपी के साथ बाइनरी कॉम्प्लेक्स, मेथियोनिन टीआरएनए जो कि चार्जिंग की गई थी, याद रहे मेथियोनिन को पहले एटीपी से जोड़ा जाता है, यानी पहले एएमपी में चार्ज होगा फिर टीआरएनए के पास ट्रांसफर होगा, इसी को बोलते हैं charging of the amino acids. फिर वो जो है इस ई I F two से जुड़ के जो है टर्नरी कॉम्प्लेक्स बनाएगा। ये टर्नरी कॉम्प्लेक्स इस कॉम्प्लेक्स से जुड़ के forty three S pre initiation complex बनाएगा। और ये फोर्टी टू एस में क्या था, फोर्टी एस, ये ई I F three और ई I F one, ठीक है। इसके बाद फोर एफ कॉम्प्लेक्सेस में four A B E G P A B, ये सभी जो हैं वो एमआरएनए से जुड़ते हैं और ये इस एमआरएनए के साथ फोर्टी थ्री एस कॉम्प्लेक्स जुड़ने के बाद फोर्टी एट एस इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स बना। Now E I F one and E I F one A scan करेगा, रीच करेगा ए यू जी कोडॉन पे, E I F five B आएगा और क्या करेगा, जीटीपी हाइड्रोलिसिस को प्रमोट करेगा, फिर E I F two three हट जाएंगे, फाइव बी आएगा और सिक्सटी एस सब यूनिट को प्रमोट करेगा and then after that eighty S initiation complex बन जाएगा। ये सारी चीजें जो है वो कंडीशंस, वही फॉर्मूला, वही चीजें ये डायग्राम के फॉर्म में है, लेकिन जो मैंने फ्लो चार्ट में बताया सेम चीज यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। ये सारे फोर्टी थ्री एस इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स में देखिए ये है two three one A one, ये सारे कंडीशंस है। फिर ये फोर एफ कॉम्प्लेक्सेस में फोर ई, ये सब जुड़ेंगे और फिर फर्दर काम करने की कोशिश करते हैं। अब बाकी आपको elongation, you know that prokaryote में जो यू था वही यहाँ पे वन ए होगा, वही टी एस था यहाँ पे वन बी होगा, यहाँ पे जो पेप्टिडेशन का काम कर रहा था twenty three S ribosomal RNA, यहाँ पे करेगा twenty eight S ribosomal RNA. Translocation यहाँ पे ई एफ जी कर रहा था, यहाँ पे करेगा ई एफ टू। ये कंडीशन जो है आपको डेवलप हो जाएगा। इलोंगेशन जो है उसी तरीके से मैनर में काम कर रहा था। Now start codon, stop codon के तौर पे यहाँ पे आर एफ वन था तो यहाँ पे ई आर एफ वन, यहाँ पे आर एफ टू तो E R F two, R F three तो ई आर एफ थ्री, यहाँ पे जी टी पी एच की प्रॉपर्टी जो है वो आर एफ थ्री के पास था, यहाँ पे ई आर एफ थ्री के पास होगा। एंड हाई बाइंडिंग अफिनिटी किसके साथ है, वो भी जी डी पी के साथ हमने शो कर दिया था। तो ये पूरा का पूरा ट्रांसलेशन जो है समराइज है प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में। याद रहे कि वन का काम जो है वन ए करता है, टू का काम टू करता है, थ्री का काम थ्री कर रहा है। डायरेक्ट स्कैनिंग के लिए जो है यहाँ पे बाकी काम चल रहा था, यहाँ पे फोर एफ कॉम्प्लेक्सेस होते हैं और फिर फोर्टी थ्री एस बनता है, फिर उसके बाद जुड़ के फोर्टी एट एस बनेगा, फिर उसके बाद एटी, इस तरीके से कई कॉम्प्लेक्सेस बनेंगे। इलोंगेशन एकदम सिमिलर था और रिलीज वाला जो भी एकदम सिमिलर था। अब फोर एफ कॉम्प्लेक्सेस के लिए four E cap binding, four G scaffold का काम, फोर ए हेलिकेज, बी जो है स्टिमुलेट करता है स्कैनिंग के लिए, और पी ए बी पी जो है वो थ्री प्राइम एंड से बाइंड कर रहे थे। इस तरीके से चीजें जुड़ के बाकी का काम हो रहा था। This is the translation of the protein in the case of prokaryote and eukaryote. यहाँ तक बात समझ में आ गई। तो इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे pathway for the selenocysteine insertion की जब हम बात करें तो उसमें सेलेनोसिस्टीन के इंसर्शन में जो है तीन चार प्रोटीन्स का जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है, सेल सी डी ए बी, जिसको बोलते हैं सेल सी डी ए बी। सबसे पहले सेल सी का काम होता है कि वो किसी भी टीआरएनए को, जो सेलेनोसिस्टीन वाला टीआरएनए है उसके साथ जो है चार्ज करेगा। जैसे ही चार्ज करेगा, charging with the serine, serine के साथ चार्ज करेगा, उसके बाद फॉस्फोराइलेशन होगा किसका, सेलेनियम का। तो ये पहले चार्जिंग करेगा, ये सेलेनियम का फॉस्फोराइलेशन करेगा, और फिर सेल ए करता है सेल, इस सेलेनो, सेलेनियम फॉस्फेट को सेलेनोसिस्टीन में, और फिर उस सेलेनोसिस्टीन को इनकॉर्पोरेट किया जाता है यूजीए कोडॉन पे सेल बी से। तो ये चार्ज करता है, ये फॉस्फेट फॉस्फोराइले मतलब फॉस्फेट को जोड़ता है, और ये सेलेनोसिस्टीन सेलेनोफॉस्फेट को सेलेनोसिस्टीन में कन्वर्ट करता है और ये उसको इनकॉर्पोरेट करता है। तो सी डी ए बी आपको ध्यान होना चाहिए। सी का काम है चार्जिंग का, डी का काम है फॉस्फोराइलेशन का, ए का काम है कन्वर्जन का और बी का काम है इंक्लूड करने का। यही देखो सबसे पहले टीआरएनए पे सेल सी जो होते हैं, सेल सी क्या करेगा, चार्ज करेगा सेरीन के साथ। सेरीन चार्ज होने के बाद उसी सेरीन को फॉस्फोराइलेट किया जाता है सेल डी से, इसी फॉस्फोराइलेट को सेलेनोसिस्टीन में कन्वर्ट किया जाएगा सेल ए से और फिर उसी को इनकॉर्पोरेट किया जाएगा सेल बी से। तो ये कंडीशन जो है वो आपको देखने को मिलता है। ये सारी कंडीशन जो है वो आपके साथ चलती है। पायरोलाइसिन का एडिशन के लिए क्या होता है, दो लाइसिन्स होते हैं, दो लाइसेंस को पहले जो है पायल बी होते हैं और सैम होते हैं, ये मिलकर क्या करते हैं, मेथाइलेशन ऑफ वन लाइसिन। अब मेथाइलेशन ऑफ वन लाइसिन के बाद पाइल सी और एटीपी आते हैं, फिर लाइसिन को जोड़ा जाता है ऑर्निथिन के साथ, एंड देन पाइल डी आता है जो डीएमएनएच की तरह काम करता है, अमोनिया का रिमूवल करेगा और फिर डिहाइड्रेशन करके जो पायरोलाइसिन बन जाता है। यही देखिए स्ट्रक्चर है कि यहाँ पे क्या होगा कि बेसिक तौर पे दो लाइसिन्स होते हैं, इन्हीं दो लाइसिन्स को जो है सैम जो है आप पाइल बी सी डी का कंडीशन जो है शो कर रहे हैं। यहाँ पे देखेंगे तो पायरोलाइसिन बनाने के लिए बेसिक प्रोसेस क्या है कि एक लाइसिन और दूसरा लाइसिन, पाइल बी जो होता है पहले उसको मिथाइल डोनेट करेगा, फिर दोनों ये नॉर्मल में एक मेथाइलेटेड लाइसिन और नॉर्मल मेथाइलेशन पाइल सी की वजह से एटीपी डिपेंडेंट प्रोसेस की वजह से जोड़ा जाता है और ये ऑर्निथिन की तरह काम करेगा, इससे डीएमिनेशन का प्रोसेस होगा और फिर वहां से जो है डिहाइड्रेशन के प्रोसेस के बाद पायरोलाइसिन बन जाता है। ये है आपके कंडीशंस। इसमें याद रहे कि जो ऑर्डर है वो है बी सी डी। बी का काम होता है पहले मिथाइलेशन करने, डी का काम, सी का काम होता है ये आपका बेसिक तौर पे कंडेंसेशन करता है, सिंथेसिस करता है, और डी का काम होता है डेट डिहाइड्रेशन या डी अमिनेशन। ठीक है, तो ये कहानी जो है इस तरीके से चलता है। इसके बाद आपको पता है कि कुछ प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर्स जो है पाए जाते हैं और इनहिबिटर्स के तौर पे जैसे क्लोरमफेनिकॉल है, एरिथ्रोमाइसिन है, टेट्रासाइक्लिन है, स्ट्रेप्टोमाइसिन है। इसके कुछ मैंने कॉमन प्रोसेस भी शो करते हैं, जैसे मैंने बताया था पीबीवी यानी कि वीबीपी बोला जाता है, दैट इज वीबीपी, वैनामाइसिन, बैक्टीरियासिन एंड पेनिसिलिन, ये सेल वॉल सिंथेसिस को इनहिबिट करते हैं। इसके अलावा होता है दैट इज ठीक है सीएनएन, सिप्रोफ्लॉक्सासिन, नैलिडेक्सिक, नोवोबाइसिन, ये जो है डीएनए रेप्लिकेशन को इनहिबिट करते हैं, खासकर जो है गायरेज की एक्टिविटी को इनहिबिट करके, टोपोआइसोमरेज की एक्टिविटी को इनहिबिट करके। इसके बाद जो है R A B, rifampin, antimycin D, bleomycin, rifampin beta subunit को अफेक्ट करेगा, एंटीमाइसिन डी ब्रेक करता है डीएनए को, ब्लियोमाइसिन कट करता है डीएनए को। तो मैंने ये कोड भी बताया था कि विष्णु भगवान प्रकट हुए किस पे, सीएनएन पे, वीबीपी, विष्णु भगवान प्रकट हुए सीएनएन पे, और रब जो है कहां पे आएंगे, वो आएंगे बीबीसी पे। ठीक है, बीबीसी का मतलब आर ब्रेक कर रहा है, आर बीटा सब यूनिट, एंटीमाइसिन ब्रेक कर रहा है और ब्लियोमाइसिन कट कर रहा है, ये कंडीशंस है। और बाकी ट्रांसलेशन के लिए कई सारे जो कंडीशंस है, जैसे जेंटामाइसिन, नियोमाइसिन, कैनामाइसिन सिक्सटीन एस आरएनए के लिए, टेट्रासाइक्लिन्स जो होते हैं वो ए साइट को इनहिबिट करते हैं, प्यूरोमाइसिन टीआरएनए की मिमिक्री करता है, स्ट्रेप्टोमाइसिन थर्टी एस सब यूनिट को अफेक्ट करता है, किरोमाइसिन टीयू को अफेक्ट करता है, फ्यूजिडिक एसिड एफजी को करता है, क्लोरमफेनिकॉल पेप्टाइडल ट्रांसफरेज को करता है, यानी ट्वेंटी थ्री एस राइबोसोमल आरएनए को करता है। तो ये सब जो है ध्यान रहे। इसके मैंने निमोनिक्स भी बताया था कि जो है केएफसी में जाके जनरल नॉलेज की तपस्या करो, ये सारे निमोनिक्स जो है वो आप यूज कर सकते हो, दिमाग में रख सकते हैं। तो ये सारे कंडीशन जो है वो आपके ट्रांसलेशन तक की बताई गई हैं। इसके अलावा जीन रेगुलेशन का कॉन्सेप्ट भी आप पढ़ते हैं। जीन रेगुलेशन में जो है कई तरीके के जो है प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक जीन रेगुलेशन को आपको शो किया जाता है। जो है अगर मैं उसकी बात करता हूँ जीन रेगुलेशन के बारे में तो यू कैन अंडरस्टैंड, बहुत आसान है, कुछ ज़्यादा है नहीं, ठीक है। तो जरा ध्यान देने की कोशिश करो फटाफट। जीन रेगुलेशन के ऊपर जब बात करते हैं तो यहाँ पे ऑपरॉन जो होता है इंड्यूसिबल और रिप्रेसिबल हो सकते हैं। इंड्यूसिबल का मतलब ऐसा ऑपरॉन जो कैटाबॉलिक हो, जिसको इंड्यूस किया जा रहा है, कोई प्रोजेक्ट जो है प्रोडक्ट प्रेजेंट हो तो उसको इंड्यूस कर रहा है कैटाबोलाइज करने के लिए। रिप्रेसिबल ज्यादातर एनाबॉलिक होते हैं, कोई प्रोडक्ट बनने के बाद जो है खुद को रिप्रेस कर रहा है। जो कोई भी नॉर्मल ऑपरॉन जो होते हैं उसमें repressor, promoter, operator and structural genes होते हैं। रिप्रेसर जो है या रेगुलेटर जो होते हैं रिप्रेसर एक्टिवेटर दोनों बना सकते हैं। एक्टिवेटर जनरली जो है प्रमोटर से बाइंड करता है और रिप्रेसर जो होता है वो ऑपरेटर से बाइंड करते हैं। जनरली ओपरॉन जो होते हैं वो सबस्ट्रेट या प्रोडक्ट से रेगुलेट होता है। सबसे सबस्ट्रेट से होगा तो इंड्यूसिबल होगा, प्रोडक्ट से होगा तो रिप्रेसिबल होगा। अगर इंड्यूसिबल है तो एक्टिवेटर बाइंड कर रहा है या रिप्रेसर बाइंड कर रहा है, पॉजिटिव या नेगेटिव रेगुलेशन होगा। अगर एक्टिवेटर तो पॉजिटिव और रिप्रेसर होगा तो नेगेटिव रेगुलेशन होगा, जो कि आप जानते हैं। अगर मैं बात करता हूं तो in the case of lac operon यहाँ पे कई सारे जो है जीन्स होते हैं। आई जो है रिप्रेसर होता है, पी जो है पॉलीमरेज, ओ फॉर ऑपरेटर, ठीक है। एंड यहाँ पे लैक्जेट जो होता है बीटा गैलेक्टोसाइडेज, लैक वाई जो है लैक्टोज परमिएज होता है, ए जो होता है ट्रांसएसिटाइलेजेस होते हैं। बीटा गैलेक्टोसाइडेजेस के कई सारे काम होते हैं। ये एलो लैक्टोज को जो है ग्लूकोज और गैलेक्टोज में भी कन्वर्ट करता है। लैक्टो अगर ये लैक्टोज का लेवल बहुत कम है तब, अगर लो है तो लैक्टोज को एलो लैक्टोज में करेगा, हाई है तो लैक्टोज को ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज में करेगा। और इंड्यूसर्स के तौर पे यहाँ पे एपरेंट, एक्चुअल और ग्रेटिट्यूअस इंड्यूसर कई सारे पाए जाते हैं। एपरेंट के तौर पे लैक्टोज होता है, एक्चुअल इंड्यूसर एलो लैक्टोज होता है, ग्रेटिट्यूअस इंड्यूसर आईपीटीजी को आप शो करते हैं। अगर ध्यान दे तो लैक्टोज को अंदर लाने का काम लैक्टोज परमिएज करता है। पहले लैक्टोज लैक्टोज परमिएज को लाएगा, लैक्टोज कम होता है तो पहले वो बीटा गैलेक्टोसाइडेज उस लैक्टोज को कन्वर्ट करेगा एलो लैक्टोज में, जो कि एक्चुअल इंड्यूसर होता है। वो जाके इस रिप्रेसर प्रोटीन से बाइंड करेगा और रिप्रेसर को इनएक्टिव करेगा, जिससे कि ये पूरा का पूरा ओपेरॉन ऑन होगा। ऑन होगा तो बीटा गैलेक्टोसाइडेज, परमिएजेज और ट्रांसएसिटाइलेज बनेंगे। बीटा गैलेक्टोसाइडेज फिर कई सारे लैक्टोज को क्या करेगा, मेटाबोलाइज करेगा। परमिएजेज कई सारे लैक्टोज को ले आएंगे और ट्रांसएसिटाइलेज का काम एसिटाइलेशन का हो जाएगा। ये सब कंडीशन आप शो करते हैं। तो याद रहे कि दो तरीके के रेगुलेशन होते हैं लैक ओपेरॉन के, पॉजिटिव और नेगेटिव। नेगेटिव रेगुलेशंस में जो है लैक्टोज प्रेजेंट होगा तो जो है लैक्टोज प्रेजेंट होगा तो ट्रांसपोर्ट होगा, परमिएज से ट्रांसपोर्ट होगा तो कन्वर्ट होगा एलो लैक्टोज में, एलो लैक्टोज में कन्वर्ट होगा तो बाइंड करेगा आपके रिप्रेसर से, रिप्रेसर से बाइंड करेगा तो रिप्रेसर इनएक्टिव होगा, जिसकी वजह से ओपेरॉन जो है वो ऑफ ऑन हो जाएगा और यहाँ पे सिंथेसिस बसल लेवल से ज्यादा हो जाएगी। अगर लैक्टोज एब्सेंट है तो कोई ट्रांसपोर्ट नहीं होगा, कोई ट्रांसपोर्ट नहीं होगा तो कोई एलो लैक्टोज नहीं बनेगा, कोई एलो लैक्टोज नहीं बनेगा तो कोई रिप्रेसर का इनएक्टिवेशन नहीं होगा, कोई नहीं होगा तो रिप्रेसर एक्टिव रहेगा, रिप्रेसर एक्टिव है तो ऑपरेटर से बाइंडेड रहेगा, ऑपरेटर से बाइंडेड रहेगा तो आरएनए पॉलीमरेज बाइंड नहीं कर पाएगा, जिससे कि ऑपरेटर या ट्रांस जो है ओपेरॉन ऑफ रहेगा। पॉजिटिव रेगुलेशन जो है सीएमपी से किया जाता है। याद रहे सीएमपी रेगुलेट होता है ग्लूकोज से। अगर ग्लूकोज प्रेजेंट है तो सीएमपी का लेवल लो होगा, सीएमपी लो होगा तो CAP inactive, CAP is a catabolite activator protein जो कि सीएमपी से रेगुलेट होता है। सीएमपी जो है जी ग्लूकोज से रेगुलेट होता है। ग्लूकोज ज्यादा, कैंप लो, कैंप लो तो सीएमपी लो, सीएमपी लो तो ये कैन बाइंड नहीं कर पाएगा आपके प्रमोटर से, जिससे कि पॉलीम बेंडिंग नहीं करेगा, सैडल नहीं फॉर्म करेगा, जिसकी वजह से अफिनिटी आरएनए पॉलीमरेज की कम हो जाएगी और फिर ये ट्रांसक्रिप्शन का ऑपरॉन ऑफ हो जाएगा। अगर ग्लूकोज कम है, ग्लूकोज कम है तो यहाँ पे ग्लूकोज कम होने की वजह से सीएमपी हाई, सीएमपी हाई तो कैप का हाई हो जाएगा, कैप हाई होगा तो बाइंड करेगा, बाइंड कहाँ करेगा, प्रमोटर पे बाइंड करेगा तो बेंडिंग करेगा, बेंडिंग करेगा तो क्या करेगा, इंक्रीज करेगा अफिनिटी को, अफिनिटी ऑफ आरएनए पॉलीमरेज बढ़े, अफिनिटी बढ़ेगी तो ट्रांसक्रिप्शन ऑन हो जाएगा और इससे जो है चीजें चलती रहेंगी। तो याद है अगर लैक्टोज एब्सेंट है, अगर लैक्टोज एब्सेंट है तो रिप्रेसर एक्टिव, रिप्रेसर एक्टिव तो ऑपरेटर से बाइंड करेगा और जो ओपेरॉन है ऑफ हो जाएगा। अगर लैक्टोज प्रेजेंट है तो येलो लैक्टोज बनेगा और ये रिप्रेसर से जो है बाइंड करेगा और रिप्रेसर इनएक्टिव हो जाएगा, और रिप्रेसर इनएक्टिव होगा तो जो है ओपेरॉन ऑन हो जाएगा। इसी तरीके से ग्लूकोज की कहानी, अगर ग्लूकोज एब्सेंट है तो सीएमपी हाई, सीएमपी हाई तो कैप एक्टिव, कैप एक्टिव तो प्रमोटर से बाइंड करेगा, बेंडिंग कॉज करेगा, ट्रांसक्रिप्शन ऑन। और अगर ग्लूकोज प्रेजेंट है तो सीएमपी लो, सीएमपी लो तो कैप लो, कैप लो तो no binding of with RNA polymerase जो है बाइंड नहीं कर पाएगा और जिससे ट्रांसक्रिप्शन ऑफ हो जाएगा। ये कंडीशन जो है आप डेवलप करने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा कुछ केसेस आते हैं जो कि म्यूटेशन केसेस होते हैं। याद रहे कि जो आपके कुछ सिस एक्टिंग होते हैं जैसे प्रमोटर और ऑपरेटर, और जो सिस एक्टिंग होते हैं वो जनरली अगर प्रेजेंट है तो आपके उस सेल में जिसमें प्रेजेंट होंगे वो डोमिनेंट केस शो करने की कोशिश करते हैं, और जो ट्रांस एक्टिंग होते हैं उनमें कई अलग अलग तरीके के म्यूटेशंस को आप शो करते हैं, कॉन्स्टिट्यूटिव या नॉन कॉन्स्टिट्यूटिव शो करेंगे। तो <clears throat> तो ध्यान देने की कोशिश करें कि अगर जो ट्रांस एक्टिंग होते हैं वो हेटेरोजाइगस में अगर बेसिक तौर पे इंड्यूसिबल होंगे और कई अलग अलग तरीके से जो है इंडी आपके आई के जो म्यूटेशंस होते हैं, आई माइनस होता है जिसमें कि इनहिबिटर बने ही ना, आई एस का मतलब जो सुपर रिप्रेसर मतलब इसके पास जो एलो लैक्टोज से बाइंडिंग साइट ही लॉस्ट हो जाता है, आई डी का मतलब ये ऐसे होते हैं जो कि ऑपरेटर से ही नहीं बाइंड कर पाते। तो अलग अलग तरीके के जो है केसेस होते हैं, उन केसेस को आपको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा और डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस को चेक करना पड़ेगा कि इंड्यूसेबल है कि नहीं है, इन केसेस को ध्यान रख लीजिएगा। इसके अलावा जब हम बात करते हैं ट्रिप्टोफैन ओपेरॉन की, तो ट्रिप्टोफैन ओपेरॉन एक निगेटिव रेगुलेशन रिप्रेसिबल ओपेरॉन होता है जिसमें पांच स्ट्रक्चरल जीन होते हैं जो कि मिलके पांच पॉलीपेप्टाइड बनाते हैं और तीन एंजाइम्स बनाते हैं जो कि कोरिसमेट को ट्रिप्टोफैन में सिंथेटाइज करता है। अब इसका जो नेगेटिव रेगुलेशन है तो दो मैकेनिज्म से होता है, वो होता है रिप्रेसर की वजह से और एटेन्यूएशन की वजह से। 50% रिप्रेसर, 50% एटेन्यूएशन। रिप्रेसर में जो है ट्रिप्टोफैन ऑपरेटर से जो है अफेक्ट करता है और उसके बाद जो है आपका एटेन्यूएशन में लीडर सीक्वेंसेस की बात आती है। याद रहे कि जब भी ट्रिप्टोफैन हाई या लो होगा उसके बेसिस पे चीजें चलती है। यहाँ पे जो रिप्रेसर बनता है वो वीक रिप्रेसर होता है और वीक रिप्रेसर होने की वजह से उसको को रिप्रेसर चाहिए होता है। जब जो ट्रिप्टोफैन कम होता है तो वो रिप्रेसर जो है ऑपरेटर से बाइंड नहीं रहता है और ओपरॉन ऑन रहता है, ट्रिप्टोफैन सिंथेसाइज हो रहा होता है। लेकिन जब ट्रिप्टोफैन बहुत ज्यादा सिंथेसाइज हो जाता है तो फिर वो को रिप्रेसर की तरह उस रिप्रेसर से जाता है, एक्टिव करता है और बाइंड कर लेता है ऑपरेटर से, जिससे कि ओपरॉन ऑफ हो जाता है। लेकिन 50% ही ओपरॉन ऑफ हो पाता है, इसीलिए 50% ऑफ करने के लिए आपको एटेन्यूएटर की जरूरत पड़ेगी। तो ध्यान है कि अगर ट्रिप्टोफैन प्रेजेंस है तो सिंथेसिस की नीडेड जरूरत नहीं है, जिसकी वजह से ट्रिप्टोफैन, अगर ट्रिप्टोफैन प्रेजेंट है तो को रिप्रेसर की तरह काम करेगा और को रिप्रेसर की तरह काम करेगा तो रिप्रेसर को एक्टिव कराएगा, बाइंड करेगा ऑपरेटर से और ओपरॉन ऑफ रहेगा। लेकिन अगर ट्रिप्टोफैन एब्सेंट है तो सिंथेसिस की जरूरत है ट्रिप्टोफैन की, एपो रिप्रेसर अभी नहीं है, एपो रिप्रेसर इनएक्टिव है, जिसकी वजह से क्या होगा कि यहाँ पे ऑपरेटर से बाइंडिंग नहीं होगी और ट्रांसक्रिप्शन ऑन होकर ट्रिप्टोफैन सिंथेसाइज करेगा। लेकिन याद रहे रेगुलेशन सिर्फ 50% होता है, बाकी का 50% इस बात पर निर्भर करता है कि एटेन्यूएशन है कि नहीं है। एटेन्यूएशन लीडर पेप्टाइड के ऊपर होता है। जब भी आप देखते हैं तो आपके यहाँ पे सिंथेसिस से पहले जो होता है दो ट्रिप्टोफैन के सीक्वेंसेस साथ में साथ दो ट्रिप्टोफैन कोडॉन जो होते हैं लीडर पेप्टाइड में एक साथ होते हैं। अब यहाँ पे जो है 1 2 3 इस तरीके के कुछ लीडर सीक्वेंसेस होते हैं। जैसे ये चार लीडर सीक्वेंसेस में से अगर पहले ही जो लीडर सीक्वेंसेस होता है उसी में दो ट्रिप्टोफैन होते हैं, अगर ट्रिप्टोफैन अवेलेबल होगा तो जो राइबोसोम्स होते हैं वो स्कैन करके 2 पे आ जाएगा। इसीलिए जो पेयरिंग होगी 3 और 4 की होगी, जिसको बोलते हैं कि वो 3 और 4 जो होता है टर्मिनेशन जो है सिग्नल की तरह काम करता है, यानी ट्रिप्टोफैन बहुत ज्यादा है, इस ओपरॉन को चलाने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर ट्रिप्टोफैन यहाँ पे नहीं मिलेगा तो वो राइबोसोम यहीं पे वेट करेगा, जिसकी वजह से 2 और 3 का सिग्नल यानी पेयरिंग होगी, लूप बनेगा जो कि एंटी टर्मिनेशन सिग्नल होगा, यानी ओपरॉन की सिंथेसिस की जाए। तो कुछ इस तरीके का सिग्नल आपको देखने को मिलता है। ट्रिप्टोफैन लीडर पेप्टाइड की कहानी जो है 2 और 3, 2 और 3 होगा तो anti termination signal, on signal, और 3 और 4 होगा तो टर्मिनेशन सिग्नल की तरह कहानी चलेगी। तो इस तरीके से जो है प्रोकैरियोटिक रेगुलेशन होता है। यूकैरियोटिक जीन रेगुलेशन की बात करते हैं तो वो क्रोमोसोम के लेवल पे भी हो सकता है या पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन लेवल पे भी हो सकता है। अगर क्रोमोसोम लेवल पे तो हिस्टोन को मॉडिफाई किया जाता है बाय एसिटाइलेशन, मेथाइलेशन, फॉस्फोराइलेशन, यूबिक्विटिनेशन, या न्यूक्लियोसोम को मॉडलिंग के थ्रू किया जाता है, chromosome modelling by the CRC complexes या H two A, H two B के वेरिएंट्स को ऐड किया जाता है। इसके अलावा अगर डीएनए लेवल पे हो रहा है तो सीपीजी का मेथाइलेशन किया जाता है by the cytosine fifth position transcription. अगर जो है मेथाइलेशन होगा साइटोसिन के फिफ्थ पोजीशन पे तो ट्रांसक्रिप्शन मोस्टली ऑफ हो जाता है। फेरिटिन मीडिएटेड भी होते हैं at the low level of iron and the high level of iron पे। अगर लो लेवल का आयरन है, मतलब आयरन जब कम है तो आयरन के जो है ट्रांसफर की सिंथेसिस कम होगी, यानी यहाँ पे ट्रांसफरिंग, ट्रांसफरिन का सिंथेसिस होगा, यानी ट्रांसफर करने की जरूरत है, और फेरिटिन जो कि स्टोरेज का काम करता है उसकी सिंथेसिस को रोक दिया जाता है और यहाँ पे R E, I R E, R E R P से बाइंड करता है। अगर हाई आयरन लेवल है तो इसका मतलब है कि आयरन को स्टोर करने की जरूरत है, ना कि आयरन को ट्रांसपोर्ट करने की जरूरत है, जिसकी वजह से यहाँ पे बाइंडिंग नहीं होती आईआरपी और आईआरई की, बिकॉज यहाँ पे आयरन का लेवल काफी ज्यादा है एंड बिकॉज इसी की वजह से फेरिटीन बनेगा, क्योंकि फेरिटीन स्टोरेज का काम करता है और ट्रांसफरिन की सिंथेसिस नहीं होती क्योंकि आयरन का लेवल हाई होता है। या इसके अलावा जो है आरएनए इंटरफेरेंस का यूज किया जाता है, जैसे S I R N A, M I R N A, P I R N A. S I R N A जो है डिग्रेडेशन करता है, M I R N A translation arrest करता है और पी I R N A जो है ट्रांसलेशन अरेस्ट करने के लिए जाना जाता है।
ये सारी कहानी हुई आपके Molecular Biology के रिवीजन के लिए, ठीक है। चलो, तो आज मैंने बीच में ब्रेक भी नहीं लिया, और अगर जिन्होंने पूरा दो घंटा जुड़ा होगा, बीच में दस मिनट अगर नहीं होता तो ये दस मिनट खींचता नहीं, बट यूनिट थ्री जो है समाप्ति की तरफ जो है मैंने कर दिया है, और काफ़ी कुछ मैंने इसमें रखा हुआ है कल। <clears throat> ठीक है, और आज स्ट्रेंथ काफ़ी कम हो गया क्या भाई, बस मज़ा नहीं आ रहा है क्या? चलो ठीक है, नहीं मज़ा आ रहा है तो अच्छी बात है, और मज़ा आ रहा है तो और भी अच्छी बात है। मिलते हैं आप सभी लोगों से कल आठ बजे यूनिट नंबर एट के रिवीजन के लिए, ठीक है। तो कोई जो है अजीबो गरीब कंडीशंस पे चल रहा है, कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। यहाँ नहीं आएंगे वहाँ नहीं आएंगे, भाई मैं जहाँ से ज-, निकाला जा मतलब निकल चुका हूँ वहाँ कैसे जो है मैं पहुँचूंगा, है ना। तो फिलहाल के तौर पे अब कुछ लोगों को क्या ही करना, अजीबो गरीब, मतलब जो दिमाग को घुटनों की जगह जो है वो और भी नीचे, मैं बता रहा हूँ दिमाग में बेल्ट बांधी है कमर में, नहीं तो वो सड़क के नीचे चला जाएगा, है ना, बहुत ज़रूरी है। और मुझे लग रहा है कि आप लोगों को अब इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, बट अगर इंटरेस्ट आ रहा है तो दोस्तों तक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कल मिलेंगे आठ बजे क्लासिकल जेनेटिक्स के रिवीजन के लिए, फटाफट जुड़ जाइएगा, ठीक है। और मैं फिर से आपको ये कह सकता हूँ कि आप ऐसे वीडियोस को यूट्यूब पे नहीं पा सकते, ठीक है। चाहे रिवीजन के हजारों कोर्सेज आपको अलग-अलग जगहों पे देखने को मिलेंगे। मैं तारीफ में नहीं बोल रहा हूँ, मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि आपको जब भी ज़रूरत हो तो इन वीडियोस को ज़रूर देखिए। जब आप रिवीजन के आप चाहेंगे तो एग्जाम के एक दिन पहले भी लगभग सारे वीडियोस तब तक आ जाएंगे जो मैं यूनिट कवर अप करता हूँ। एक दिन में दो-दो घंटे की जो वीडियोस है वो एक दिन में पूरा रिवाइज कर सकते हैं आप, पूरा यूनिट, नॉट वन यूनिट, दो-दो घंटे के अगर पाँच छह यूनिट पूरा एक दिन में पूरी यूनिट रिवाइज कर लेंगे, ये वीडियो पड़ी रहेगी। तो एग्जाम से एक दिन पहले जो है पूरी यूनिट रिवीजन कर सकते हैं, और करिएगा इन वीडियोस के हेल्प के थ्रू, ठीक है। और करवाइएगा भी जो लोग आपके वेल विशर्स हैं। मिलते हैं आपसे कल। Thank you so much for your kind patience. और अपने दोस्तों को भी बुलाइए भाई, ऐसे डिसइंटरेस्ट मत शो करिए। जितना जो है लोग रहता है उतना अच्छा लगता है मेरे को सुनाने में, एनर्जी आती है मेरे अंदर। वैसे भी मेरी एनर्जी कम होगी नहीं, वो तो बरकरार रहेगा, बट ठीक है। मिलते हैं आप सभी लोगों से कल। Thank you so much once again, a very good evening. ध्यान रखिए, शुभ रात्रि, सबा खैर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।